तो भारत के इतिहास के अंतरगत हम सभी ने पहला इंटाइर वीडियो जो राचिन भारत के इतिहास का किया था आज उसका अगला क्रम है अब जो है आज हम करेंगे मद्ध कालीन भारत का इतिहास मद्ध कालीन भारत का इतिहास इतिहास के पन्नों में आगे बढ़ेंगे और आज प्रयास रहेगा कि आप सभी को चुकि मद्द काल की बात है प्राचीन भारत के इतिहास जो हमने प्रारम किया था प्राचीन भारत का इतिहास लगभख 10 घंटे का सेशन था आपका और दस घंटे का शेशन ही लगवक ये भी होगा ठेक है यहाँ पर टोटल जो प्रारंब मैंने बिल्कुल बिगनिंग से की थी आपकी यानि कि पासान काल से लेकर के पासान काल से लेकर गुपतोत्तर काल तक किया था यानि हर सवर्धन का शाशन काल जो था आपका वो हमने किया था वर्धन वंस तक हमने किया था यह हमारा पूरा टाइम पिरेड यहीरा था आज जो है आगे बढ़ेंगे यह मद्दकालीन भारत के इतिहास को दो भागों में हम बांट कर देखते हैं पहला है पूरो मद्दकाल पूरो मद्दकाल मद्दकाल इस टाइम पिरेड को देखेंगे लगबग आपका साथ सो एडी से साथ सो एडी से ले करके सत्रा सो साथ एडी तक का घटना करम है टोटल सत्रा सो साथ AD यानि औरंग जेब की मृत्यू तक का जो हीरा है मद्ध कालीन भारत के इतिहास के अंतरगत आज हमें पढ़ना है तो एक ब्यापक भी सेवस्तू है हमारे साथ जिसको हमें आज के सेशन में करना है और उमीद यह है कि आप सभी जो है दस घंटे तक मेरा साथ देंगे पूरा का पूरा मेरा प्रयास रहेगा कि दस घंटे में आपको यह विशह चुकि मद्ध कालीन भारत का इतिहास इस विशह पे ज़्यादा प्रमुकता ना तो संस्थान देते हैं ना तो छात्र देता है चात्र को यह लगता है कि यह section जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रमुक्ता नहीं रखता है लेकिन मेरा मानना यह है कि स्लेवर्स काहिम हिश्चा भी है और हर बार इससे बड़े स्था पर प्रशने पूछे जाते हैं इतिहास को बिना मद्धिकाल को समझे हुए आप आधनी की इतिहास को नहीं समझ पाएंगे तो इतिहास एक क्रम बत्ता की विशेवस्तू है और इसको लेकर के बहुत करने का प्रयास करेंगे लेकिन इससे पहले प्राचीन भारत का इतिहास आपको अच्छे से जान लेना चाहिए समझ लेना जी पिछले सेसन में बहुत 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 तरीके से किया ठीक है तो चलिए पिर आप लोगों को आने वाले 10 गंटे तक पिन कागस सब के हाथ में हो तो बहतर है बिना उसके बात नहीं बनेगी मैं चाहता हूं कि सिर्फ और सिफ मूग दर्सक नहीं बनना है हाथ यहां पर चलते रहने चाहिए दस घंटे तक जब तक आपका हाथ नहीं चलेगा तब तक दिमाग का कनेक्शन जो है वो कहीं नगए फ्यूज हो सकता है ठीक है क्योंकि प्रॉपर दस घंटे तक लगातार क्लास करने में ब्रेन की एक कैपिसिटी हो सकती है इसलिए आपको चाहिए कि आप अपने हाथों में जो चीजे आपको समझ में आए जो मैं बताता जाओं जहां पर आपको ग्राफिंग लगे जहां पर आपको लगे कि यह इसके बाद फिर हम पूर मद्द काल को परारम करेंगे सुरुआत हम करेंगे कि एक महान गुप्त समराज्य था उसका पतन कैसे हो गया कैसे गुप्त समराज्य पूरी तरीके से धरासाई हो गया और पूरा भारत फिर से जो है छोटे-छोटे टुक्रों में बिभाजित हो तो यह पूरा जो इरा है यह जो पूरा मद्ध काल का छेत्र है यह वास्तों में बहुत जदा अरूची कर है लोगों को समझ में नहीं आता इतिहास के पन्नों में किताबों में आप इसको बहुत ज़्यादा तो आज उसको क्लियर करने का प्रयास मेरा होगा ठीक है समझ रहे हैं ठीक अब थोड़ा से यहां पर दो चीजे तीन चीजे आप लोगों से और डिसकस करना चाहूंगा ताकि आपको चीजे और इस पस्ट हो जाए फिर मैं सुरुआत करूंगा देखो मद्ध कालीन भारत का इतिहास जैसे कि मैंने टाइमिंग बताई आपको साथ सो एडी ठीक है जब हर सुवर्धन का पतन होता है से ले करके सत्रा सो साथ एडी यदि आप देखें तो टोटल कितना एक हजार साल का इतिहास है ज्यादा बड़ा हिस्सा नहीं है प्राचीन भारत इससे ज्यादा था पाशाण काल कहिंसा बहुत ज्यादा था और फिर आपका पचीस सो बीची से इंडस्वेली सिविलाजेशन से लेकर के सासो वह पचीस सो बीची से लेकर के सासुएडी तक का इतिहास यानि यूज टाइम पीरट था ठीक है इसके बाद आपका चालो होता है आजुरिक भार लेकिन इसके अंतर गथ महान समराज्यों का उदे हुआ। इसको इसलामिक युग भी बोला जाता है। फिर जो मुगलों का आकमड होता है तो ये आकमड कारियों का भी युग था लगतर बड़े इस तर पे ब्यापक आकमड कारी भारत आए और आकर के बस गए यही पर ठीक है भारती संस्कृति का हिश्चा बन गए हमारे कल्चर का पार्ट बन गए तो एक सबसे केंदr लहोऔर रहता है दिल्ली सल्तनत का फिर लहोऔर के बाद ये आपका जो डिली सल्तनत का मुखख लोगरत दरशन केंदर अंतरु में प्रयास करूं गाए आपको डिली सल्तनत की वास्तिक चेत्रों日本 UK दम आए लेते हैं इसको situ 2010 कुद्भू निदी इस अंस ultimate ये के बाद है और इसके बाद आपका मुगल काल है मुगल भारत आते हैं लंबा टैम पिरेड भारत के Indigenous पर प्रॉपर काम जो इन्हों ने किया मुगलों ने किया यहां पर बड़ी बड़े इस्थापत्रेंग protocol और फिर पर से वास्तविक तोरफे एक जुट करने का काम जो समराट शोक ने किया था उसके बाद से जो समराज विखर चुका था, समुत्र गुप्तय ने जो काम किया था, पिर वापस आकर मुगलो ने उकाम पूरना प्रारम किया। मुगलों के टाम पे फिर पूरा भारत एक जैसा हो जाता है लिकिन फिर वही है औरंग जेब के मिर्तों के बाद फिर से पूरा मुगल शमराज तास की पत्तों की तरह ढरह जाता है फिर से छोटे छोटे समराज्यों का जन्म हो जाता है फिर से बंगाल वाले छेत में मुर्सित कुली खाँ हो जाता है निजाम हैदराबाद छेतर में निजाम उन मुल्क के द्वारा चिन के लिस खाँ जिसे बोलते हैं ये सहाधत खांके द्वारा पूरा आवद प्रदेश हो गया, पंजाब वाले छेत में रजीश सिंग हो गया, मराटों का भी उदे होता है, ये जो मैसूर वाला छेत है टीपो सुल्तान तो देखा जा तो 1707 के बाद फिर भारत पूरा फिर से अलग-अलग होना चालो हो जाता है लेकिन ये उरोपी कंपनियों का आगमन होता है, और इसके बाद फिर से उरोपी कंपनियों के द्वारा भारत को पूरी तरीके से प्रसास्निक निये अंतरण के अंतरगत एक्जुट करने का प्रेयास किया जाता है, लेकिन फिर आप देखेंगे कि जब भारती स्वतंता अधिनिया मुनी सुसाय तालिस आता है फिर उसमें एक क्लॉज आ जाता है कि जो चाहें तो सुतंत रह सकते हैं तो फिर से पूरा भारत टुकडों में विभाजित हो जाता है विभाजन भी होता है और विभाजित भी हो जाता है फिर इसके बाद में काम जो करते हैं उसादार बल्ला भाई पटेल करते हैं जो आधनिक भारत आप देखते हैं तो कहीं न कहीं पे आधनिक भारत की तस्वीर यहां पर भी लिखी जाती है मद्द कालीन भारत की तिहास में भी आधनिक भारत की तस्वीर लिखी जाती है इसको हम पूरे से अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे मैं आप लोगों को मानचित्रण के माध्यम से प्रयास करूँगा कि मानचित्र से आपको चीजे समझ में आए जैसा कि मैंने आप लोगों को प्राचीन भारत के तिहास में करवाया था ठीक है यहां पे कुछ मानचित्र हैं जहां पे आप भारत को थोड़ा सा अबारीक से देखेंगे और मद्दकाली प्राचीन भारत के तिहासे मैंने एक एक चीज ली थी यह उसी के आगे की ब्योग भी सेवस्तू है यह आपका प्राचीन भारत का है सारा कुछ मैंने वहां पे बताया था आपका यह मौरुत्तर काल की बाद है मौरुत्तर काल के बाद है यह आपका कलिंगा पीरेड है यह आपका जो है कुछाण बान से भी मौरुत्तर काल का मानचित्र है यह गुपताज इंपायर है ठीक है समुद्र गुप्त और चंद्र गुप्त बिकमा देते के द्वारा जो है गुपताज इंपायर यह डेपलब किया गया इससे पहले आप जब मौरे को देखेंगे न समराट अशोक का इंपायर यह था समराट अशोक का इंपायर साइद इतना बड़ा भारत कभी भी प्रियास किया ठीक है और इसके बाद जो है अगे बढ़ते हैं केंद्री प्रशाशन के तौर पे यह आपका हर्स वर्धन का शाशन प्रशासन था यह आपका है गुपताज गुपताज के बाद यह हर्स हैं और हर्स के बाद फिर पूरा भारत यह नर्बदा नदी के ऊपर जो है हर्सवर्धन ठीक है नर्बदार नदी से लेकि आपका जो सतलग नदी जाती है सतलग नदी और यहां पर हिमाले का तराइंवाला छेतर तक इसके बाद यह देखे पूरा भारत कुछ ऐसा होना सालो हो जाता है कि बिदेशी आकरांता आ चुके थे पहले कई सारे बिदे सासक बनने की उस महत्वा कांशा का दुस्पईडाम यह होता है कि भारत आकर के यहां पर इस कंडिशन में आकर खड़ा हो जाता है तो यह आप देखेंगे यह पूरा का पूरा यह कंडिशन हो जाती है लेट गुप्टा यह उत्तर गुप्त शाशक है इसके बाद मौकरी यह पूछ भूती बंस है यह आपका इसके बाद जो है यह पर छोटे छोटे जो है समराज बहुत सारे आजाएंगे समराज हम देखेंगे दच्षिन भारत भी बड़ जाता है चालूक्या में पलो में चेराज में पांड्या में यहां पर जो है राचपूत काल में सकंबरी वाले छेत्र में चौहान वंस आजाता है यहां पे बंगाल वाले रीजन पे पाल वंस और सेन वंस आजाता है मद्द प्रदेश वाले छेत्र में परमार वंस आजाता है बुंदेल खंड वाले छेत्र में चंदेल वंस आजाता है ऐसे बहुत सारे वंसों में पूरा भारत वि पूरा मुहमद गौरी भारत आता है, उससे पहले देखो महमद बिन तुकलक भी ओ माफ करेगा महमूद गजनवी भी भारत आता है, लेकिन महमूद गजनवी का भारती राजनीती में उतना प्रभाव नहीं पड़ता है, वो एकोनुमिक तोर पे भारत को बस लूटता है और बागी जो गोरी आता है वह राजनितिक नियंतरण स्थापित करता है और पूरे छेत्र को जीतना प्रारम करता है और गोरी के बाद फेर डिली सल्तनत की स्थापित होती है यहां का दास सब्सक्राइब लिए 1,600, 209 तक में तो पहले गुलाम बन्स, फिर खिल जी ट रहे और फिर रहे हम देखेंगे तुगलक बन्स है आपका टुगलक में आप देखें महमुद मुहमद बिन तुगलक के टाइम पे हिल ज्यादा विस्तार होता है यह आपका थिल जी का है और यह दच्छन भारत में भी इसतार होता है लेकिन इसी दवरान जो है तैमूर समराज के स्थापना की जाती है संगम वन्स इस्थापित किया जाता है स्थापना करता क्योंकि बारे में कुछ चिज़ अब को बताई थी। यहां पे देखेंगे। लगत रिखष्ड भारत के इंपायर Adapt estimates विजै-णागरे छोड¿ । विजय-न-गरे सम्राज नतुन विजय-न-गरे सम्राजे यह वान चेत्रें और यह ऊपका चोल है। यह मैंने आपको मैं दिखाया था मान्चित्र की एक समय ऐसा भी था जब भारत में चोल आज ने पूरा का पूरा बंगाल की खाड़ी को चोल ज्हील में कनवर्ट कर दिया एक ज्हील बना दिया यह पूरा चोल इंपायर है देखिए पूरा का पूरा आपका जो मलाया तालिस अफगान है जब विब्राहिम लोधी को परादित किया जाता है उसके बाद से अफगानियों में यह रहता है कि मुगलों को किसी ना किसी तरीके से भारत से बाहर करना है उसमें सेरसा सूरी सबसे प्रमुख रहता है तो इसको भी देखेंगे मान्चित्रन के चेत्र जो आप रेड़ कलर में देख रहे हैं और अंगजेब ने किया यह यलो कलर आप देखेंगे अकबर ने किया फिर जो रेड़ कलर आप देख रहे हैं और अंगजेब ने किया तीन प्रमुख सा सकते हैं जिन्नोंने विस्तार करने का प्रयास किया यह मराठा किंगड छेतर बनता है वीजापूर यहां पर पेस्वाओं का छेतर रहता है है ना तो यह महत्रपूर कुछ पेंद्र थे इनके ठीक है तो यह पूरा का पूर जियो है हमनों कोड़ेल से पढ़ना है ईटू जे आज bell़ को है यह हमारा अंडिया का हुं cleaner आज grouped अप बात करें प्रारम किया जाए ठीक है वस्तु जादा है समय हमारे पास इतना जादा नहीं है प्रयास करेंगे कि रात 10 वजे से पहले कक्षा हमारी समाप्त हो जाए ताकि नाइट कर फियू से हम लोग बच जाए ठीक है समावना यही है कि मैं 8 वजे तक आपको फ्री कर तो चलिए फिर सुरू करते हैं स्टार्ट करते हैं इसके बाद एक मानचित्र में आप लोगों के लिए और लाया हूँ यह मानचित्र के मात्यम से भी चीजों को देखते जाएंगे समागरी पर्याप्त है कोई दिक्कत नहीं होगी आपको चीजों को समझने में चलिए एक बार पहले मानचित्र से देखते हैं कि क्या हुआ था सबसे पहले हर्ज को देखेंगे और मौर उत्तरकाल को और इसके बाद यह है गुप्तकाल का छेत्र है और गुप्तकाल में आपको पता होगा कि समुद्र गुप्त ने दच्छड़ापत और उत्त्रापत द यहां पर देखें बढूरका यहां पर मार्ग दिखाया गया है समद्रोंत्र का खेत Kitty में शेकर यह दीए हमनों कि जहाए देखें कि यहां पर करिकने इस तरह कर दिआ को एक हमले क्टिने प्रब्षाय देखें जर्टे let's that अजास्तुर ने अपने पिता को जो है कैद खाने में रखा था खुछ समय तर और कैद खाने में इसलिए रखा क्योंकि उसे लगा कि उनका जो पिता है वो जैन और बहुत धर्म को लेकर के बहुत जादा उसी समय बुद्धा का टाइम पिरड़ था वहात्मा बुद्धा से भुद्धा भीम्बशार और अजास्त्र को लग रहा था कि असारा कुछ बहुत लिए लेखे महान समराज तो समय के साथ सब बदलता है उसका बेटा ही उसने कभी नहीं सोचा होगा कि मेरा बेटा ऐसा निकलेगा कि जो मुझे जेल में डाल देगा है ना तो उसने बहुत बड़ी जेल पनवाई मैंने उसी जेल में खड़े होकर के ही वीडियो सूट किया था आप कभी द लतनागिरी फिर उदय किरी पर ऊड़ी उदय के बाद आपकी है सोंगिरी और सोंगिरी के बाद है आपकी झायद बैभव गैरी यह पांच पहडियों का केंद्रविंदु तो बहुत ज़दा किसी बहुत समराज के अत्रिक कोई ऐसा सासन पर सासन चेत नहीं था तो आजास आधियन के द्वारा जब उसका पेटा आता हो भी अपने पीता को मारता है और रादानी परिवर्तित कर लेता हो राजगेर से सद्धा पाट एल पुरा पुरा दिखाया गया है कि कैसे समुधर गुप्त ने लिजसे हैं अभारत अभियान किया यह अभियान, पूरा पूरा द अधीनता सुईकार कराने के बाद छोड़ दिया तो इस समुद्र गुप्त के द्वारा गुप्त सम्राज को बड़े इस्तर पर एक सूत में बांधने का प्रयास किया गया यहां के सासकों को क्योला धीनता रखवाई बाकी उनको फिर से स्वतन सासक के तौर पर उसने साथ देखेंगे आप यह अपका है गुप्त उत्तर तर काल का टाइम पेरिगा गुप्त उत्तर ताम के बाद जैसे घुप्त समाप्थ होते हैं तो गुप्त सम्राज समी लोगे कहा है थीड़ उनकों चाली हो गया सब से पहले विदेसिया कमन होने चालू हो ग dois् Meredith को करान तो समय विदेशी आक्मड आक्रांता बहुत सारे भारत प्राइब हुड़ों का अक्मड होना चालू हो गया था इसके बाद भारत के विभिन भागों में राजनीतिक सत्ता के अनिक केंद्रों का उद्य होने लगा जैसे कि देखे चालू के वंस यह पूर्वी चालंग वेग से हर्ज का समराट वाला टाइम पिरा हर्ज समराट का तो छेत्री चोटे-चोटे-चोटे जो है सुतंत्र केंद्रों का उद्य होना सुरू हो जाता है पहली चीज तो यह देखने को मिलती है दूसरी बहु राज जी बिवस्था का जटिल रूप प्रारम हो जाता है कई फिर से अधिक जटिल होना चालू हो जाता है गुप्त समराज के अंध में ठीक है इसके अलावा आर्थ ब्योस्था का पतान होना चालू हो जाता है जो इकॉनिमी है वो गिरना सुरू कर देती है आपको पता होगा इसको हम स्वांड यूग के नाम से भी जानते हैं लेकिन स्वांड होगी है आर्ट इन कल्चर के आधार पर यहां पर आर्ट इन कल्चर इतने बड़े इस्तर पर क्योंकि यहां पर जिस तरीके से मंदिर इस्थापत्य कला का विकास हुआ जो आपकी नागर कला सैली है वेसर कला सैली है या फिर जो आपकी द्रविड कला सैली है इस इसके लावा सामंत वाद बहुत मजबूत हो जाता जो साशन प्रशाशन में राजांत एधीडिय। जो च्छेत्री तो ये दीरे-धीरे क्या होते। सामंती व्यեुस्था में जन्म हो जाता है। वो चेतरी इस तरब आपने आपको बहुत मजबूत शुरू कर देते हैं, टिए केंदरी एे प्रशासंता, उसकी जो मजबूती है धीरे धीरे वो कमजूर होना चाला हो जाता है, इसके आलावा उत्तर भारत में आराजकता की इस्तिती उत्पन हो जाती है, उत्तर भारत में चोटे चोटे टुग्रों में विवाजित हो जाता है तो इस तरीके से कहीं न कहीं पे ये आप जो देखेंगे तो उनके बाद गुपतास के बाद हर्षवर्धन समराज पर बैठता है और इसके बारे में मैंने आपको कहानी पिछले उसमें बताई थी जब पिछला हमारा मद यह है आपका कन्नाओ वाला चेत्र यहां पे ट्रिकोणि ये संगर्ष भी होता है यहां पर मौक्री वर्मन को मार दिया जाता है बंगाल के सासक सासांग के द्वारा, देव मालवा के सासक देववर्मन दोनों ने मिलकर के इसके बेहन के पती को खतम कर देते हैं यह जब ग तुए शेटर था रहा है दच्छन भारत दो भागों में बढ़ जाता है। इसको आप लोग लिखना चाहों और लिख भी शक्ते हो ठीक है पूरा का पूरा जो भारत है वह 7 एडी में 7 एडी में दो भागों में बढ़ जाता है दो भाग कौन कौन से हैं पहला है नौर्थ इंडिया कैसे रहता है नौर्थ इंडिया दूसरा है साउथ इंडिया ठीक है उत्तर भारत में कौन कौन से समराज रहते हैं उत्तर भारत में पुष्च भूती बंस आता है ठीक है गुप्त समराज के पतन के बाद उत्तर भारत मे जो थानेश्वर, हरियाना के पास जगह है, थानेश्वर वाले छेतर में पुष्ट भूती वंस आता है, कौन आता है, पुष्ट भूती वंस, कन्नौज वाले छेतर में मौकरी वंस आता है, ठीक है, गुप्त समराज के पतन के बाद, कन्नौज वाले छेतर में कौन आता है, म यह देखे हर्स वर्दन का यह आपका ठीक है यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इसके अलावा तो बंगाल वाले च्छेतर में यहाँ यहाँ पर चेतर है यहाँ पर यहाँ पर प्रकाव सम्ग बात कर रहा है लेकिन यहाँ पर आपके पाल जो और बंगाल वाले छेतर पे आता है इसके अत्रेक ते राजपूत वंस का उदय हो जाता है इसी दौरान पे पूरे भारत में राजपूत काल आ जाता है राजपूतों का उदय हो जाता है कौन-कौन थे राजपूत इनकी लेस्टिंग एक बार समझते हैं राजपूतों में कौन से, सबसे पहले गुर्जर प्रतिहार वंस, नमबर एक में गुर्जर प्रतिहार, ठीक है, गुर्जर प्रतिहार वंस, ठीक है, कहाँ वाले छेतर में थे, कुछ गुजरात का हिस्था था, और कुछ राइस्थान का हिस्था था, ठीक है, गुर्जर प् भुत्ति भुक्ति के नाम से जानते हैं यहां पर चंदेल वंस का शाशन होता है इसके अलावा परमार वंस मालवा वाले छेत्र पे परमार वंस यहां पर परमार वंस का शाशन होता है इसके बाद जो अहिन्यवाड वाला छेत्र है गुजरात का यहां पर सोलंकी वंस या चा संद हरु तो कई सारे आते हैं यहीं कहानी है कि उत्तर भारत की उत्तर भारत इस टरीके से बढ़ जाता है यहीं कहानी आपकी दच्चिन भारत में से बाते हैं गुपत्समराज के पतन के बाद इसको भी हम। देखेंगे तो गुपत समराज के बाद दच्छन भारत के हम बात करें तो दच्छन भारत में आता है चालुक के वन्स ।- दच्छन भारत में वातापीवाला च्छे नहीं यहें उख generating यहां पे चालुक के वन्स दूसरा है पल्लो वंस, कांची वाले छेतर में, कांची पुरम है आपका यहाँ पर है पल्लो वंस इसके बाद मदुरा वाले छेतर में पांड छेतर, मदुराई वाले छेतर में पांडेओं का वंस आता है चोल समराज यह बाकी यहाँ पर चोल समराज जाते हैं यह जो आपका इनके बाद जो पल्लों खतम होते हैं पल्लों के बाद ही यहाँ पर चोल मंडलम छेत्र बोलते हैं या ममलम पुरम वाला छेत्र तो यहाँ पर चोल आते हैं जो कि पूरी तरीके से बदल जाता है तो दच्छड भारत उत्तर भारत दोनों जो है छोटे-छोटे समराज्यों में परिवर्तित हो जाता है कोई दिक्कत समझ में आ रहा है ठीक अब हमको करना क्या है देखो एक-एक वंस के बारे में जो important है बस उतना ही जानेंगे है तो य हमारे एक्जाम के लिए जरूरी होंगे सब को पढ़ने की जुरूत नहीं है सबसे पहले हम समझते हैं पाल वंस के बारे में पाल वंस इसलिए को कि त्रिकोंडी संगर्स में इनकी एक महत्पुन बोमिका होती है अब एक-एक करके सब के बारे में मुझे आप लोगों को ज वगा था पश्ली बार मेडिवल अंडिया से सब स्याधा कुछन आज तो चलिए सबसे पहले चीज़ भूप का संस्थापक गोपाल था ौप अप लोगको पता होगा बिहार सरीप पड़ता बिहार में एक जगह बिहार सरीप बिहार सरीप के निकट जो है ओधन्त पुरी बिहार के इसने स्थापना करवाई थी गोपाल ने ओधन्त पुरी बिहार के स्थापना कराई यदि प्रश्न पूछा जाता है अलंदा वाले छेत्र में ठीक है इसके बाद उपादियों की बाद करें धरमपाल, धरमपाल के बारे में जानते हैं अप लोग इसके बाद गोपाल के बाद धरमपाल आता है सबसे इंपोर्टन्ट और सबसे महत्पूर्ण सा सक गोपाल के बाद अगला शाशक कौन आता है धरमपाल ने तीन उपादियां ले तीन महत्पुन उपादियां ले पहले उपादी है परमेश्वर की दूसरी उपादी है परमभटारक की तीसरी उपादी है महाराजादीराज की तीन महत्पुन उपादियां धरमपाल लेता है पहला है परमेश्वर दूसरा है परमभटार तीसरा है महाराजाद ही राज की उपादीृू ठीक है ठीक है क्लियर तो यह गुपाल का पुत्र था और उसका उत्रादिकारी बनता है। कन्यौज में जो आपका तृ-दली-य संगर्ष होता है उसकी अपने सनक्षण में कन्नौज का शाशक बनाता है इसी नहीं विक्रम सिला विश्री विद्याले की स्थापना की थी इसी के शाशनकाल में एक विदेशी यात्री भी भारत आता है जिसका नाम रहता है सुलेमान क्या रहता है सुलेमान इसी के समय इसको जो है सुलेमान ने धर रुहुमा नाम कहा है। रुहुमा नाम भी धरमपाल का ही नाम है जो उसकी पुस्तकों में मिलता है। तो यह कि महत्वपूर्ण शासक था अपका धरमपाल। धरमपाल के बाद दूसरा महत्वपूर्ण शासक बनता है देवपाल। ठीक है देवपाल जो है अपनी राध्धानी को परिवर्थित करता है राध्धानी मुंगेर बनाता है किसे बनाता है राध्धानी मुंगेर को अब मुझे बताई आधुनिक काल में कोई वेक्ति है जो राध्धानी परिवर्थित करता है मुंगेर को इसने राध्धानी बना पूरी तरीके से चौपट कर देता है, मुगलकाल के साशक को बरबाद करने का पूरा स्रय यदी किसी को जाता है, या कहें तो खुदी जाता है, यदी इतना योगता होती तो जीतते हैं अंग्रेजों को, लेकिन उसके बाद ही वो पैंसनर बनके रह जाता है और पूरी आफर का ही किया जाता है लेकिन एक चीज़ समझे है ठीक है मिर जाफर ने सडियंत्र किया मानते हैं इस बात को मिर जाफर ने सडियंत्र किया और पूरा समराज अंग्रेजों के हाथ में चला गया तो क्या भारती इतने योग नहीं थे कि मुगल समराज की सेना आवद के नव युग्गता के उपर युध्ध कुझ हुआ पहले तो सद्ल के है कार RAFA चलो सद्लेन सcu जीत भी गह लेकिन फिर दूसरी बार में नहीं पढ़ना है जितना मैं आपको बता हूँ इतना ही इनफ है इतना पूछा गया है उतने के ही मैंने प्रॉपर आप लोगे लिए नोट्स तेयार किया है तो देवपाल ने प्रतिहार सासक प्रतिहार वंस गुर्जर प्रतिहार वंस भी सी समय था गुजरात और राजि देवपाल अगला पिंटू है मही पाल प्रथम ठीक है मही पाल प्रथम साशक बनता है इसके बाद इसे पाल वंस का दूसरा संस्थापक भी कहा जाता है क्योंकि ये इसने जो है बड़े इस्तर पर व्यापक इस्तर पर जो है पाल जो आपका वंस था उसको विस्तारित करने क काम करता है ठीक है तो मही पाल को इसको क्योंकि यही बात में जो आपका त्रिकोणी संगर्स होता है उसमें ये अपने आपको फिर ये भी हिस्सा लेता है और इसको वास्तविक संस्थापक के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो ये होगे आपका पाल वंस के बारे में चानकारी, रमुकसासक कौन थे पहले गोपल, पिर दरमपल, फिर देवपल, फिर महीपाल ट्क? इसके लागला वंस आता है आपका गुदरात का चालुग के वंस गुजरागे चालुक की वंस के स्थाँपना मूल राज परथम्ने की थी और इसने अपनी राधद्धानी बनाई थी innov ओर आपको पता होगा एक राजिस्थान में कभी आप जाएगा तो राजिस्थान में जो है एक माущ टाबू एक जगह पड़ती है माउंट अबु में दिलवाडा का जैन मंदिर है दिलवाडा का जैन मंदिर है और बड़ा तो इसको लिख लीजिए कहीं पे भी पोस्ता है भीम प्रथम ये चालुक वंस का ही शाशक था भीम प्रथम इसी का सामन्त था बिमल साह विमल साह के दोरा ही जो है माउंट अभूराजिस्थान में क्या किया गया था दिलवाडे के जैन मंदेर का निरूमार करवाए गया था बीम प्रथम जोकी चालूकेवंस का शाशक था इसी के सामन्त के दुरा बिमल साह के द्वारा माउंट अबू के दिलवाडा के जेन टिम्पल का निर्माड करवाए गया था ठीक है और आपको साथ पता हो यही भीम प्रथम था जिसके समय पे महमूद गजनवी ने सोमनाथ पे आकमड किया था ठीक है भीम प्रथम हाँ क्या हुआ बहुत कहते हैं ब ही महमूद गजनवी ने क्या किया था सोमनाथ मंदिर पर आकमड किया था ठीक प्लियर आगे बढ़ते हैं इसके पाद अगला सासा काता है मूल राज दोती है तो 1778 में आबू परवत के समय जो है इसी के समय पे मुहम्मद गौरी का भी आकमड होता है भारत में मुहम्मद भारत आता है पहली बार 1778 पे तो इसको परास्त कौन करता है मूल राज दोती करता है जो कि चालुक कुएंस का शाशक था ठीक है और आपको साइद पता हो कि इसके बाद 1187 को मुहम्मद गौरी का जो गुलाम रहता है कुद्वू दी नेवग तो कुद्वू दी नेवग भी आकमड करता है इस समय सासक होता है चालुक कुएंस का भीम दोती है तो भीम दोती को कुद्वू दी नेवग पराजित कर देता है ठीक है तो इस समय जो है लगतार अर्बो का अकमड भारत में अर्बो और तुर्कों का अकमड लगतार बड़े इस तर पे चल रहा था त इसके जो सामन्त ने विमल साहे ने माउंट अबू में दिलवाडा का मंदिर बनाया ठीक है और मूल राजद्वती के बारे में जो कि आबू परवत के समय मैंने आपको बताए कि मुहमत गोरी को परास्त करता है मूल राजद्वती और इसके बाद कुद्बूदी नेवक ने भीमद्वती को भी परास्त किया ये बात हो गई आपकी गुजरात के चालू के बारे में अब आगे बात करते हैं चंदेल बन्स बूंदेल खंड वाला छेत्र है यहां पे जो इस्थापना की चंदेल वन्स की वो ननुक ने की ठीक है प्रथम सासकता ननुक उसके द्वार और कहते हैं ये पहले चंदेलों के सामंत थे प्रतिहारों के सामंत थे पहले प्रतिहार वन्सों के प्रतिहारों के सामंत थे इस सामंत ने जैसी उसने देखा कि सासक प्रतिहार वन्स में कमजोर आया इसने अपने आपको सुतंत्र कर लिया ठीक है तो ननुक के द्वारा क् चंदेल वंस के स्थापना की गई और इसके बाद इसी में एक सासक आता है यसो वर्मन यसो वर्मन के द्वारा ही खजुराहो वाले छेतर में विश्नु मंदिर का निर्मार कराया जाता है चतुर्भुज मंदिर भी इसे बोलते हैं इसका निर्मार जो है चंदेल वंस का सासक यसो वर्मन के द्वारा कराये जाता है इसी के बाद जो है एक सासक आता है धंग देव धंग देव के द्वारा ही खजराहों के मंदिरियों का निर्मार करवा जाता है खजराहों में जो पूरा मंदिर समू है चाहो कंदरिया महादेव का मंदिर हो जितने भी पूरे मंदिर समू का निर्माठ धंग देव के द्वारा कराये जाता है इनी में से एक सासक था परमार्दी देव परमार्दी देव का जो है मुकाबला होता है चौहान वन्स के शाशक प्रतविराच चौहान से है ना तो इन में से जो आला और उदल इसके जो प्रमुक दो साइनिक होते हैं सेनापती होते हैं उसमें से उदल की मिर्तू हो जाती है ठीक है और इन में से एक जो है इनमें से सासक होता है किर्ती वर्मन किर्ती वर्मन जो है महोबा के निकट किर्ती सागर का निर्मार करवाता है इनी में से एक सासक होता है विद्याधर विद्याधर के समय ही क्या होता है भारत में महमूद गजनवी का महमूद गजनवी का आकमन होता है विद्याधर के समय पे और कहते हैं कि विद्याधर पहले जो है इस चीज़ को लेकर के बहुत साहित रहता है कि आएगा तो महमूद गजनवी को भगा देंगे बारत से और वो लगातार जो है जो आनंदपाल वाला छेतर है आनंदपाल जैपाल जब उसने सुरुआत में आकमण किया सबसे पहले तो जो सीमा वरती छेतर है हिंदू साही वंस आनंदपाल और जैपाल को पराजित करता है इस चीज़ को लेकर कि आनंदपाल और जैपाल उसकी अध तो साहिद था। इसको था कि मैं पराजित करूँगा लेकिन कहते हैं कि सुभै सुभै पहले तो दोनों की सेनाए आमने सामने आई और विद्यादर्व की सेना को देखकर वास्तों में कहते हैं महमूद घजनवी बहुत डर गया था। अंदर यह अंदर। लेकिन कहते हैं कि राथ के अंधेरे में वह सेना साहिद गाया, सुभै मैमुध गजनभी जगात इसने देखा कि पूरी सेना खतम अकूत आशर चकित हो गया, कि जिस सेना से रात बर में आताता हित रहा यह लगा कि कल सुभै मेरे पराजित हूँगा वापस जाओंगा, वह आ तो हमने बात कर रहे थे हम चंदेलों की ठीक है तो चंदेलों में ये कुछ महत्यपूर्ण सासक थे पहला नानुक था दूसरा यसो वर्मन था तीसरा धंग देव था परमार्दी देव था विद्यादर था ये प्रमुक्षाशक थे इसके बाद अजमेर के निकट जो सकंबर की गई चौहान मंस की और यहां पर जो अजयराज था एक इन्हीं में से चौहानों का एक सासक था अजयराज आजयराज के द्वारा ही अजमेर नगर के स्थापना की गई तो अजमेर नगर जो राजिस्तान में है राजिस्तान लोग से वायोग जो है अजमेर में ही है तो बहुत सारे उनके स्थापना की गई चाहे हो चंदेल वंस के सासक रहे हो चौहान रहे हो परमार रहे हो बहुत सारे सासक ऐसे थे जो पहले गुर्जर प्रतिहारों के सामन्त थे बाद में सुतंत सासक बन गए तो प्रारम में चौहान सासक भी प्रतिहारों के सामन्त के ताव लिया गया ठीक है इसके बाद इसी के समय महमूद गजनवी का जो है भारत में आकमड होता है और महमूद गजनवी के समय पे अजमेर का सासक आर्डो राज रहता है आर्डो राज के द्वारा जो है महमूद की सेना को पराजित कर दिया जाता है इसके बाद आर्डो राज के के द्वारा दिली का छेतर जो यह आपका दिली है बुंदेल खंड का कुछ छेतर पंजाब के कुछ हिस्सों को जीत लिया जाता है और इसी के द्वारा आंडो राज जिसका सबसे महत्तपूर्ण सासा के प्रत्वी राज दोती यह तो बहुत बाद में आता है। प्रत्वी र प्रत्वी राज तरतिये का नाम ही प्रत्वी राज चौहान था इसे राय पिथाउरा के नाम से जानते हैं इसके पिता का नाम था सोमेश्वक इससे पहले इसके पिता ही साशक थे और यह जो है 1178 को दिल्ली की गद्धी पर बैठता है 1182 को प्रत्पीरा चवहान और चंदेल वन सासक परमार दी देव के बीच में युद्ध होता है और इसमें परमार दीव पराजित होता है और आइसा कहते हैं कि इसमें चवहान फस गए थे बड़े बुरी तरीके से लेकिन चवहान भी कहते हैं इसे में आला उदल बीर गती को किसके किसके बीच होता है प्रत्वीराज चौहान और मुहम्मद गौरी के बीच में पहले युद्ध में मुहम्मद गौरी पराजित हो जाता है गायल हो जाता है और अपनी सेना को लेकर वापस चला जाता है ठीक है लेकिन प्रत्वीराज चौहान को चाहिए था कि इसी समय वो उस गायल मुहम्मद गौरी को समाप्त कर देता ठीक है उसकी सेना का पीछा नहीं किया बल्कि वो जैस्न में डूब गया कि मैंने तो पराजित कर दिया मैंने तो हरा दिया लेकिन एक साल के अंदर ही फिर से बांस बैक करता है मुहम्मद गौरी वापस आता है कब आता है 11 1292 को कहते हैं कि इसी समय जो है थोड़ा सा जैचंद के साथ विवाज चल रहा था इसका मैं अभी बताऊंगा संयोगीता प्रकरण भी है तो तराइन का द्वती युद्ध में जैचंद का भी संयोग मिलता है ठीक है जैचंद जो है इसके बारे में भी हमारी चर्चा होगी तो कहीं न कहीं पे जो है तराइन का द्वती युद्ध जो होता है 1192 में एक साल बाद होता है इसमें प्रत्वीराज चौहान पराजित होते हैं प्रत्वीराज चौहान को पराजित करने के बाद जो है चौहान की सेना पूरी तरीके से समाप्त हो जाती कहते हैं कि इसमें आकास्मिक युद्ध करता है अचानक से जुवह अग्राइट में नए समराज्य का प्रवेश हो जाता है पूरी तरीके से तurकों का भारत में सफल आकमड होता है और मुहम्मद गौरी के नितुत में भारत में तुर्क समराजी के स्थापना पड़ती है ठीक है तो तराइन के प्रतम प्रतम पहला युद्धुआ था यदि भागती हुई सेना को पीछा करता उसकी सक्ति को छीड कर देता उसे मार देता तो संभावता फिर यह इस्तिति नह प्रतम ने किया और दूसरा जो जोcking जो संयोगीता प्रकराण यह बहुतने संयोगीता क्या है इसको थोड़ा से समझना है जैचंद्र यह वह एक शाषक था घायडवालंस का शाषक था इसी समय फोर प्रतम है ऐस था और कहते हैं कि उसकी जो जैचंदर की जो बहन संयोगिता जो है इसके प्रेव प्रसंग के जानकारी जो मिलती है संयोगिता जो के शासक जैचंदर की वहन थी तो चंद्रवरदाई का एक लेख है अबूल्वदल की एक जांदर ऑब्रदाई जाता है कि एक स्वयंबर किया जाता है संयोगीता स्वयंबर किया जाता और स्वयंबर पर प्रत्वी राज चाहान को नहीं बुलाया जाता है कारण आपस में दोनों के बीच में मद्वेद होना तो कहते हैं कि प्रत्वी राज चाहान की सिर्फ एक फोटो लगा जाती है ठीक है एक फ उसी फोटोग उपर माला डालती है तो प्रकट हो जाते हैं प्रभू ठीक है प्रत्वी राज चौहान जो है प्रकट हो जाते हैं और संयोगीता को ले करके रफू चक्कर हो जाते हैं तो आपस में बैर बहुत तेजी से पढ़ जाता है ठीक है तो संयोगीता प्रकरण के सबसे बड़ी राजपूतों की दिक्कत उस समय थी कि राजपूत अपने वनसगत प्रतिष्था के लिए अपने आपको बहुत अपने राज़ के हित से जाधा अपने जो जाती केहित को सर्वोपरी मानते थे उनको लगता था कि हम राजपूत हैं और इस कारण से आपसी इर्षा और बहुत ज्यादा होता था अपने राज को सर्वोपरी नमान करके अपनी प्रतिष्ठा को सर्वोपरी मानते थे और इस कारण से भी सभी एकजूट नहीं हो पाए करने में असफल रहा एक कारण यह भी हो सकता है ठीक है और इसके बाद जो है कहीं न कहीं पर जो युद्ध नीती है वह भी प्रमुख रही होगी मुहम्मद गौरी की युद्ध नीती और प्रत्वीराज चाहान की युद्ध नीती यह सारी चीजों को देखा जाए तो इन बहरत हमेशा से एक ने समराज के इस्थापना के और बढ़ गया यहां पर वास्तों में इसलामिक समराज के इस्थापना का सरे मुहमD गौरी को ही जाता ता है ठीक है तो इसके दरिबार में प्रत्वीराज राशों के दरिद्वान की universities सब्रें तो पुस तक है जिसका नाम है नाम है जैयानक के द्वारा लिखी गई है तो जैयानक भी इसके तो जयानक और पृत्विराच चंदरवरदाई यह दो जो है महत्यपूर्ण विद्वान पृत्विराच चौहान के दरूबार पे रहते हैं ऐसे का जाता है कि मुहम्मद गौरी के दौरा अजमेर ले जाए गया प्रत्वीराच चौछान को कुछ समय तक बंदी रखा गया और इसके बाद फिर उसकी हत्या करती जाती है उसे खतम कर दिया जाता है ठीक है और बात में प्रत्वीराच चौछान का पुत्र गोविंद र स्थान में जरूरी है यह जो आपका लाठूर वाला फ्रेत पढ़ता है वीदर्जिला वाला छेत्र avea आप जो तो इसमें जो सबसे महत्रपूर्ट शासक है वह हुआ दंती दुर्ग के द्वारा ही राष्टकूर्ट समराज की स्थापना की गई एक सोतंत राजी के तौर पे राष्टकूर्ट को विक्सित किया गया इनकी राजधानी थी मानिखेट को ही मालखंड के नाम से भी जानते है ठीक है और कहते हैं कि चालू के शाषक जो है पहले चालू के सासकों के आधीन थे लेकिन बाद में जो है दंती दुर्ग के द्वारा चालू के शाषक कीर्ती वर्मन को परास्त कर दिया जाता है और अपने आपको सुतंत सासक बना लिया जाता है तो इसने चालू के सासक की प्रत्वी बल्लब की उपादी, खंडवा लोग की उपादी, दी जाती है, और दंति दुर्ग है, उसने महराजाद हिराज की उपादी, परमेश्वर की उपादी, परम भठारख की उपादी, वो दारन करता है. दंति दुर्ग ने ही हिरंड गर्वदान, एक बड़ा महायग्य होता है, हिरंड गर्वदान महायग्य भी इसके द्वरक किया गया, इसके बाद इसके जो प्रमुख सासा के राश्टकूट वन्स के पहला है कृष्ण प्रथम, कृष्ण प्रथम ने द्रविड सैली में एलोर और अजन्ता, इदो प्रमुख जो है, आपकी देखेंगे तो यहाँ पे मंदिर इस्थापत जो आपका गुफाई स्थापत है, गुफाई स्थापत में प्रमुख गुफाई स्थापत में एलोरा और अजन्ता, तो इलोरा में एक बड़ा कैलास मंदिर एकास्म बनाए गय ठीक है और कृष्ण प्रथम ने चालुक राज का आस्तितु जो है पूरी तरीके से समाप्त कर दिया इसके बाद अगला है गोविंद तरतिये गोविंद तरतिये गोविंद तरतिये गोविंद तरतिये जो है पल्लवों पांडवों केरलों गंग राजाओं के संग को पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर् सक्कटायन जो है हमोग वृत्ति की रचना करते हैं महावीराचार इन्हों गडित सार संग्रह की रचना की तो ये प्रमुख कुछ दर्बारी कभी थे ठीक है राष्ट कूटो का जो राच्चिन था वो गरुन था और राष्ट कूटो की जो मुद्राएं थे 6. प्रक्षक भार्ण इसिह दोरान भारत में विदेशी आकमण कारियों का प्रवेश होता है सबसे पहला विदेशी आकमण है अरग अब आपको इसमें थोड़ा समय एक छोटी सी कहानी बताता हूँ देखे होता क्या था उस समय भी ब्यापार वाणिज बड़ी तेजी से उत्थान में था। उस समय सिंध वाले छेतर में ये वाले छेतर में रिसाशक था दाहिर। पारे छेतर में लूट पार्ट हो जाती है। क्या हो जाती है। लूट पार्ट होने के कारण से इरान के सासक के द्वारा क्या किया जाता है। इससे हरजाना मंगा जाता है सिंध के सासक से। जो लूट पार्ट हुई है इसका हरजाना आप ठीक है। सिंध का सासक दाहिर से। अंत्व गत्व ये कहता कि मेरे अंत्रगत भूमी छेत राता है जलमाग से मुझे कोई लेना देना नहीं है ऐसे में उस सासक के द्वारा हमला कर दिया जाता है और पहले एक दू हमले असफल होते हैं लेकिन बाद में मुहमद बिन काशिम आता है तो भारत में सफल अरब आकमड होने वाला पहला जो विक्ति है वो है अरब विक्ति क्या नहीं मुहमद बिन काशिम कौन था मुहमद बिन काशिम ठीक हज्जाज का दमान था ये और इसने जो है सिंध के शाषक दाहिर पर आकमड किया एक सिंध के शाषक दाहिर पर आकमड किया बोलते हैं दाहिर पर आकमड कर निकले इसकी पत्नी थी पत्नी का नाम मुझे याद नहीं आ रहा क्या नाम था उसका कुछ नाम था पहले इसने उसकी पत्नी को अपने साथ मिलाया और उसे बोला कि जब सेना पहुँचे तो राज दौर खोल देने हैं किले के दौर खोल देने हैं मैं तुम्हाई साथ बिवाह कर लूँगा पत्नी ने जानते हैं ठीक और इसके बाद इसकी दो बेटिया थी जो दाहिर की तो दाहिर को हराया पराजित करता है पराजित करने के बाद उन दोनों बेटियों को लेकर के वो हज्जाज के दरबार पे जाता है बेटियों के दौरा जो है आरोप लगाया जाता है हज्जाज के दरबार पे कि इसने हमारा सेल भंग किया है क्योंकि वो भी अपने पिता का ब और जाज को पता चलता है उन्हों ने जूर बोला अपने पिता की बदला लेने के करशुर बहूत दूर्दांत कहानी को बहुत बहुत दुर्त कहानी तो महों की बारत में अरह के संसोबारा minder 702 sustainability वहाया कि 218 me possimaa डाटी संदका शाश्क दाहिर था बारत किसके द्यूरा किया गया था मोमथ मिड़ता कर और ऑोम बेंडा किसके द्यूरा किया गया था मोमथ कासिं के द्यूरा किया था मुहमथ बीन कासिम के दी। भारत में सबसे पहले जो है इसने जञिय कर लगाया, ठिक, क्लियर इसके बाद जो है कुछ पुस्टके हैं, कहते हैं कि इन पुस्टकों का जो है इस दाउरान जो है अरभी में अनुबात कराएगया भारती विद्वानों की साहता से एक ब्रंब गुप्ति की पुस्तक है ब्रंब सिध्धान्त इसका अरभी में अनुबात कराए गया और जो है इसके अलावा जो है खगोल सास्तर की पुस्तक है किताब उलजित जिसका अनुबात कराए गया तो कई सारी पुस्तके हैं इसके अलावा पंचेतंतर जो थी पंचे चेतर को जीता गया, इसके बाद पिर यह वापस लौट जाता है, ठीक है, तो महत्पूर्ण यह आकमड होता है, क्योंकि इसके बाद बयापार वाड़ी बढ़ जाता है, और भारत में इसलामी क्युक्का प्रारंब वैसे यहां से तो नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद कहीं कहीं पर कल्चिर इस संस्कृत है क्लचर वह बहुत साहितिका अदान प्रदान होना कर दें तो अरब के बाद होता है तुर्कों होगा बहरत मीं आक्मड है महमुद घजनाई होता чет पहला सासा को था अलब्तगीन ठीक है अलब्तगीन गजनी सम्राज का वहाँ पे यामनी बंस था यामनी बंस का संस्थापक था अलब्तगीन इसी को गजनी बंस भी बोलते है ठीक है तो गजनी बंस का संस्थापक कौन था अलब्तगीन कौन था अलब्तगी ठीक है इसका ध्यान रखना है इसी का बाद में जो है दमान था दास था जिसका नाम था सुबुक्तगीन सुबुक्त गीन इसका दास था बाद में दमान बन जाता है बेटी साधी कर देता है तो सुबुक्त गीन जो है ये भारत पे आकमड करने वाला पहला तुर्क सासक था ठीक है भारत पे आकमड करने वाला पहला तुर्क सासक कौन था सुबुक्त गीन ठीक इसी का बेटा रहता है महमूद गजनवी उसके द्वारा भारत पे 1001 AD से ले करके 1001 AD से ले करके 1027 AD तक लगातार आकमन back to back back to back 17 आकमन किया जाते हैं 17 बार भारत में आकमन किया जाता है ठीक है तो 17 बार आकमन करने वाला सासक जो है वो यही है और 17 के 17 बार जो है यह जीतता है हर बार जीत के जाता है कभी भी यह पराजित नहीं होता है तो यह ध्यान रखना है और सुल्तान की उपादी का जो होता ना सुल्टान की उपादी जो है तुर्की सास को द्वारा प्रारम की गई उपादी होती है और जो है सबसे पहले ये उपादी सुल्टान की उपादी बगदाद के खलीफा को प्रदान की जाती है और सुल्तान की उपादी लेने वाला पहला सासक जो था महमूद गजनवी ही था जिसने अपने आपको सुल्तान की उपादी से भी दारण किया था तो ये भारत क्यों आता है क्या कारण है कि महमूद गजनवी भारत में 17 बार आक्मण करता है सबसे पहला कारण महमूत गजनवी के भारत में आक्मण करने का ये अपने राजी को सुरक्षा देना चाहता था इसी समय जो हिंदू साही वंस था जैपाल और अनंदपाल ये सा सकते इन से अपने आपको सुरक्षित करना चाहता था तो अपने राजी की सुरक्षा करने है तो ये साही बंस पर आक्मण करता है ठीक है पहला कारण तो ये था दूसरा कारण क्या था ये चाहता था कि इसके पास पर्याप्त धन हो ताकि अपने समराज को बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रह सके और पर्याप्त धन के लिए बहुत जरूरी था कि भारत जैसे छेत्र में जिसमें उसे पता था कि अकूर संपती है यहां पे तो अपने राज जिविस्तार के लिए अपने सत्रों को पराजित करने के लिए अपने समराज की सुरक्षा के लिए इसने क्या किया धन की आपूर्ती के लिए भारत पे लगतार आक्मण की है दूसरा कारण ये था तीसरा कारण ये इसको ये लग रहा था कि एक समय ऐसा आएगा कि गजनी वंस जो है इसके खिलाब भारत के जो भिभिन छोटे-छोटे राज जहें कहीं ऐसा ना हो जाएं कि ये दलबंद हो जाएं ये संगटित हो जाएं और संगटित होकर ये मेरे उपर आक्मण कर दें तो इसने बोला कि आक्मण करने से पहले महीं आक्मण कर देता हूं तो इसने जो है अपने विरुद भारती राजाओं को संगठित करने दलबंदी करने आधी का उसर नहीं देना चाहता था और इस कारण से भी जो है इसने क्या किया भारत पे आक्मण कर दिया इसके अलाव़ ये इसलाम का प्रचार करना चाहता था ये चाहता था कि इसलाम का प्रचार किया जाए लेकिन कहा जाता है कि इसलाम का प्रचार इसका गौर उद्देश था लेकिन इसके बाजूद भी इसने कई कांड किया जैसे कि इसने मूर्तियों को तोड़ दिया मूर्ति बंजक मूर्तियों को तोड़ने के बाद उनको जो है सीडियों पे जो सीडियां होती थी जहां पे पैरों रखकर चला जाता तो उस पे उनको दफना दिया गया तो कहीं नहीं पे इस नाम का प्रचार करना भी इसका उद्देश से था लेकिन सबसे बड़ा उद्देश था लूट पाट करना भारत से धन दौलत ले करके जाना तो लगातार इसने टोटल कितने आकमण किये सब्तरा आकमण किये सब्तरा आकमण मैं एक बार क्रम से बताऊंगा सबसे पहले आकमण इसने पंजाब के सीमावर्ती छेत पे किये आनंदपाल और जयपाल को इसके बाद इसने दूसरा आकमण पेशावर में किया तीसरा आकमण भटिंडा में किया चौता आकमण मुल्तान में किया पाचवा आकमण फिर मुल्तान में किया छटवां आकमड बेहिंद पेशावर में किया, सातवां आकमड इसने नरायणपूर अलवर वाले छेतर में किया, आठवां आकमड मुल्तान में पुना किया, दसवां आकमड थानीशवर में किया, दसवां आकमड नंदनगिरी में किया, ग्यारवां आकमड कस्मीर में किया, पंद्रवां आक्मर ग्वालियर वा कलींजर वाले छेत में पुना गया, सुलावां आक्मर सोमनाथ में किया और सत्रवां आक्मर सिंधि के निकट जो जाट थे, जब कहते हैं कि सोमनाथ से अकूर संपत्ती लेकर ये जा रहा था, तो रास्ते में बहुत सारी खोकर जन जाती हैं थी जिन्होंने इसको परिशान किया, जब एक बार संपत्ती वहां रखाया तो वापस उन्हें डंड देने के लिए आया, जाते जाते इतना परिशान कर दिया, बोलो वापस लौट के आऊंगा, पहले पैसा रखाऊं मैं, ठीक है, तो अंतो गत्तो फिर वापस आता है और आ करके उनके लिए इसके बादे निपट ही जाता नहीं, इसके बादे छोणता नहीं, और भारत आता, दंचन भारत भी जाता, ठीक है, तो लगातार सत्रा है आकमण इसने किये, ठीक है, पहला पंजाब, सीमवर्ती वाला छेत, जो हिंदू साही बंस था, आनंद पाल, जैपाल इंसासकों को पराजित करता है, फिर पेशावर, फि फिर इसके बाद कस्मीर, फिर मतूरा और कन्नाज वाले छेतर में, फिर कालीजर वाले छेतर में, फिर कस्मीर वाले छेतर में, फिर गौालियर और कलीजर वाले छेतर में, फिर सोमनात के मंदिर, सिंद के जाट, ये वाले छेतर में जो है, ये लगातार सत्रा हाकमण टोट जाती इसको बेहिंद का युद्ध का जाता है बेहिंद का पहला युद्ध जो है जैपाल और महमूद गजनवी 1001 A.D. में होता है जिसमें गजनवी की जीत होती है और बेहिंद की दूसरी लड़ाई जो है इसके बेटे के साथ होती है एक हजार आठ एडी में जिसका नाम होता जो आनंद पाल के साथ होती है तो बहिंद की दो लड़ाईया है ठीक है यह भी ध्यान रखेंगे बहिंद की पहली लड़ाई गजनवी वर्सेज जैपाल बहिंद की दूसरी लड़ाई गजनवी वर्सेज आनंद पाल दोनों में अंतिम और सबसे प्रमुख आकमण होता है सोमनात मंदिर पर आकमण करता है शीव मंदिर को नश्ट कर देता है सोमनात के और अपार संपदा को लूटता है इस समय साशक कौन था चालुक कवंस का भीम प्रथम कौन था भीम देव या भीम प्रथम ठीक है तो महमूद का भारत में आक्मन करने का मूल उद्देश क्या था लूट पार्ट करना धन प्राप्त करना यहां पर इस्थाई समराज के स्थापना नहीं करना चाहता था वो केवल यहां पर भारत से धन लेने के लिए आया था इसलिए हर बार आया और हर बार चला गया नहीं चाहता था त तो कोई सासक 17 बार आएगा और बार बार क्यों लोटेगा ठीक है कोई बंदोबस्त भी नहीं किया किसी भी तरीके से कि हर बार वो बस केवल धन लेता था और चला जाता था ठीक है और वो केवल चाहता था कि जो गजनी के आसपास का छेतर है जो मद्देशिया वाला चेतर है वहाँ पर वभी साल समराज और हमेशा के लिए इस्ताई बना ले ठीक है तो ये ध्यान रखेगा और गजनवी ने मत्रुआ में कई मंद्रियों को तोड़ा और गजनवी ने जो है इसको इसलिए भारती तियास में इसको मूर्ती भंजक के न साथ ही भारत आया था यही वो विक्ति है जिसके बाद से भारत के इतिहास लेखन की परमपरा चालू होती है भारत में दी पहला कोई विक्ति था जिसने इतिहास लेखने की परमपरा शुरू की वो अलबरूनी ही था इसके एक पुस्तक है किताब लहिंद इसे तहिकी के हि इसे भारत की पहली यतिहासिक पुस्तक कोई है तो अलबिरूनी दौरा लिखी गई किताब लिंद है इसके बाद एक और परसंथ था फिर्दवुशी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि फिर्दवुसी बहुट सारी, साहे नामा उसने एक पुस्तक लिखी तो मैं उसमें मैं तुमको एक दिरहम दूँगा एक दिनार दूँगा लेकिन कहते हैं कि बाद में सुएड़े दिनार देने की बात करता हूँ फिर्दावसी लिखता ही जाता है खुब सारा इतना लिख देता है बाद में मना कर देता है कि नहीं दूँगा जब लिख जाती ह ठीक है तो अपनी बात से तो फिर्दावसी की पुस्तक है साय नामा और अलबरूनी ये दो मात्पूर्ण साशक और किताब लहिंद के बारे में बोलें तो भाशा इसकी फार्सी है फार्सी में लिखी गई है अस्य अध्याए है लेखक अलबरूनी है अंग्रेजी में इसका सचाओ के द्वारा अलबरूनी इन इंडिया करके पुस्तक लिखी गई है और हिंदी में इसका अनुबाद जो है रजनी कान सर्मा द्वारा किया गया है भारती समाज और संस्कृती का बड़े स्तर पर विवरण जो है अलबरूनी की पुस्तक किताब लहिंद में मिलता है तो रजनी कान सर्मा ने हिंदी मनुबाद किया है एड़वर्ट सी सचाओ के द्वारा इंगलिस में किया गया है और इंगलिस में जो है अलबरूनी इंडिया अन एकाउंट आफ रिलीजन के नाम से इस पुस्तक को जाना जाता है तो किताब लहिंद में भारत की जो जलवा कैसी थी भारत का वड़ ब्युस्ता कैसा था यहां पे वेद वेदांग उपनिस्दों का ग्यान कैसे होता था पुरार सास्थ धरमादी के बारे में बिस्तित रूप से क्या जनकारी दी जाती थी यह सारी चीजें हमें किताब लहिंद में देखने को मिलती है इसी में भारत जो है जिसके साथ जोहल बुरूनी आया और फिर दौसी ने साहिनामा लेकी इसके बाद महत्वा कांच्छी विक्ती आता है जिसका नाम रहता है मुहमद गोरी यह भी तुर्क आक्मण है पहला था अरब आकमण फिर तुर्क आकमण तुर्क में प्रमुक तुर्क आकमण का नाम जो है मुहम्मद गोरी पड़ा तो मुहम्मद गोरी इसी गोरी कबीले का शाशक था ये मजबूत हो गया और यहां पे जो वंस था इसका नाम था संस्वनी वंस संस्वनी वंस का शाशक था ये ठीक है संस्वनी वंस के नाम से इसके वंस को जाना जाता है और जब गजनी वंस समाप्त होता है तो गोरी वंस वहाँ पर प्रारंब होता है तो मुहमत गोरी भारत पर जब आकमड करता है तो उसका उद्देश होता है कि भारत में एक मुस्लिम समराज के स्थापना यानि अपना समराज भी स्थार करना चाहता है वो चाहता है कि भारत को भी गजनी वंस का हिश्सा बनाया जाया और मुहमत गोरी ने पहला अपना आक्मड किया 1175 A.D. को कब किया भारत में आक्मड? 1175 A.D. को उसने आक्मड किया और उसने पहली बार में वो मुलतान में आकमड करता है सफल नहीं होता है फिर 1178 में पूरा आकमड गुरता है गुजराद का सासक भीम दोती है था इस समय ठीक है? और जब यहां पर आकमड करता है तो भीम दोती के दोरा बुरी तरीके से पराजित भी किया जाता है वापस लौट जाता है वापस लौटने के बाद फिर भारत आता है 1191 में भारत आता है तराइन का प्रथम युद्ध होता है फिर पराजित हो जाता है इसके बाद फिर वापस आता है 1192 में, ठीक है, सीखना चाहिए, आप देखिए, पहला टेम्ट, दूसरा टेम्ट, तीसरा टेम्ट, चौथा टेम्ट, लेकिन अंतो गत्व सफल तो होता है ना, है ना, तो फिर इसके बाद, तराइन का दोती युद्ध होता है, 1192 में, मुहम्मद गौरी और प्रत्वी राज लेकिन इसके बाद, मुहम्मद गौरी ने इसके साथ भी युद्ध किया, 1194 में एक युद्ध होता है, जिसको हम चंदावर के युद्ध के नाम से जानते हैं, तो 1194 में, मुहम्मद गौरी और जैचंद के मत एक युद्ध होता है, जिसमें जैचंद क्या होता है, पराज मुम्मद गौरी जो है भारत में जो अफगان इसतान में खैबर तर्रह ऑन गमल rozp दर्रह है तो इसने भारत के पिर विदी ने가요 पर लगात Czechयों पर लगातार हमला करना क्रारं किया करना आँट क्या नौच ग्यट को जीता और leक्षमी की आकरती बनी हुई देखी जाती है ऐसा भी परशन पूछा गया है कंणोज विजय के पहश्चाथ मुंमाद गौरी ने जो सिक्के चलूआ थे वहाँ पर लक्ष्मी की आकरती बनी हुई आती है मुंमाद गौरी का जो सिक्कों पर नाम मिलता है उसका नाम मिलता है मुहम्मद बिन साम मुहम्मद बिन साम उसके सिख्कों पे नाम मिलता है ठीक है और आपको पता होगा इसी समय इसका एक क्या बोलें उसको नलायक सेनपती बक्तियार खिलजी यह वही वेक्ति है जिसने पूरा का पूरा भारतिय कल्चर को चौपट करने का काम किया इसने नलंदा विश्व विद्याले पे आग लगा दी इसने बोध गया कि महाबोधी मंदिर को दबा दिया जितने भी मंदिर मिलते गए सब को मिट्यों से ढखाता चला गया जो भी विश्व विद्याले सिक्षा केंदर भारती साहित ते मिला उस पे आग लगाता चला गया तो बक्तियार खिलजी के द्वारा ही नलंदा विश्व विद्याले पर हानी पहुँचाई गई थी ये उसी का सेना पती था और बारा सो च्छाय में हां हां सब को लगा ता विक्रम सिल्या पर भी लगाता यां तक की जितने बिहार के मंदिर है सब को दबाने का काम इसी ने किया था 1266 A.D. में खोक्करों के दोरा मुहम्मध गोरी की हत्या कर दिय yea okay khosकर जञती के दोरा मुहम्मद गोरी के हते तक्सिला बहुत पुराना है तक्सिला कहां आ गए तक्सिला समकाली थोड़ों है लालन्दा के तक्सिला कहां पढ़ता है जगए पता है प्रदान मिलती नर्ट मुदी जी हमारे गलत बोल गए थे तक्सिला के बारे में भुल गए बिहार में उढ तक्सिलाप पयसावर में पाकिस्तान में नालंद Another का समकाली महुरु समराज के समय तब तक सिलाप चणड़क्या वही के स्कॉलर्ड के स्कॉलर थे चणड़क्या जीवक वहहां के स्कॉलर्ड को एफ तो यह आ नाइन वला छेत्र है, वितास्ता का युद्ध है, है ना सिकंदर जहां पर पोरस से लड़ा, वो मैदान, इसके अलावा आपका इंडस्वेली सिब्लाइजेशन की इतनी सारी साइटे हैं, बहुत हपा कि आदा भारत का इतियास तो ही से है, लहोर बहुत बड़ा केंद रहा, लहोर से बहुत सारे चीजे थी, ठीक है तो, लहोर बहुत सारे इंडियन फ्रिडम स्ट्रगल पर भी लहोर का बहुत बड़ा योगदान था, बहुत सारे कांग्रेस के अदिवेशन हुए, वहीं पर भगगस चिंग जी के द्वारा जो है, लहोर सडियंद रिज के आप जा लेजाए पाया था लेकिन परिशान बहुत किया गया था था। तो तो कहने का तात पर यह है कि तीन महत्वण जो है भारत में पहले अरबाय फिर तुर्कों में महमूद गजनवी और इसके बाद तुर्की तो कैसा कैसे हुआ कि जो बहुत सारे राजपूस आ सकते भारत में वो तुर्की आकमण के विरुद्ध हार गए, कैसे पराजित हो गए, फिर क्यों भारत में अगेन, मलब ऐसा लगता था जैसे हम हारने के लिए ही बैटे हो, कोई आए और हमें हरा के जाए, हमारी ये कंडीशन थी, तो सबसे बड़ी चीज फिर वही है कि भारत में आंतरिक त लड़ने का हग केवल छत्रियों को मिला था, बाकी लोग सब जो है, तो कही ने गए पर उसका भी एक बहुत बड़ा दूस परेडाम हमेशा जिलते चले आए, तो जो हमारी वर्ड़ी विवस्त था और जाती विवस्त था थी, इसका जटिल रूप भी जो है, हमारे समाज क कमजोर बना देता है, समाजिक दुरवलता हो जाती है, जिसके कांट से हमारी स्थाने सकती कमजोर हो जाती है, इसके अलावा राजपूतों में वन्सगर स्रिष्टता की भावना की कमी, मलब आप देखे, राजपूतों में जो वन्सगर स्रिष्टता थी, इसके कांट से आ इसलामिक सम्राज में देखने को नहीं मिलता है तो भारती सम्राज जो था नियतवादी नजरिये का था इसके बाद जो है समाज में विदेशी आकमड यातनाय पूर जनम के कर्मों को ये सारे ये सारी चीज़ों को मानने वाले लोग थे इस काट से भी जनसदार भी एक करते थे भारती सासक जातर हाथी और ठीक है पैदल सेना होती थी अच्छी थियारों का प्रियोग इनों ने किया राजपूतों के द्वारा जो भी जो सामंती सेना थी वो राजा के प्रती पूर्ण रूप से निष्ठावान नहीं होती थी बल्कि खुद को सासक बनाना चा कि भारत में मुस्लिम राजी के स्थापना हो गई भारत में एक नया धर्म और एक नया समराज्य भारत में सामंत वाद का हराश होने लगा जो सामंत वाद छोड़े-छोड़े सामंतों का विकास था वो खतम होने लग गए अब सक्ति जो है एक केंद्री ये सासक के पास आन बोरता चला गया। मुसलिम समाज में भेदभाव बहुत कम था। जितना भेदभाव। हिंदु समाज में था, राजपूर समाज में था। चरखा बहरत की अजादी के प्रतीक है, चरखा बहरत में तुरकों के साथ आया, इरान से भारत आया और कप्डे उत्पादन को बढ़ावा मिला, इरफान हभीब की बुख है, उसमें यह ज़ानकारी हमें मिलती है, मेडिवल इंडिया की, तो बारवी सिताबदी में चर्खा भी इनके साथ आया और बारत की अजादी के प्रतेक बन गया, बारत में कपड़े उत्पादन में बृद्धी हुई, इस्थापते काला में इंडो-इसलामिक पधती का जन्म हुआ, आर्टन कल्चर में एक नए तरीके का, इसके अलावा द बड़ी संख्या में धर्म परिवर्तन कराया गया हिंदूों को मुसल्मान बनाया गया, तो यह सारी चीज़े हम लोग तुर्की आकमण के प्रभाव के तौर पे देख सकते हैं, समझ में आ रहा है बात, ठीके, यह हमने जो है, मोटा-मोटी बातें अभी तट में समझ ली, तीन-चार चीज़े हमने यहां पर देखी, पहली चीज़ हमने चर्चा की, कि भारत जो है, इस समय जो विभाजित हुआ था, जो राजपूत थे, उनके बारे में जनकारी प्राप्ती की, और इसके बाद भारत में जो विदेशी आकमण हुए थे, उनके बारे में हमने जन 3 महत्यपूर्ण होते हैं तो कि चरम से बड़े इस तर पर शायशुन मुहमत गौर्य की मृत तो होती है तो मुहम्मद गौरी की मृत्त होने के बाद जो है उसके तीन प्रमुगदास थे पहला गौन था नसुरुदिन कुबाचा दूसरा ताजुदिन इल्दाउज और तीसरा गौन था कुदुदिन एबग जैसे ही वो खतम होता उसका कोई पुत्र नहीं था कोई संता नहीं था लेकिन समराज बहुत बड़ा था तो जो उसका छेत्र था ताजुदिन इल्दाउज के द्वारा जो गजनी वाला छेत्र था ठीक है लहोर वाला छेत्र जो है नसुरुदिन कुबाचा था और जो ये वाला छेत्र भारतिये छेत्र यहां पर मुहम्मद गौरी के किया हुआ था इसको मलिक की उपाधी दे रखी थी और जैसे ही मुहम्मद गौरी की मृत्तु होती है तो कुदुती नेवत क्या होता है सासन सत्ता पे बैठ जाता है अब दिल्ली सल्तनत पे बहुत सारे वंस आते हैं पहले एक बार थोड़ा सा वंसो के बारे में क्रम से जान होता है पहला है गुलाम गुलाम बंस कई सासा के इसमें भी ठीक है करम से देखेंगे गुलाम बंस मतलब गुलाम ही शाशक बन रहा है इसमें समयावदी देखें बारासो चैस से लेकर के बारासो नब्बे तक यह आपका गुलाम बंस का टाइम है दूसरा टाइम पिरेड ह तो है आपका बहुत लंबा नहीं रहता बहुत सौट टाइम पिरेड है 1290 से लेकर के 1320 AD बहुत कम टाइम लगवक तीस वर्स तक ही खिल जी वन्स खिल जी इसके बाद आते हैं तुगलक तुगलक भी बहुत ज्यादा टाइम पिरेड नहीं रहते हैं तेरा सो बीस से लेकर के तेरा सो अंठान बेड़ी ठीक है तुगलक वाइस महमाद बिन तूगलक किसी से था तुगलक k एक अपना प्रतिनिधी बैठा दिया जाता है साय द व conf की टाइम पिरेड में सबसे चोटा टाइम पिरेड तो अब यहां पर कुछ समय तक तो एक आरा जक्ता रहती है आरा जक्ता के बाद जो है देखा जाए तो 1414 में 1449 तक यहां पर साइद वंस का शाषण रहता है देली संत्रत में सायद वंस का शाषक ठीक है खिज चर्खा के द्वारा इसके स्थापणा के जाते हैं सायद वंस एक छोटा सा वंस आता है और इसके बाद जो है अपका 1459 से लेकर 1526 तक लोधी वंस रहता है ना से यह प्रमक वंस थे सबसे पहले गुलाम बन्स मुम्लूक वन्स एदास वन्स कोई भी नाम मैं आता है तो गुलाम बन्स ही बोलेंगे इसके बाद खिलजी वन्स तुगलक वन्स सयद वन्स और लोधी वन्स फिर 1526 में पानीपत होता है ठीक है पानीपत के बाद जो है आपका एक तो इस वन्स का जो सबसे पहले बेक फंस हमें देखना चाहिए निगरण की तरफ चलेंगे सबसे पहला वन्स कि यह का एक विस्तार्षेत्र आप देख रहे हैं पूरा का पूरा दिल्ली वाला च्थे ठीड इस पहले राददानी लाहूर थी यह है आपका मुख्यचेत्र लाहूर के गुलामी से गुलामी बंधन से मुक्त इसको ममलूग बोलते हैं गुलामी बंधन से मुक्त तो यहां पर सासक देखेंगे तो गुलामी बंधन से मुक्त होकर के राजा बन जाते हैं इसलिए ममलूग का जाता है तो इस वंस के सासक को ममलूग का जाता है और तीन सासक के वल द था कुद्बु दिनेबक का दास और फिर बल्बन भी दास था तीन साशक दास थे बाकि फिर आपके जो है आपके साशक जो होते हैं वो सारे वन्सानुगत हो जाते हैं ठीक है तो दिल्ली सल्तनत की स्थापना करने का काम कुद्बु दिनेबक को जाता लेकिन कुद्बु दि मन्स को भी तीन भागों में बाटते हैं सबसे पहले कुटबी राजवन्स हम लोग इसको कुटबी राजवन्स इसको भी तीन भागों में बाटते हैं ठीक है तो कुद्वुद्दी नेवक और अरामसा है दो लोग जो है कुद्वु राजवन्स आते हैं फिर बनता है समसी दूसरे नंबर पर समसी राजवन्स यह मलब स्लैप के अंदर है समसी राजवन्स समसी राजवंस तो समसी राजवंस में प्रमुक्ष साशक होते हैं कौन-कौन होते हैं इलतुतमिस रुकुनुत दीन फिरोज भारत की पहली सुल्ताना रजिय सुल्तान बहराम शाह और नसुरुद्दीन महमूद इतने लोग जो है समसी में आते हैं इसके बाद बलबनी जाता है गयाशुद्दीन बलबन मौनुत दीन कैकुबाद और क्यूमर्स इसके बाद फिर खल जीवंस आ जाता है ठीक है तो यह जो है तीन भागों में इसे विवाजित किया जाता है कुद्बू राजवंस में दोलो कुद्बू दीन एबक आराम शाह समसी राजवंस इल इबक यह वही विक्ति है तो शुरुआत में एक तरीके से एबक तुर्क जन जाती का था और इसके बारे में इसको खरीदा किसने था इसको जो है सबसे पहले काजी फकरुद्दीन अजूद आजीज खूफी ने सरप्रतम एबक को खरीदा था यह खरीदने के बाद इसको इसको और इसको एक परता सब्से से बोल जाता है और बाद में फिर इसको महमत गोरी के दो खरीद लीया जाता है और मुहम्मद गोरी इसे अमीर-े-ाखूर का पत पत देने के बाद एबक का सबसे भरोसे मंद जो है दासों में से एक दास होता है और फिर इसके बाद जो है इसके बारत का विजित छेता गोरी के दवारा इसको दे दिया जाता है एबक को ठीक है? का काम का वघक का सारा काम का कप्से कब से नहीं से लेकर के बारे सो जए रहता है और बारती है सलतिनत में मलिक यह सिलह सापार के पर रहता है शुरुवाति दौरान पर क्योंकि इस पेस्ट नहीं रहता कि कॉन कहा का सासक बनेगा तो इसको चुकि गौरी मलिक बना के गया था भारत का तो सिलह सापार के पत पे रहता है मलिक के पत पे रहता है इसके बाद अपने आपको बारह सो आठ से बारह सो दस की अवदी में ये अपने आपको राजा गोसित कर देता है ठीक है और ये यहां का अपचारिक सासक बन जा तो इसने प्रमार्पत नहीं लिया था यह प्रमार्पत लेने काम इलतुत्मिस करेगा ठीक है तो अफचारिक तौर पे बारासुच्छ में लाहूर में अपना यह राज्यविशेख करवाता है जैसे ही गौरी की खतम हो जाती है और अफचारिक मानता इसको जो गौरी का भती 25 जून 1206 को लेकिन इसको अभी किसी ने पुष्टी नहीं की यह सासक है 1208 में गौरी का भतीजा गयासुद्दीन महमूद के द्वारा इसको अपचारिक पुष्टी कर दी जाती है कि यह भारतिये छेत्र का शाशक है ठीक है इसके बाद जो है तुर्की समराज की स्थापन पड़ती है तो 1206 में ही इसने अपना राज्यविशेक करवा लिया था इसके बार लेकिन आम तोर पर देगा जाते हैं मलिक के पद पर ही तब भी माना जाता है ठीक है यह बहुत दानसील विक्ति था दिली सल्तनत में बहुत दानसील विक्ति होने के कानट से इसको लाख ब कोश्चन तो यह भी आपको ध्यान रखना है इसके दर्बार में हसन निजामी और फर्रुक मद्दीर एबक के दर्बार में कुछ महत्रपुर विद्वान रहते थे एबक ने ही कुतुम मिनार का निर्मार प्रारम किया था दिली की जो कुतुम मिनार है आप लोगों मेंसे और यह कुतुम मिनार का निर्मार इसने परारम करवाया था और इसने ही कुपवतु इसलाम मस्μέत का निर्मार करवाया go अजमेर में अढ़ाई दिन का जोपड़ा यह संस्कृत महाविद्याले अब बन चुका है वैसे ये एक एबक के द्वारा ही बनवाए गया था तो यह भी पूछा जातक फुतुम मिनार कुबबत इसलाम मस्जित अढ़ाई दिन का जोपड़ा यह सारी चीजे और इसका एक न कोई प्रमार नहीं है पहली मस्जित नहीं इंडो-इसलामिक पद्धती के तहट बना हुआ है इंडो-इसलामिक मस्जित है तो इससे साथ जब अर्बी आकमन होता तो सिंद्वाले सेथ में बहुत सारी बनती है ठीक है चले कुटुम मिनार के बारे में कुछ जानकारी एबक ने पहली मंजिल बनवाई थी इलतुमिस ने इसकी तीन मंजिलों का निर्मार करवाया तो टोडल कितनी हो गई चार मंजिले लेकिन 1379 में बिजली गिर गई इसमें इसके उपर ठीक है और बिजली गिरने के बाद से उपर की मंजिल क्या हो गई चतिग्रिस्थ हो इसकी मरमत कराई गई और एक मंजिल और बनवा दी गई तो टोडल कितनी हो गई पाच पहली मंजिल को अगे की तीन मंजिल इलतुमिस टोटल चार मंजिल तक इन्होंने काम कराया फिर पांच भी मंजिल का काम कराई फिर उसा तुगलक के दौरा ठीक है पंद्रह सु पर चतिग्रस्त हो गई तो उस समय सिकंदल लोधी था यहां पर सिकंदल लोधी के द्वारा इसकी मरमत करा दी गई क्लियर है तो कितने सासक हो गए कुट्बुद्दी नेवग कि फिरोसा तुगलक और सिकंदल लोधी त्यान रखिएगा कुट्बु मिनार का नाम जो रख कि उनके नाम पर रखा गया इसका नाम ठीक है इसके बाद कुट्बुद्दी नेवग पोलो खेल रहा था चौगान खेल रहा था और खेलते समय घोड़े से गिरकर इसकी मरत्व हो गई तो इसका एक मगबरा बनाए गया कहा बनाए गया लाहॉर में एक का मगबरा लाहॉर में इस्तित है ठीक है और एबक ने जो राजदानी थी लाहॉर को बना रखी थी लेकिन जो मुख्याले बनाया था वो दिल्ली को बनाया था ठीक है दिल्ली में जो इंद प्रस्तवाला चेत्र है यही जो है राजदानी हुआ करते थी ठीक है तो एबक का कोई बेटा नहीं उसमें इल्तुतमिस उसके द्वारा आराम सहा को पराजित कर दिया गया और आराम सहा को खतम करके सत्ता अपने हाथ में ले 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 गई और समसी राजवन्स के स्थापना की गई तो कुत्वी खतम समसी चालू एक क्लियर तो इल्तुतमिस इल्बरी जाती का था इल्बिरी जन था ठीक है और बदायू का गवर्नर था उस समय प्रशाशक था इसको भी एबक ने खरीदा था दास के तोर पे ही और इल्टुत मिश्कों अमीर रुप्य तो यह क्रता को दिहान ने एक तरीके से राजस्व भ्यूस्था से जुड़ा हुआ था यह क्या करता भूमी के टुकड़े को क्या करता था और असानिक अधिकारियों को वेतान के लिए बहुत सारे सायनिक और असायनिक अधिकारियों को उनकी सेवाओं के लिए बेतन के तौर पर क्या प्रदान करता था ये जमीन प्रदान करता था भूमी प्रदान करता था इसी को एक्ता ब्योस्ता कहता है ठीक है और जब पद समाप्त हो जाता था तो क्या हो जाता था वो भूमी ले ली तो एक्ता बेवस्ता समझ गए कुछ नहीं है जो बहुत सारे इसके दर्बार में या इसके राज्य में सायनिक और असायनिक अधिकारी होते थे उनकी सेवाओं के बतले बेतन के तोर पर उनको भूमी देती जाती थी भूमी से प्राप्त जो राजस्व होता था वो इक्तेद ईसको एक्तेदार डारी तो घूमी प्राप्त करता जो इक्तेदार धाउझा बूंध उसका बाद प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा समाप्त होती तो भूमे उसके ले लिए जाते तो ऐसे इसने बहुत सारे लगते हैं एक्तिदार और मजबूत हो करके बहुत जादा डिस्टर्बेंस करते हैं ठीक है तो इल्तुत में सुल्तान की उपादी धारण करने वाला दिल्ली का पहला साशक था और इसने जो है खलीफा उस समय खलीफा था अलमुंत सिर्विल्ला उससे जो है इसने क्या किया स्वारिशों था शॉर्टिफिकट प्रफ्त किया था इसलिए कि वह साशक है सुल्तान शाशक है तो पहला तुर्क-शाशक था इसने पहली बार सुद्ध-अर्वी सिक्के चलवाए थे और इसी के समय दो सिक्के बड़े फेमस है पहला है चांदी का टंका और तांबे का जीतल ठीक है दो मुद्रा है इसने चालू कि चांदी का टंका और तांबे का जीतल चांदी का जो सिक्का होता था हो 175 ग्रेन का होता था प्रचलित टंकों पर टकसाल का नाम लिखने की परंपरा भारत वर्स में प्रचलित करने का स्रेवी इसको ही दिया जाता है तो जो आप देखते हैं कि जो टंके होते थे जो सिक्के होते तो इसमें किस टकसाल में बने हैं उसको भी लिखने का काम भी इसने चालू किया था इसने राध्दानी परिवर्तित की दिल्ली को अपनी वास्तविक राध्दानी बना ली ठीक है और इसने जो है खलीफा से खिल कियलत पत्र प्राप्त किया जिससे इसको बैद सुल्टान के तौर पे जाना गया 18 फरवरी 1239 चो जो एक पत्र इसको मिलता है और यह माना जाता है कि भारत का भी यह वास्तविक के तो मुस्लिम प्रभुसत्ता का स्री गड़ेस करने का वास्तविक तोर पे काम इसी विक्ति को जाता है और देखो इसी के टाइम पर जो है एक युद्ध होता है जिसको तराइन का तीसरा युद्ध कहते हैं आप लोग साथ इसका कभी चर्चा कहीं न पाएं विवरन कहीं न पाएं 1215 से 1216 में एक युद्ध होता है जिसको तराइन का तीसरा युद्ध कहते हैं जो कि इल्टुत्मिस और ताजुद्दीन अलदावज के मद्ध होता है इस विजह से दिल्ली का सुतंत्र अस्तित्यु निश्चित हो जाता है और गजनी से अंतिम रूप से यह छेत्र खताम हो जाता है तो इल्टुत्मिस जो है आपका तराइन का तीसरा युद्ध करता है और यल्दोज वाला च्शेत्र है वह भी यह पूरी तरीके से इसके पास आ जाता है ठीक है और इल्टुत्मिस से के टाइम प्रेट से ही गुमद-दिनिर्मार कारे प्रारंब होता है इसको इसलिए गुंबद-Nirmad का पिता भी कहा जाता है इसको इसके अलाव़ इसने एक ब्यवस्ता और प्रारंम की इसको बोलते है चहल thyroid का थी इसने जो है चालिस तुर्क सर्दार का समों बनाया ठीक है और यह इस्थापित किया चहाल गानी ब्युसथा यह सर्दार को स्ल्टान को सुल्टान को काम करें Kenyur बादा पहुंचाते नहीं प्कावर्फुल हैं। की गई इसके द्वारा ही उजयान का जो महाकाल का महाकालेश्वर मंदिर तुलवाया गया था इसने महाकालेश्वर मंदिर को तुलवाया इलतुतमिस इसने अपने महल के सामने संगमर्मर की दो सेरों की मूर्थियां इस्थापित कि उनके गले में गंटी लटकवाई गई और इन गंटियों को बजा कर कोई विव्यक्ति न्याय मांग सकता था देखो न्याय की जंजीर वो जहां गीर वाला कॉंसेप्ट अलग है लेकिन इसने भी जो है न्याय की घंटिया बन हुआई थी ठीक है तो यह भी एक न्याय प्रियस आ सकता इसी के दोरान जो है भारत में लगातार क्या हुआ मंगोल आक्रमट प्रारम हो जाता है कहते हैं कि इसी समय जिलालुद्दीन मांग मर्वी मांग बरनी का पीछा करते हुए मंगोल नेता चंगेज खां भारत की सीमाओं पर आके खड़ा हो गया ठीक है और कहते हैं कि मांग मर्नी के द्वारा इस दवरान जो है अपने एक राजदूद भेजा जाता है किसके दरबार पर चंगेज खां के दरबार पर ऑफ करेगा इलतुतमिस के दरबार पर अपने आपको चंगेजों से बचाने के लिए तो इलतुतमिस उसका कोई जवाब नहीं देता है और अपने आपको बचाने का प्रयास करता है ठीक है तो उत्तर पश्मी सीमा वाला छेत्र था यहां पर जो जलालुद दीन मांग बरनी था उसका पीछा करते हो मंगोल नेता चंगेज खां माता है और इस पर अपने आपको बचाने के लिए क्योंकि उस समय मंगोल जो थे नया नया समराज्य था यदि मंगोलों से उलसता तो साइथ खतम हो जाता ठीक है तो इलतुतमिस ने फिर इसके बाद विजय भियान चालू कि यह 1226 में रण थंबावर पे विजय प्राप्त करने के लिए उसके दर्बार में आता था तो उसको लाल रंग का वस्तर पहनाया जाता था इससे भी जुड़ा हुआ है एक बार प्रश्न पूछा गया है ध्यान रखियेगा ठीक है और इसने आट इन कल्चर पे बहुत सारा योगदान दिया इसी की समय पे सांस्कृतिक त करन वाया बदायू में इसने हौज समसी और समसी इदगाह कर निर्मार करवाया और इसी के दरबार पर कई बिद्वान भी रहते थे मिनहाज उस सिराज इसके दरबार पर रहता था मलिक ताजुद्दीन भी इसके दरबार पर रहता था ठीक है तो बहुत सारे बिद्वानो इसको दफनाया जाता है इसको और यह अपना उत्रादिकारी वैसे चाहता है कि इसकी पुत्री रजिया जो है उत्रादिकारी भड़े लेकिन आपको पता है कि रजिया एक इस्त्री थी और तत्कालिन समाज में रजिया को जो है सासक कर दर्जा देना यह बड़ा कठिन काम थ इसी कारण से इल्तुत मिस्की मृत्यू के बाद जो उसका बेटा है जो कि आयोग रहता है रुकनत दीन फिरोज गदी पर बैठाया गया ठीक है बैठाने का काम मुकतार पर कौन कर रहा था जो ये चहल गानी थी ये बाड़ी महत्यपूर्ण बन चुकी थी और इनके द्वार संसाथ्ता पर आजाती है वो लाल कप्ड़े पहन कर दिल्ली की जनता से न्याय मांगा उस बिगए जैसे पूरी प्रथा थी न उससे डिली की जनता से न्याय मंगा कि देखिये मेरे पीटा चाहते थे कि मुझे जो है उत्रादिकारी बनाया जाए और जनता ने रजिया का स के मातापंट चिज नहीं है यह ल में डिली और तो रजिय अ मातापंट चीज नहीं है बे Widya को भी ऑधरेब का झाली सासक बने यह मताती है और यहwaa कि यह साथ हिए तो बाज़ हो एक है क्या पहुत किया गया गए मैरे सासक बनाया जाता है और जैसी सासक बनती तोर पर नहीं स्विकार कर सकते थे जिसमें से निजामुल मुल्क जुनाईदी, मलिक अलाओ tu殿, मलिक सह्वद दिन कूचि, मलिक अलाओ tu hiding कभी खान हैयाज, मलिक जाओ दिन ये सारे लोग ऐसे थे, जो कि विध्रोग करना परारम कर देते अब रजीया जब सासन सत्त्ता पर आती है तो पर्दा-पर्था त्याग देती है ठेके पुरसो के समान कोट पहंती है, कुबा पहंती है टोपी पहन कर जन्ता के सामने आने लग जाती है राजदर्बार में जाने लग जाती है लेकिन जो इक्तादार थे बहुता है जो इक्ताप्रथा उसके पिताने चालू की थी और जो चहल गानी उसके पिताने चालू की थी इन अमीर तुरकों के कांट से उसे सासन करने में दिक्कतानी चालू हो जाती है ठीक है तो तुर्क अमीर जो है इनकी सक्ती लगातार बढ़ रही थी और इसकी यह नहीं चाहते थी कि महिला राजदर्बार में बैटे एक इस्तरी होना उसके लिए सबसे बड़े दुर्भागी की बात थी ततकालिन समाज में और इसके बाद जो है कहते हैं कि रजिया को एक परसंद था याकूत ये अभी शिनियाई हपसी था और रजिया ने इसे अमीर आखूर के पत्पे बनाया था और चलीसा जो है इससे जो चहलगानी थी इससे नाखुस थी क्योंकि कहते हैं कि इसके साथ रजिया के प्रेम सम्बंदे थे याकूत के साथ ठीक है तो ऐसा माना जाता है कि तत्कालिन समय में ये भी गलत था और इसको लेकर के भी कहते हैं कि कहीं ना कहीं पर रजिया को इसका विद्रोह का सामना करना पड़ा और अंतोगत्ता रजिया को गद्दी से बैठा दिया गया तो रजिया के बाद जो है बहराम साह जो है गद्दी पर आता है तर्की अमीरों के दोरा पद बनाई जाता है जिसका नाम रहता है नाय ब मुमतलक बनाजाता है यह यह बनाता है कौन का है चैल गाणी की दोर एक पौस्ट बनाई जाती है और यह साषा खैदी उम्र में छोटा है तो यह प्त दौरा उसका सनकचड़ किया जाएगा नायब मुक्तलब के द्वारा ठीक है तो चुकि वहरामसा एक बच्चा ही था बच्चा होने के काण से इस पद के द्वारा उस पे नियंत्रन रखा जाता है और कहीं न कहीं पर जो है इस तरीके से जो वास्तिविक सकती है वो सुल्तान के पास तो होती ही थी वजीर के पास भी सक्ति होती थी और नायब यह जो नया पद बनाय गया था यह भी सक्ति साली हो गया था और पहला जो नायब मुक्तलब का पद पर आया था उसका नाम था इतिगीन इतिगीन, मलिक एक्तियारुदीन इतिगीन पहला इस पद committed आने वाला नायप था और इसी के सासनकाल पे, बहरामança के सासनकाल पे 1241 में भारत में मंगोल आक्मड होता है। फिर से मंगोल आक्मड होता है और इसी के दोरान जो है लगातार जो है के बाद जो है एक मली को ता है मलीक जूत दीन किशीलू खां इसने जो इटत मिस के जितने भी महल थे उस पर कबजह कर लेता है और स्वयम को सुल्तान घोसित कर लेता है और अपने आपको सासक बनाने का प्रयास करता है लेकिन जो है जो उस समय हवीरु चहल गानी थी उसके द्वारा अलाउद्दीन मैशूद साह को सासक चुना जाता है तो अब खुदी सोची जब सासक खतम होता है और तत्कालीन समाज में सब महत्वा कांग्छी थे तो निश्चित तोर पर कही न कई पर अराजगता के स्थिति आएगी और फिर एक नायब बन जाता है और इस तरीके से जो है लगातार ये चलता रहता है और अंत्वा गत्वा गयासुद्दिन बल्बन का शासन प्रारम होता है क्योंकि ये चहल गानी का सदस्य बनता है और चहल गानी में ये चुकि चहल गानी का सदस्य से रहता है तो इसको पता होता है कि चहल गानी में उलूख खां के उपादी धारन करता है और ये नसुरुद्दिन महमूद को सुल्तान के पत पर बैठाने के लिए सडियंत रसता है चलीसा के महत्पूर्ण जो जितने भी अधिकारी थे चलीसा के जाज़तर अमीर थे उनको अपने पक्ष में कर लेता है और एक चोटे से बच्चे को जो है सासक बना देता है नसुरुद्दिन महमूद को ठीक है तो नसुरुद्दिन महमूद जो है एक नाम मातर का सुल्तान था सारी सक्थी जो है बल्बन के हाथ में थी क्योंकि चलीसा का चलीसा के सिम्रत्तु हो जाती है और इसका कोई पुत्र नहीं होता है और अंतो गत्वा जो है समसी राजवन्स खतम हो जाता है और बल्बनी राजवन्स का जन्म होता है गया सुद्धिन बल्बन सासर बनता है ठीक है तो बल्बनी राजवन्स बल्बन जो है जब सासन सत्ता में आता है तो ये पहले जो है राजत्तु का स्थापना करता है राजत्तु की स्थापना करने का मतलब अब राजा का मात चुकी बहुत कमजोर हो चुका था चलीसा प्रमुक हो चुके थे अमीर प्रमुक हो चुके थे जो नायब का पद है वो बहुत प्रमुक हो चुका था सुल्तान का पद दब गया था तो ऐसे में राजत्य के स्थापना करता है ठीक है रक्त और लाह की नीती का धारण करता है ठीक है तो ये जो है फिर से सुल्तान के पद की प्रतिष्ठा को बढ़ाने के लिए कारे करता है तो बल्बनी राजवांस की स्थापना गया सुद्दिन बल्बन न तो अलावudIN महिशूद् सहा के विरूद्ध सडीयंत्र यही रस्ता है। उसे ख़तम करने का काम यही करना है। और नसुरुद दिन महामूद। के समय नायप के पद पर था। और वास्तिविक सत्छा का प्रयोग बल्बर ही करता ठीक है और इसने जो है चहल सबसे पहला काम किया जैसे सत्ता पर आते ही पहले इसने चहल गानी को समाप्त कर दिया इसके बाद इसने लक्त और लाह और रक्त की नीती से अपने विरोधियों को रोका क्या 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 किया लाह और रक्त की नीती के अंतरगत इसने क्या क्या क्य जहलगानी को समाप्त कर दिया सुल्तान की घटती हुई जो पद और प्रतिष्ठा है उसको मजबूत बनाने का प्रयास किया अमीरों की बढ़ती हुई सक्ति को समाप्त कर दिया इक्तादारी विवस्था जो इक्ता सबको भूमी बाटने की प्रता है इसको भी समाप्त करने क का प्रयास किया मंगोल और राजपूच सासकों के विरुद्ध जो खत्रा लगातार बना रहता था उसको समभ्द करने के लिए प्रयास किया और सत्ता का केंद्र सुल्टान को बना दिया ठीक है तो अब राजत्यों के सिध्धान के अंतरगा जो सकती प्रतिष्ठा और नया है यह तीनों चीजे हैं इसने बोला कि जो शासक है राजा है वह इसवर का प्रतनिदी है जनता के बीच सासक को इसवर ने वेजा है सबसे पहले जनता के सामने यह प्रशन उसने इस्थविद किया उसने क्या कहा कि जो कुछ भी राजा करेगा वो ईसवार करेगा यानि कि राजा जो है बल्बन ने अपने आपको इसवार का पृतनिधी घोसित कर दिया और उसने ईसवार सासक और जंता के भीच में त्रिपक्ष्ये संबnt में बनाने का प्रयास किया जनहित को शासन का बेवहारी का आदर्स बनाने का प्रयास किया बल्बन ने फारस के इसलामी राज़त्यों के सिध्धानतों और परंपराओं के अधार पे अपने राज़ी को संगजित करने का प्रयास किया ठीक है तो बड़े इस तर पर एक काम कि ठीक है, और उसने नियामते खुदाई अपने आपको ईश्वर का पृतणिधी माना, सिजदा की परम्परा प्रारंर भिक्या कि उसने, कि घुतनों के बल बैठ करके सुल्तान का सिजदा करना पड़ता था, सर जुकाना पड़ता था पैबोस की प्रथाचालू की पेट के बल बैट करके सुल्तान के सामने सिर जुकाना पड़ता था सिजदा और पैबोस ये दो परंपराएं प्रारम की किसने बल बनने अपने साथ अंग रक्षक रखता था बिल्कुल मजबूत मसंडे जो होते थे बड़े-बड़े हाथ ने खुली तलवार लेकर चलते थे वो ठीक है अपने पूरे समराज जो को विल्कुल ऐसा बना दिया था कि कोई या एक भाय लगे उसको राजा का भैव ठीक है राज दर्बार को इस तरीके से अतंकित करके बनाया उसने तो ये बहुत सारी चीजे थी जो बल्बन ने इस्थापित की और राजा के महत्तो को फिर से बढ़ाने का प्रहास किया तो सिजदा और पैवोस ये दो प्रताएं चलाएं चहलगानी समाप्ति की उसने और इस तरीके से देखा जाए तो कहीं न कहीं पे बल्बन ने राजा के महत्तो को सर्वो परी किया ठीक है बल्बन भी इल्टूतमिस का क्या था दास था इल्टूतमिस ने इसको खरीदा था लेकिन दीरे दीरे अपनी योगता के अधार पे चहलगानी का सदस से बना फिर नायब बना नायब के बाद फिर सुल्टान बन गया ठीक है तो चालिसमा को समाप्त किया आंत्रिक प्रशासन पर विशेश बल दिया इसने राज़त्यु के सिद्धान्त को हो किया और एक इस्थाई बिवस्था इस्थापना की बात किया ठीक है बल्बन ने और क्या क्या काम किये बल्बन ने पार्सी नौवर्स की सुरुवात की इसने नौरोज को भारत में सुनना प्रारम किया एक नौरोज उस्थो था ये पार्सी नौवर्स के दिन नौरोज उस्सों को भारत में प्रारम किया इसने एक सैने विभाग बनाया जिसको दिवाने विराज़त कहते है ठीक है? माफ करिएगा वित्ट विभाग होता है दिवाने विराज़त दिवाने विराज़त से अलग करके एक साहने विभाग बनाया जिसका नाम था दिवाने आरेच एक नया साहने विभाग को ने दिवाने आरेच पहले क्या था फाइनेंस मिनिस्ट्री और जो आपकी डिफेंस मिनिस्ट्री एक साथी होती थी दिवाने विराजत मेंके द्वारा ही वित्त मंत्राले और साहने जैसे आमीर सिकार का पद ये बल्बन कई पदों में रहा है रजिया के समें आमीर सिकार के पद पे था फिर इसके बाद बहराम साम के समें आमीर अकूर के पद पे था अलाउद दिन मसूसा के समें आमीर हाजिप के पद पे था और नासित दून महमूत के समें जो है ये अमीर खुसरो इसी के दर्बार में था और आपको पता होगा अमीर खुसरो एक ऐसा विकती है जो साथ राजाओं के दर्बार पे रहा है ठीक है अमीर खुसरो और तो इसके बारे में आगे देखेंगे अमीर हसन भी इसके दर्बार पे था तो यह था आपका बल्बन इसी किसमें मंगोल, आकमड बहुत सारे होते हैं लेकिन नै आपने आपको बिस्तारवादी नीटी को त्याक करके जो इसका राज्य-सम्राज्य है उसको ही महत्तो देने का प्रियास बल्बन करता है बल्बन के बाद इसका पुत्र का पुत्र, क्या करते हैं उसको पौत्र, जो इसका पौत्र होता है कैखुसरो, उसको अपना उत्रादीकारी न्यूक्त करता है, लेकिन जैसे ही बल्बन की मृत्तु हो जाती है, तो तुर्क अमीर फिर से सक्री हो जाते हैं, जो चालिसमा में थे, वैसे चालिसमा तो कैकूबाद बनता है फिर कैकूबाद बनता है लेकिन कैकूबाद बनता है कैकूबाद की हत्या कर दी जाती है और उसका जो नवालिक पुत्र होता है क्यूमर्स बोलते हैं उसे क्यूमर्स को गदी पर बैठाय जाता है और जलालुद दीन खिलजी को उसका नायब बना दिया जाता है उसका संरच्छक बना दिया जाता है लेकिन तीन माह के बाद जो है छोटा सा बच्चा इसकी भी हत्या कर दी जाती है और जलालुद्दीन फिरोज खिल जी दुए दिल्ली सल्तनत के सरदार पर इस्थान पर बैट जाता है ठीक है समझ आए कि नहीं आया बल्बन के ब स्थम हो जाता है तो कैकुबाद को बैठा देते हैं कैकुबाद के बाकी हत्या कर दी जाती है हत्या करने के बाद उसका नाबालिक उत्रा क्यूमर्स को गद्दी पर बैठाया जाता है और क्यूमर्स के बाद जो है जलालुद्दीन फिरोज खिल जी उसकी भी हत्या कर देत ऑफिलजी वन्स की स्थापना करता है यह हो गया दिल्स लियु कहानी आपकी रहते हैं गुलाम वन्स की अब यह है खिलजी वन्स 1290 से लेकर के बहुत जाद समय नहीं था लेकिन इसका चुसाथ है वर्तमान में सबस्यादर प्रासंगिक है अलाउद दिन खिलजी इस इसने बहुत सरे ऐसे सुधार किये जो आगे चलके सेर सासूरी और अकबर के द्वारक किये गए इसने ही टैक्सेशन सिस्टम को डिबलब किया जो भारत का जो टैक्स सिस्टम बरतमान में आप लोग बात करते हैं जीस्टी की इसी के टाइम पिरेट से टैक्स सिस्टम डिबल जो मेहमूद गजनेवी और मुहम्मद गोरी के समय ही भारत आये थे ठीक है तो दिली के सुल्तानों के समय सेना में रहे बहुत सरे प्रसासनिक पदों पर रहे ये और जब इनको मौका मिला सल्तनत की अविवस्था का समय देखा तो ये सल्तनत के सौमी बन बैठे और खिलजी का जो कूला गड़ी में महल है वहां पर इसने अपना जो रजविशेक कराया एक ब्रद्ध सासक था और अपने दुस्मनों के खिलाब इसने बहुत दुरबल नीती अपनाई और आपको पता होगा कि बाद में जो है इसी का बतीजा होता है अलाउद दिन खिल जी है ना और उसी भतीजे के द्वारा जो है इसको मार दिया जाता है जलालुद दिन की हत्या की जाती है 1296 में आपको पता होगा देवगिरी एक जगह है दच्छन भारत में देवगिरी दौलताबाद बाद में राधदानी परिवर्तिन करता है ना आपका मुहम्मद बिन तुगलग त मां का सासक रामचंद देव रहता है जब अभियान करता है तो वहां से अकूट संपती लेकर के उत्तर भारत आता है उत्तर भारत आता है तो जलालुद दिन फिरोज खिल जी को पता चलता है कि मेरा बतीजा बहुत सारा ठीक है लूट पाट करके आया है और अभी तक मुझ खिल जी क्या करता है एक संदेश भेशता है कि मैं बहुत डरा हुआ हूँ मुझे बढ़ा भै लग रहा है मचायता हूँ कि चाचा एक बार आप मिले और मिलके मुझे गले से लगा ले इसके बाद मेरा डर खतम हो जाएगा और पूरा से जितना भी सोना चांदी से वाप ल सूरा घुब के उसकी हत्या कर देता है और वहीं से सासर बन वैटता है ठीक है तो यह पूरी कहानी थी तो बारा सो च्छानवे में उसके बतीजे अलाओ दिन खिल जी के दौरा उसकी हत्या कर दी जाती है और सुल्तान बन जाता है यह अलाओ दिन खिल जी के पिता का नाम वो नाम था सहाबुत दीन खिलजी जो कि जलालुत दीन खिलजी का भाई था और जलालुत दीन खिलजी ने अपने पुत्री का विवाह जो है वो अलाउद दीन खिलजी से किया था यानि कि जलालुत दीन खिलजी का एक तरीके से दमान भी था यह ठीक है बतीजा भी था दमा प्रफट किया जाता है और फाइनली जब उसको वापस करने की बात आती है तो ये क्या करता है अपने चाचा की हत्या करके सास्नस्ता पर बैठ जाता है ठीक है तो तीन लोग थे जिन्होंने सडियंत रचा था जिलाउद दिन खिलजी को मारने के लिए पहला था अलाउद दि अलाउद दिन खिलजी था अलाउद दिन खिलजी था अलाउद दिन खिलजी ने अपने आपको कड़ा का सल्तान गोषिट किया और रاجवी शेक दिली के में बल्बन का लाल महल है लाल महल में अपना रजजी वी शेक करवाया और इसके समय पे बहुत सारे विद्रो हुए जिन विद्रों को ये लगातर दबाने में प्रयास किया सबसे पहला विद्रो गुजरात व壹जे के दरा हुआ गुजरात बिजय के दौरान जब ये लूट कमाल ले करके वापस लौट रहा था तो नौ मुशलमानों द्वारा इसका बिद्रोख किया गया रड थंबार के सासक हमीर देव से जा मिला देखो एक नया कॉंसेप्ट यहां पर देखने को मिलता है नौ मुशलमान का नौ पाकू का जो पौट था अबदुल्ला तो अबदुल्ला के नित्वत्त में बहुत सारे मंगोल भारत आए और भारत आकर करके उन्होंने यहां पर आकमण किया आकमण करने के बाद यहां पर पराजित हो गए इस समय बल्बन का शाशन चल रहा था तो यहां पर जब वह पर पराजित होते हैं, तो पराजित होने के बाद बहुत सारे मंगोल दिल्ली में ही बस जाते हैं, बहुत सारे दिल्ली में बसने के बाद इसलाम धर्म को ग्राण कर लेते हैं, ठीक है, तो इनी को हम क्या बोलते हैं, इनी के नाम से यहां पर मुगलपुरा है, मंगोलपुरी मौनगों इन्हीं को हम बोते हैं नौ मुसलमान। है किसा है किसलमान नए नए मुसलमान का क мешलान के वियर सारे जो है विद्रोह होते हैं और इन विद्रोहों में कई सारे विद्रोह ये दमन भी करता है इसके द्वारा जो है इसने क्या किया जो विद्रोह लगातार हो रहे थे उस विद्रोहों के लिए इसने दमन लगातार में सबकी जमीने जब्त कर ली गुप्तिचर प्रणाली का एक संगठन किया, दिली में सराब बंद कर दी, पहला सासक है जिसने सराब बंदी की, अलाउद दिन खिल जी, दिली में सराब बंदी की, अमीरों के परस पर मेल मिला पर तेवहारों पर रोक लगा दी, जो अमीर जो आपस में मिलते जुलते थे, है ना इसको लगता था कि जोल पे भी बंद कर दी आपस में और तेवारों पर रोक लगा दी जो तेवारों पर एक दूसरे से मिलते थे उस पर भी रोक लगा दी फिर अपने इसने एक राज़तों का सिध्धानत इस्थापित किया जिसके तहट अमीर खुसरों ने अलाउत दिन की राज़तों के सिध् अलाउत दिन खिल जी ने सरियत के हिसाब से शासन नहीं चलाया ठीक है इसने अपने आपको जिल्ल लाही माना लेकिन इसने सरियत सिध्धानत को आधारित नहीं रखा इसने धर्म को राज़ती से अलग किया इसने खलीपा की सत्ता को मानता दी लेकिन प्रशाशन में उसके निरंकुस राजा के तौर पे इस्थापित करने का प्रयास किया सिकंदर एसानी की भी उपादी द्राण की अपने आपको भारत का सिकंदर कहने लगा वो भारत विजय अभिस्विजय का भी सपना ले करके चलता था उचायता था कि वो पूरे विश्व को जीते ऐसी भी उसकी सोंच थी तो अलाउत दिन ने बल्बन को जाती है उच्च वादिता के नीती को त्याक करके युगता के अधार पर पदों का विबरान करना प्रारम किया तो बल्बन के समय में क्या होता था बल्बन के समय में जो जाती के अधार पर पदों को दिया जाता था अलाउत दिन पहला सासक था जो युगता के अधार पर पदों को बातना प्रारम करता है ठीक है तो एक काम इसने और किया इसने लगतार बहुत सरे अभियान किये उत्तर भारत में इसने पहला भियान किया गुजरात अभियान गुजरात अभियान इसका पहला सहिन अभियान था कब किया 1298 में गुजरात के सासक के बिरुद्ध किया इस अभियान का नित्त तो इसके भाई उलूग खाने किया नुस है इसको एक हजार दिनार में खरीदता है मलिक काफूर को और इसी कारण से मलिक काफूर को हजार दिनारी भी कहा जाता है मलिक काफूर आप लोगοι enlight answers में चर्चा आता है वह तो बड़ा महात्यपूर पर्सन जो देखा जाये, उसके दम पे भर ये दच्छिन भारत का अभीयान भी कर पाता है, いसके बाद दूसरा अभीयान होता है, इसका रन्ठमभुर अभीयान, ठीक है तो रन्ठमभुर अभीयान जो है, तेरह सो एक केड़ी में करता है, रण धंभार अभियान 1301 एडि में करता है और इस दोरान ही जो जो है उलूक खा और नुसरत खा नेत्थ्यो करते हैं इस पूरे अभियान का इसके दोरान तो है यहां पर सासक होता है रण धंभार का हमीर देव उस पे आकमर करते है बिफल रहता है और नुसरत खा मारा जाता है इसके बाद अलाव दिन खलजी स्वयम जाता है और जाने के बाद जो है प्रधानमंतिर रणमल को अपने साथ मिला लेता है ठीक है राणा हम्बीर देव का साथ देते हैं और साथ देने के कारण से इनको भी समाप्त करने का काम जो है फिर जो है यहां पर अलाउतिन करता है ठीक है और हमीर देव की मृत्ति के बाद कहते हैं रड़ थमभार में राजपूत महिलाओं ने अपने आपको जवहर कर लिया और कहते हैं राजिस्थान में पहली बार यह जवहर के साक्ष मिलते हैं जवहर समझते हैं ना जवहर मतलब है सामोहिक तोर पे आग पर कूछ जाना अपने आपको समाप्त कर लेना तो जवहर प्रणाय प्रथा भी इस समय चलते थी ठीक है तो जवहर के दौरान क्या होता था एक बड़ा सा अगनी बनाया जाता था ठीक है पुरुष जितने थे सारे युद्ध में जाते थे और पुरुष जब युद्ध में जाते थे तो केसरिया वस्तधारन करते थे और केसरिया वस्तधारन करने के बाद जब राजा मारा जाता था तो रानी जो होती थी वो सभी इस्तरियों को अपने साथ लेती थी अपने स्वाविमान और अपने इज्जत की रख्षा के लिए उस अगनी कुण्ड में कूद करके जान दे देती थी तो ये जो पूरा जवहर प्रणाली है गौरो सतित्व का रख्षा करने को लेकर के उसके प्रतीक के तौर पर देखा जाता था मद्यकाल पर बड़े इस तर पे खासकर राज-कुताना-च्छित पर हमें देखने को मिलता है तो पहला अभियान इसका गुजरात अभियान था दूसरा रणतमबार अभियान था तीस रखोडे मिलता है त्याक टिश्छा था चिट्ताओडगर पर अभियान इसका जिफ्रत चिट्ताओडगर का अभियान जो है 1303 आडी पर इसके द्वारा किया जाता है और शीकमार ने तो तौलाल दिन खिलजी नहीं किया और जो है ठीक है तो चिताओडगर का किला सामरिक दोर पे बहुत महत्यपूर्ण था दच्छड भारत के जितने भी अभियान किये जाने थे उसके लिए भी महत्पूर्ड भूमिका निवाता था आपने इसकी कहानी पदमावत में सुनी है कि चिताओड का राजा रतन सिंग सिनके ना और रानी पदमावतीया पदमिनी के बारे में ऐसा कहते हैं कि पदमावत जो मले मुहमद जैसी के दिवर्ण लिखी गई हփ उसằngमैंगर मिलती है कि अलाउ और बैसमे उर्फंस ने चैने राजा रतन सिंग भी प्राप्ट करते हैं और रानी पद्मिनी ध्याटा जिए जाओभार कर लिया जाता है। इसको ले लेता है वहीं पर भेशता के स्थापना करता है। उसका पुत्र जो है खिज्राबाद के स्थापना करता है चित्ताउडगड के पास ही ठीक है इसके बाद कहते हैं कि इस अभयान के दौरान अमीर खुसरो अलाउद्दिन खिलजी के साथ ही था और लेकिन अमीर खुसरो ने पदमावती की घटना की कोई बात ही नहीं कि इसलि इसने जाओहर किया या क्या किया हमला तो हुआ था यह बात है ठीक है नेक्स्ट है मालवा मालवा पर अभियान इसका मालवा पर अभियान मालवा पर अभियान जो है इसका नित्वत्य किया था आइन अलमुल्क मुलतानी के द्वारा किया था मालवा का सासा किस समय महलक दे और कहते हैं दोनों के बद एक बड़ा युद्ध हुआ सातल देव की बीरगती को प्राप्त हुआ राजपूत इस्त्रियों ने जवहर कर लिया और अलाउद दीन ने इस दुर्ग का नाम खैराबाद रख दिया कमलुत दीन कुर्ग को किले का संरच्छक नियुक्ट कर दिया आशरिक से सिवाना वाले चेट पर भी इसका अमला होता है और इस तरीके से सिवाना भी है एक चैप्चर में हाएए नेक्स्ट है जालासवर पर भियान जालाउरी पर 이 समय सा कटना सब्सक्राइब कान्हर तो आलाउद दीन और इन हो जाते हैं और इसका भी नित्त तो जो है कमालुद्दीन को रुक के द्वारा की जाती है जलौर विजय भी अलाउद्दीन के हो जाती है इस तरीकी से देखिए बड़े पांच बड़े छेत्रों को उत्तर भारत में इसके द्वारा जीत लिया जाता है चाहे वो गुजरात क भारत में भी अभियान करता है उत्तर भारत में तो अभियान करता ही है दच्छन भारत भी जाता है अलाउद्दे दच्छन भारत में देवगिरी देवगिरी की रादधानी देवगिरी ही थी और यहां पे राम चंद्र देव था इस छेत पे हमला करता है राम चंद्र यहां पर सासक बल्लालत रतिय था, मदुरा का पांड चेत्र, यहां पर रादधानी मदुरा होती थी, यहां पर कुल सेखर राजक था, इन सब चेत्रों पर यह लगातार हमला करता है, और हमला करने के बाद जो है इन चेत्रों को भी अपनी अधिनता स्विकार कराने का प्रय हम था सिंगर देवी सगाड म mortgage थे अभ्यान में इसकी शेना तो जब अलाय होंदी ने देवगिरी में वृस्अमें आही नहीं थी और सेना नहीं होने के लो से कारण से एक प्रस्ताई मेशा कर लिए और कहते हैं कि जो उसका बेटा था उसने कहा कि मैं सेना लेकर आ रहा हूं अभी कोई प्रपोजल्स विकारने की जुड़त नहीं है ठीक है हम युद्ध को युद्ध करेंगे और जीतेंगे लेकिन जब वो कहते हैं सेना लेकर के आया उसका बेटा दच्छिन भारत से तो जैसी उसने अलाउदीन की सेना को देखा तो मैदान छोड़ के भाग गया ठीक है मैदान छोड़ कर भाग गया इसके बाद फिर उसके बेटे ने जो है संधी की और संधी करने के बाद अलाउदीन ने कठोर सरते ला दी उसके उपर और रामचंद देव और सिंगर देव को प्रत दो सासक कर देना बंद कर दिया इस कारण से अलावद्दि-धिल दिण करता है चैक्न करता है तो राम चंद्र देव भंध मातुसायो के अधीनता स्विकार भी नीज खाए एक लाख सोने के टंके बेट किये जाते हैं और दच्छिन भारत के लिए दच्छिन भारत में वो फिर राम चंद देव को राय सेट के उपादी भी प्रदान करता है और कई सारी उसको जागीरे भी देता है और अपना एक सायोगी बना लेता है ठीक है तो दो देवगिरी के अब्यान उससने किए तिलंगाना का अभियान हुआ वारणगल वाले चीतर में यहाँ पे उसका जो मलिक कापूर्य थे हैं अथा सासक दिआ है और कहते हैं कि अधिनता स्वीकार करने के लिए सोने की एक मूर्ती जिसके गले में सोने की जंजीर थी उसको जो है अलाउत दिन को भेजा और बोला कि मैं आपका अधिन हूँ और कहते हैं कि बारंगल का जो शाशक था प्रताप रुद्रदेयो उसके द्वारा यहां से हाथी घोड़े बहुत बड़ी संख्या में रत्न यहां तक कोहनूर हीरा जो है वो दिया गया मलिक काफूर को और फिर अलाउत दिन के पास जाता है यहां से कोहनूर पहुंच जाता तो मलिक काफूर ने किया और देवगरी के सासक रामचंद देव ने सहायता प्रदान की ठीक है और कहते हैं कि इस आकमण के समय जो बल्लाल त्रतिय था वो पांड राजी के ग्रह युद्ध में बीर पांड की सहायता करने के लिए दच्छणी और गया हुआ था और कहते है कि इस युद्ध में जब वो पराजित होता है तो पराजित होने के बाद वह भी टैक्स देने के लिए तयार हो जाता है प्रतिवर्स बड़े स्थर पर कर देने के लिए संधी करता है और बहुत अधिक मातरा में सोना चांदी हीरे जवरा जो भी हैं वह भी अलाउद्धिन देखें आप पन्ड को देता है इसके बाद पांड अभियान चीज दूर सुधूर था टो शुदूर वर्ती होने के काड़ से वहां के साथ को कियोल प्रपर कोई दिक्कत नहीं इसके बाद पांड अभियान जो दौर समुध्र जीतने के बाद मलिख कापूर आगे बढ़ता है पांड राज्यिति और इस अभियान में बलाल तरतिया ने मलिख कापूर की मदनि की यानि कि जो वारंगल कस अभगा उस ने मगल अरं और इस की इन दोनों में स्रंघासन को लेखर क्रिए युद्ध चल रहा था मलिक कापूर ने सुन्दर पांड का पक्ष लिया चुकि युद्ध चली रहा था तो उसने का कि इसमें हम भी घुश लेते हैं तो उसने सुन्दर पांड का पक्ष दिया और कहते हैं बीर पांड को हरा दिया गया इसके कारण से और हराने के बाद जो है जो ग्रह युद्ध हुआ उसमें बीर पांड जो है एक बार हराया गया लेकिन अगली बार जो है दुबारा फिर वो जो आता है आने के बार जो है बीर पांड फिर जीता है सुन्दर पांड से इस तरीके से लगातार जो है मलिक कापूर को मौका मिला पांड़े समराज को कमजोर करने का। उसने जो है बहुत सारे नगरों में लूट पाट की मंदिरों को तोड़ा भाउनौ को तोड़ा और बीर पांड़े से लेकिन वो जीत नहीं पाता अंतोतों गत्वा बीर पांड फिर लाश्ट में सासक बन जाता है। ठीक है और बलाल त पूसरा फिर तीसरा आक्मन फिर किया जाता है कहते हैं कि देव गिरी पर जब राम चंदर देव की मृत्व हो जाती है उसका पुत्र जो है सिंगर देव पुना बैठता है बैठने के बाद फिर से अपने आपको स्वतंत सासक दिखाने लग जाता है अलाउद दीन को टैक्स देव का दमान्द होता है हरपाल देव उसको गद्दी पर बैठाता है तो इस तरीके से पूरी तरीके से अलाउद दिन खिल जी के द्वारा दच्षिण भारत के सभी राज्यों के अधिनता सुईकार की जाती है और देव गिरी समेथ सभी चित्रों को कब्जा कर लिया जा करेंगे जब आपका यह आता है तुगलक वंस तुगलक वंस का शासक फिर पूरे छेत्रों को अपने अधिनता में ले लेता है ठीक है मुहम्मद बिन तुगलक के शाशंकाल का छेत्र है यह लेकिन फिर कालांतर में यहां पर विद्रो भी होने चालू हो जाते हैं इस इस देग e таким इभाने वजारत एक पत बनाया दिवाने वजारत दिवाने वजारत जो हे वजिर होता था और वित्त विभाग का प्रमुक होता था मैंने आपको पहले दिवाने वजारत क्या होता था फाइनेंस मिनिस्ट्री होती थी और ये वजीर का पद भी होता था ये वित्य विभाग भी समालता था और ये वजीर का पद होता था मुख काम क्या होता था राजसुक एकत्री कृत करना और जितने भी प्रांतिय सरकारे है प्रांतिये सरकारों को सुल्तान की पृत्तरदाई बना के रखना ये मुख काम इसका होता था दीवाने वजारत का क्या था ? सेणा Defens Minister सेले मंत्री होता था इसका काम होता था सेणा की भर्ती देना बेतन देना भते देना सेना का हुलिय den bisa सैनिकों की नामावली रखना यह सारा काम होता था इसका एक पद होता था दिवाने इंसा इसका कार्य होता था कि जो साही आदेश हैं साही पत्र हैं उनकी ड्राफ्टिंग करना उनका प्रारूप बनाना और इस्थानी अधिकारियों से पत्र बेवहार करना यह सारा काम होता था दिवाने इंसा का अगला पद है दिवाने रशातल दिवाने रशातल पडोसी राज्यों में भेजे जाने वाले पत्रों का प्रारूप तयार करना विदेशी राजदूतों से संपर्क स्थापित करना ये काम होता था दिवाने रशातल का अगला दिवाने शियासत दिवा लाउद दिन का नया मंत्राले होता था इसका काम होता था राजदानी के आर्थिक मामलों की देखभाल करना व्यापारी वगपन नियंत्रा रखना अन्य अधिकारियों की बात करें तो एक अधिकारी था मुहत्सिव मुहत्सिव जो होता था बजारों पर नियंत्रा रखता थ एक अधिकारी होता था वरीदे मुमालिक मुमालिक इसका काम होता था ये गुपचर विभाग का प्रमुक होता था था वरीदे मुमालिक ठीक है तो ये टोटल इसके प्रमुक अधिकारी होते थे इसके बारे में कुछ चीजे जाने तो पहली चीजे एक नया धर्म शुरू कर करने वाला था लेकिन बाद में फिर ये जब इसको समझाया जाता है कि भाई ये सब चीजे मत करिए इसका एक काजी होता है जिसका का नाम रहता है अलाव मुल्क उससे परमर्ज करता है उससे बताता है कि मैं एक नया धर्म शुरू करने वाला हूं तो उसने करता है ना भाई यासमिन उल्खिलाफद या नासिर अमीर उल्मुनाजीब गोसित करता है अपने खिलजी ने घोडों को दागने की प्रथा चालोगे गोडों को दगवाता है ताके उनका हुलिया सैनिकों का हुलिया रखने की प्रथा चालोगे सेना को नगद वेतन देने की प्रथा चालोग अलावदिन खिल जी ने सराब और भां दोनों पर रोक लगा दी जैसा कि मैंने आपको बताया पहला सासक है जिसने मदिरा बेन कर दिया यहां पर इसके अलावा भूमी को नापने की प्रथा चालू की यानि कि जो राजसु लिया जाएगा भूमी को पहले मापा जाएगा इस नए प्रकार के टैक्स लगा इसने इसने सभी आवश्यक वस्तों की कीमत निर्धारित कर दी इसको रासनिंग कहते हैं इसने रासनिंग किया रासनिंग का मतलब है सभी आवश्यक वस्तों की कीमत निर्धारित कर दी गई कि इसकी क्या कीमत होगी इसने चार अलगलग प्रक लाहाओ निन्हन वाले का बाजर बनाए इसके अनुसर जो है जो निर्मित वस्त में थी बाहर आने माली का बाजर होता था जो चीजें कोई आती थी बन करके आती थी कहीं से एक्सपोर्ट हो करके तो वह सराय अदल पे विखती थी घोड़ों के लिए अलग इसने एक बाजार बनाया इस तरीके से इसने अलग अलग बाजार बना दिये पस्मू के लिए अलग बाजार बनाया दासों के लिए अलग बाजार बनाया गल्ला बजबार बनाया इस तरीके से इनकाला समाफ्तक्रानी के सथापण जो बिकाल बिघक्ति कव पनाया व्यक्ति इसके शरीर कहसे प्रश्टान करि चाह Immediately भूमुंध को नाप भू कि आदार पे टेक्स लेना शुरू कियाक कर विवस्था को मचबूत बनाया ब्रेश्टा चार पर नियंतर्ण लगाया क्योंकि इसको एक बड़ी सेना चाहिए थी और बड़ी सेना के लिए बहुत जरूरी था कि कीमतों को निर्धारित कर दिया पहला सा सकता है जिसने कीमतों को यानि कि महेंगाई को चुकि महेंगाई प्रभाव न डाले तो चुकि मा अगला है अगला वंस है अपका तुगलक वंस है इतनी सारी चीज़े के जारों बाकि डिटेल में कराने के लिए तो फे बहुत ज्यादा हो जाता है वह सारी चीज़े मैंने वहां पर देखेगा तुगलक वंस है खिल्जी वंस के अंध कैसे हुआ पहले इसको समझ लेते है तो जब अलाउद दिन खिल्जी की म्रत्व हो जाती है उसके बाद मली काफूर की सहायता से अलाउद दिन का एक छोटा सा बच्चा रहता है जिसका नाम रहता है सहाबुद्दीन उमर वो दिल्ली की गद्दी पर बैठता है और मली काफूर को सुल्तान का संरच्छक बना ट्थ ? कहते हैं कि कहते हैं कि इसके बाद जो है α दो परसंते खिज्र खां और सादी खां इनकों leisure करके मली काफूर इनंहें अन्धा बना देता है और अलाउद दिन का तीसरा पूत्र होलता है मिबारक खां इसको भी ग्रिफ्दार कर लेता है और मूबारक खां से बिल Alrightyulsion स ग्रिफतार करके किसको बनाता है सहाबुदीन उमर को दिल्ली का सासक बनाता है और सुयम उसका संरचक बन जाता है लेकिन उसका जो तीसरा पूत्र है मुबारक खां वो क्या करता है सैनिकों से मिलता है मिलने के बाद मलिक कापूर की हत्या करवा देता है और हत्या करवा देन यह बेजने के बाद उसकी आखे निकले जाती है और स्वयम को दिल्ली सल्टनत का सासक बना लेता है मुबारक साह कौन था अलाउद दिन का तीसरा पुंद्रा ठीक है तो इसके बाद सासर कौन बनता है अलाउद दिन खिल जी के बाद मुबारक सा देखा जाए बीच में कुछ समय के लिए जो है जो है जो साहबुद दिन उमर रहता है लेकिन में जो है मुबारक सा बनता है यह द्यान रखना है इसके बाद अलाउद दीन के जितने अन्य पुत्र होते हैं उनको मारने की तैयारी करने लग जाता है तभी जो है गाजी मलिक नामक एक व्यक्ति जो की उत्तर पश्मी सीमा प्रांत में गवर्नर था इसी के साथ मुबारक साखिल जी के टाइम पिरट पे गाजी मलिक नामक व्यक्ति उत्तर पश्मी सीमा प्रांत इस तर पे गवर्नर था खें और गाजी मलिक कुछ अन्य अमीरों की सहायता से खुस्रोख का जो इस समय था उसको अलाउद दिन वह समझाने का प्रियास करता है कि मुबारक खा क्या करने वाला है अलाउद दिन के पुत्रों की हत्या करवाने वाला है तो ऐसे में गाजी मलिक क्या करता है गाजी मलिक जो है बीड़ा उठाता है कि मैं इसकी रक्षा करूंगा और ऐसे में वो विद्रोग कर देता है और विद्रोग करने के दौरान पहली लड़ाई लड़ी जाती है सिर्सा नामकिस्थान प पर सासग बनता है. टीक है? ठीक? आपसा नाम रहता है कि नहीं समझवा है? द्यान से समझता है, फिर से एक बर करम समझते हैं. सबसे पहले जलाऊथ दीन फिरोज खिल जी. हत्या किसनी की अलाऊथ दीन है. अलाउद दिन मरने के बाद उसका बेटा आता है जिसका नाम रहता है साबुद दिन उमर की हत्या किस ने करवाई मुबारक साखिल जी ने मुबारक साखिल जी की हत्या करवाई खुसरो खान है खुसरो खान की हत्या करवाता है गाजी मलिक तेक गाजी मलिक फिर गयासुदिन तुगलक के नाम से दिली सल्तनात पर बैठता है और एक नए सम्राज की स्थापना करता है जिसका क्या नाम रहता है तुगलक वंस की स्थापना हो जाती है दिली सल्तनात का एक नए सम्राज समयवदी क्या रहती है 1321 से लेकर के 1398 यह वदी का पूरा का पूरा समय है तो गया कि उस समय अलाउद्दिन खिल जी के समय भी लगातार साधी तारगी कादर खान इसे बहुत सारे मंगोल नेताओं के नेत्वत्यु में आक्रमन हो रहा था तो समय गाजी-मलिक भार बार जो है उसका नेत्वत्यु कर रहा था इस इस कारण से इसने जो है अपना नाम मलिक उलगाजी भी रख रही था बार बार मंगोलों को खतम करने के नाम से ते पहला सुल्तान था जो जो है इसने एक सबसे बड़ा काम जो इसके टाइम पिरट पर माना जा सकता है इसने कहा कि जो राजकी आए है राजकी आए को दो तरी इनकम बढ़ाने का एक तरीका है कि टैक्स ज्यादा कर सकता है कि एक तरीका है हुआ दूसरा तरीका हुआ कह सकता है कि अपने नाग след क के न बढ़ा दो जहादा नागरिक हो Speak anticipating तो जैदा टैक्स भी देnhे तो न भिखिति थे इसने बोला था कि राजकी आय को एदी बढ़ाना है तो भूराजस्व में बृद्धी करने की जरूरत नहीं है बलकि उत्पादन में बृद्धी कर देनी चाहिए और इस कारण से नहर निर्मार में प्रोसान दिया नहर निर्मार कराने वाला दिली सल्तनत का पहला सुद्धा घयासुदिन तुगलकई था है इसके अलावा इसने बड़े इस तर पर इंफरेस्स्टर पर काम किया IS-ने सड़कों की मरम्मत करवाई इसने पूलों का निर्मार करवाया इसके समय पर डाग ब्यौस्था बड़े इस तर पर डेवलब करवाई गई डाग ब्यौस्था को डेवलब कराने वाला सिर्ष्था देने वाला पहला सा सकता यह और जो है कि गयासुदिन तुगलक जो है इसके दोरान पर आपको पताऊगे सूफी संथे जिनका नाम था इसको डंडित करने के लिए गयासुदिन तुगलक जो है बंगाल जाते हैं और यहां पर सड़्यनत रचागा यहाँ इसका बेटा होता है जो न कर निग्या-पुक्छ में वही क्या है बहुत दूर अभी दूर द दिल्ली दूर अस्ते होता है क्या है यही नलायक आगे जल के बनता है मौंबद बिन तुगलक जूना खा करता क्या है अपने पीता जो है बंगाल से विजय होकर लोटते हैं तो कहते हैं पीता जी का भब्व स्वागत करता है स्वागत करने के लिए दिल्ली के दूर यहीं वे पालन वाला एरिया है पालन हवाई कταιठा है इसाध्य च्हेत्र पे वे अपने पीता के लिए एक लकड़ी का घर बनवाता है और घर बनवाने के बाद हास्यों की परेड़्निकल रही थ हाथि थी तो हाथियों के पहरों यहाँ से ज्यर्चा सब्सक्राइब कर फ़ूर अब बर्न्यों की इस दाषा एरान सत्रू उदेयन और इसके बाद ये इस बंदे का भी नाम आता है कि ये भी पित्रहंता के तोर पे था इसका दुरबागी अलग तरीके का था तो कहते हैं कि गयासुदिन तुगलक का जो है जो सूफी संथ निजामुदिन उलिया थे उनसे मनमुटाव था और कहते हैं कि जब वापस लोटता है बंगाल विजय के बाद तो जो है निजामुदिन उलिया को कहता है कि आप अभी राज छोड़ कर जितनी जल्दी जल्दी हो सके निकल जाएं लेकिन निजामुदिन उलिया कहते हैं कि दिल्ली अभी बहुत दूर है जो पहले पहुंचियो तो दिल्ली फ ठीक है और जूना खां गयासुदिन तुगलक कहते हैं कि यह जो पालन वाला छेतर अफगानपूर के निकट लकडी का महल बनवाता है और इसी दोरां जो है महल के गिरने से गयासुदिन तुगलक के मृत्व हो जाती है ठीक है और कहते हैं लकडी के महल का सिल्पकार जो थ कि गयासु दिन तुगलक के मृत्तु का कारण जूना खां का सड़ी अंत्र था मतलब उसने जानबूज के लकड़ी का महल बनवाया और हाठियों की परेड कराई ताकि पिता मृत्ते हो मर जाया लेकिन कई सारे राइटर ये बोलते हैं कि उस समय ततकालीन समय में बिजली गि तो अपनी पिता गयासु दिन तुगलक के मृत्तु के पश्चार जूना खां ही जो वेक्ति था वही मुहमद दिन तुगलक के नाम से शासन बनता है और 1325 में दिली सल्तनत की गद्धी पर शासक के तौर पर आता है इसका मूल नाम जूना खां था ये बड़ा बुद्धि तो ये दिली का काजी भी नूक्त करता है और अपना राजदूत बनाकर उसे चीन भी भेजता है ठीक है तो कहा जाता है बर्नी के अनुसार बर्नी ने कहा कि मौमद बिन तुगलक ने पांच योजनाए चलाई ठीक है इन पांच योजनाओं में से पांचों भीफल हो गए इसका कोई भी ठीक है तो इसका जो है थोड़ा सा पहला जो है योजना दौाब में करब्रदी की इसने दौाब में करब्रदी की फिर राजदानी परिवर्तन किया इसने इसके बाद इसने सांकेतिक मुद्रा चलाई इसने कराचिल अभियान किया और इसने खुरासान अभि फाल हो जाते हैं ठीक है टीक है एक बार जो है सही करम इनका जो है सही करम परेँ सबसे पहले उसने राध्दानी परिवर्तन करवाया जैसे ही शासन सत्ता पर बैठा तो दच्छीर भारत में लगातार बिढ़ो हो रहे थे उस बिढ़ो को दबाने के लिए उसको ये लगा कि मैं काम करता हूँ कि क्या किया जाए राधधानी को दिल्ली से दौलताबार ले जाए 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 तो राधधानी परिवर्तन करा दिया राधधानी को वहां से उठा करके यहां पर ले आया यह देखे दौलताबार यह जगए ना यहां पर रादधानी ले आया दिल्ली को रादधानी को परिवर्तित कराया इसमें मुहम्मद बिन तुबलक ने देवगिरी का नाम बदल करके दौलताबात कर दिया और इसको अपनी रादधानी बना लिया ठीक है कारण क्या था क्योंकि विद्रोह लगा था लेकिन आपको पता हो वहाँ पर विद्रोह होने लगे जनता ने विद्रोह कर दिया तो फिर से रादधानी इसको वापस दिल्ली लाने पड़ी ठीक है तो कहते हैं कि दच्छिण वाले छेटर में इस छेटर में लगातार विद्रोह रहे थे इनको दबाने के लिए इसको केंधर बनाया लेकिन पहुंचा तो यहां पर चीजे सांथ हो गई और उत्तर भारत में विद्रो होने चालू हो गए जन्ता का भी विद्रो हो था इस कांट से इस दवाओं के कांट से इसने अपने डिसिजियन को वापस लोट गया और 1335 में इसने दिल्ली को पुना राजदानी बनाया और पूरी जन्ता को फिल लिए तो एक बार खुद गया खुद परिशान किया पहला काम तो इसने यह किया दूसरा जो इसका काम है वो है सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करना ठीक है मुहम्मद बिन तुगलक ने चांदी के कमी के कारण से जोकि उत्तर भारत में चांदी की काफी कमी ह तो इसने क्या किया तांबे और कासे के सिक्के चला दिये तांबे और कासे के सिक्के चला है और इनका जो मूल ले था इन सिक्कों का चांदी के सिक्कों के बराबर इनकी वैल्यू रख दी जितनी वैल्यू चांदी के सिक्कों के होती थी उतनी वैल्यू रख दी उसने तांब सब्सक्राइब जगै जगे जगए पर नकली सिख्के बनने चालो हो गए घर-घर में टकसाले बन गए ऐसे में सुल्टान को जो है कही ड sposób कहानि इताना सबस्क्राइब मुद्र का मूल इतना जध Such चीह वेल्युयू गर गए African जिसकें कहाती इसने इस decision को भी वापस लेना पड़ा और वापस लेने के कांट से इसने फिर चांदी और चांदी के सिक्कों को फिर से बहाल कर दिया और तांबे और कासे के सिक्कों को वापस कर लिया जिसके पैडाम सुरूप क्या हुआ यह यहोजना बिफल हो गई और इसको लोगों को वापस करना पड़ा चांदी के सिक्के ठीक है तो इसके कांट से भी यह पूरा का पूरा इसका जो सोस्ती यह भी खतम हो गई अगला नेक्स्ट है खुरासान अभियान खुरासान मद्धेसिया का एक राज्य था और यहां पर कहते हैं अराजक्ता की स्थिती फैल गई खुरासान वारे छ्चेतर में ठीक है खुरासान मद्धेसिया का एक छ्चेतर है जहां पर आजक्ता फैल गई वहां का शाषक बहुत कमजोर हो गया तो ऐसे में मुहमद बिन तुगलक को लगा कि इस छेतर पर कपजा करना चाहिए, अपना सासन होना चाहिए, तो अब इतने बड़े छेतर में जाना था जीतने, जीतने के लिए एक बड़ी सेना भी चाहिए थी, तो इसने क्या किया, तीन लाख सतर हजार लोगों को एक बी साल सेना बना ली, किसलिए खुरासान जीतने जा ठीक है और एक वर्स का बेटाने अडवांस में दे दिया सब को पहले ही salary दे दी की टेंसा नालो मैं हूँ लेकिन फिर हुआ क्या जैसे ही इसने सेना बनाई सब कुछ कर दिया सब को advance salary दे दी वैसे ही एक साल बाद वहाँ पर एक बहुत मजबूत सा सागा गया, इस्तिती समाने हो गई, ऐसे में इसको लगा कि वहाँ जाना खतरे से काली नहीं है, मैं कहीं मैं पता चला उत्तर भारत ना खो तूँ उस चक्कर में, तो इसने पूरी योजना वहीं पर रोक दी, इतनी बड़ी सेना बनाने के पूरी सेना को खतम कर दिया, जब सेना को खतम किया इसने क्योंकि उसकी सेलरी लगातारी नहीं दे सकता था, इतना राजस्तों के पास पैसा नहीं था, ऐसे इस्तिती में लोगों का विद्रो हुआ, लोगों ने इसके पर तो ये भी योजना इसकी विफाल हो गई, ठीक, इस महापुरुस ने एक और महापूर काम किया, वो था इसका कुमायू, कांगडा घाटी है न, कांगडा कुमायू घाटी है जो पूरा आपका हिमाचल प्रदेश और कुमायू छेतर, कुमायू बेल्ट है, इस छेतर के पहाड़ी छेतर में, कराचिल वाले छेतर में, वहा कर लिने ने इसके चक्कर में इसको बड़ी संक्या में जन्दन की आनी हुई एक परवतिय छेत्रों के लिए इसकी सेना ट्रेंड नहीं थी ठीक है तो पहले चीज यह किया इसके बाद इसने एक और बहुत बड़े हा काम किया दो आब वाला छेत्र जो आपका जहां पर बैठ जहा दिया बुला कि अब करके माद्यम से फिर से राजस की उगाई की जाएगी लेकिन जिस साल इसने टैक्स बढ़ाया उसी साल आकाल पढ़ गया देगे दुरभागे की बात इसकी दुआप छेत्र की भूमी बहुत उपजाओ होती थी यहां पे तो इसने सूचा कि इसका भी वीफ़ल हो गए इसको लाज्ट में क्या करना पड़ा कि इसने जो है किसानों ने कहा कि अब हम खेती नहीं करेंगे ये पहला मौका था पूरी तिहास में कि किसानों ने खेती करना बंद कर दिया इतना ज़्यादा टैक्स बढ़ा दिये तो अंतो गत्वा सुल्तान को अपना टेक्स वंदी ये भी वापस लेना पड़ा इसमें जो भी किया उसमें अंतो गत्व इसने वापस ही होना पड़ा इसके पांच महत्वपूर्ण घटना इसके जानी जाती है आपको ये पांचों घटना है पता हुनी चाहिए ठीक है मुहमबद भी तुगलक की क्रम क्य कारत्तत्य है जहां से इससे प्रशन पूछे जाते हैं मुहमद भी तोगलक से पहले इसने क्रिसी के डिवलप्मेंट के लिए एक डिपार्ट्मNट बनाया है कि इसका प्रधान होता था अमीर कोई कि दिल्ली है इसने जो है चुकि आकाल पड़ रहा था यहां पे लगा सुल्तान कुछ समय के लिए चुकि दिली में बहुत बड़ी मात्रा में प्लैक फैला हुआ था तो यहां से जाके कन्नौज चला जाता है कन्नौज में एक जगह है स्वर्गदारी तो काफी समय तक दिली में प्लैक फैलने के कारण से मुहमद बिन दुगलग स्वर्गदारी में रहता है स्वर्गदारी कन्नौज के पास है ठीक है? इसके अलावा इबन बतूता मुरक्को से यहां पे आया thankfulन उसके एक पुस्टा का है रहला ठीक है? रहला सफर नामा भी बोलते हैं ठीक है तो बन बतूता की पुस्टा की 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 के दोरान आया था एक चीज़ और ध्यान रखिएगा मौमर बिन तुगलक पहला सुल्तान था जिसने होली का तेवहार मनाया था ठीक है उत्तर बारत में इसके अलावा इसके बारे में दो तीन चीज़े और हैं जैन विद्वान राज सेखर को इसने सनक्षन प्रतान किया इस इसके दोरा मौमर बिन तुगलक के दोरा भूमी का आकाल हुआ भूमी के आकलन के लिए लगातार यहां पर रजिष्टर तैयार किये गए आकाल पिड़तों के लिए आकार संगीता बनाए तो इसके समय क्रिसी भूमी के आकलन के लिए एक रजिश्टर तयार कराए गया और आकाल पिड़तो के लिए एक आकाल संगीता बनाए गई ठीक है इसके सासनकाल में सरवादिक विद्रो हुए तेरा सुइंक्याउन में सिंध में विद्रो दबाते समय सुल्तान की मृत्व हो गई और अंतो अगत्वा अब्दूल कादिर बदाइनू ने लिखा कि सुल्तान को अपनी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई इसको पागल बास्सावी कहा जाता है क्योंकि लगाता रही है, ऐसे ऐसे decision लेता था, जिससे पूरी प्रजा संकट में आ जाती थी, ठीक है, उस समय नोडबंदी, ये मुद्रा परिवर्तन क्या है, इसी ने किया था, नोडबंदी, पहली नोडबंदी करने वाला सासक तो यही हुआ ना, कि पहले ही change कर दिया, पह फिरोज साथ तुगलग, फिरोज साथ तुगलग, ठीक, नेक्स साशक, इसका भी मुहम्मद बिन तुगलग का चचेरा भाई था, एक चीज़ और यहां पर बता दू, फिरोज साथ तुगलग को सल्तनतकाल का अकबर भी कहा जाता है, वैसे धर्म सही चुने साशक नहीं थ तुगलग का चचेरा भाई था, फिरोज साथ तुगलग, ठीक, यह सुल्तान बनता है, और इसका राजय विशेक सिंध वाले छेत में, ठट्टा वाले छेत में, इसका राजय विशेक होता है, इसने ब्रामडों पर भी जजिया कर लगाया, एक मात्रसासक है, जिसने ब्रा अर्मिक कर था, जो की गैर मुस्लिमों पर लगाया जाता था, जो गैर मुस्लिम होते थे, उन पर लगाया जाता था, सबसे पहला जजिया कर किस ने लगाया था, मुहमद बिन काशिम ने, सबसे पहला जजिया कर मुहमद बिन काशिम ने लगाया था, और फिरोज साह लग ब्रामडो पर जजिया लगाने वाला पहला सा सकता ठीक है हिंदु धर्म में ब्रामडो पर भी जजिया लगाने वाला पहला सा सकता और अकबर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था अकबर जजिया कर को पूतरे के समाप्त करता पर औरंग जेब ने फिर से जजिया कर ल लगा दिया जाता है और अंतो गत्वा मुहम्मद साहर रंगीला के द्वारा पूरे भारत में जजियाकर पूरी तरीके से बंद कर दिया जाता है तो जजियाकर के बारे में सासकों की ये थोड़ा साब को कहानी पता होनी जाहिए पहला जजियाकर किस ने लगाया मुहम्मद नजजिया कर पूरी तरीके से बंद कर दिया ठीक है ये दियान रखिएगा इसके बाद नेक्स्ट है आपका फिरोज सा तुगलत ने अनेक मंदिरों को तोड़ा बहुत सारे मंदिरों को तोड़ा इसने जो आपका जौला देवी मंदिर है उसको भी तोड़ा कई मंदिरों प पर लगाय जाने वाला टैक्स होता था जकात जकात जो है मुस्लिम आयसे मुस्लिमों पर ही खर्च किया जाता था ठीक है आम तोर पर एक धार्मिक कर था ये भी ठीक है इसके अलावा सिचाही कर लगाय जाता था किसानों पर सुर्ब नामक सिचाही कर लगाय जाता था किसानो पर और इसको जो है आर्थिक और प्रसाशनिक सुधारों के लिए इसे सल्तनत काल का अगबर भी कहा जाता है इते इसको ब्रिटेज सुपनिवेसकारी राइटर्स ने चीज बोला है एंडरी इलियट के द्वारा ये बात बोली गई है फिरोसा तुगलक ने हिसार फिरोजाब पर उठ्वाद अर्याणा में फटेहाबाद और जौनपूर। जौनपूर उत्तर प्रदेश में अपने भाई के नाम पर जौना खां के नाम पर जौनपूर। ठीक है ये इन नगरों के इसने की फिरोसा तुगलक ने ठीक है इसके अलावा दिल्ली में फिरोसा कोटला अगर की स्थापना फिरोसा तुगलक ने की फिरोसा तुगलक ने कुतुम मिनार की चौथी मंजिल की मरम्मत करवाई ठीक है और पांचवी मंजिल का निर्मार करवाया ये काम भी इसने किया मेरट और टोपरा में असोक इस्तंबो को दिल्ली लेकर के आया मेरट और टोपरा वाले छेथ से आसो किस थमबो को दिली लेकर करके आया, इसके अलावा दासों के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया इसने, दिवान बंद गान, यहां रखेगा पूचा जाता है, दिवान बंद गान विभाग की स्थापना फिरोसा अउगलकने की, दासों के लिए की, दिवा दिवाने बंदगान के उनसी दिवाने बंदगान महिलाओं और बच्चों की आर्थिक सायता के लिए दिवाने खैरात दान विभाग की स्थापना की दो डिपार्टमेंट है पहला है दासों के लिए दिवाने बंदगान और दूसरा है दिवाने खैरात आपका दान विभाग जगन नात मंदिर पुरी को भी हानी पहुंचाया ठीक है इसके अलावा इसने दो नए सिक्के चलाए पहला सिक्का था जिसको आधा बोलते थे आधा मतलब जीतल का आधा और दूसरा सिक्का था बिस बिख बिख मतलब जीतल का एक चौथाई जीतल उसमें प्रमुक मुद्रा थी तो आधा चलाया जीतल क च्छै गुना होता था तो तीन सिक्कें इसके पहला है अधा दूसरा है विख तीसरा है ससगानी ध्यान रखना है विख जो होता था जीतल का अधा होता था माप करिएगा जीतल का चौथाई विख होता था अधा जो होता था अधा होता था और ससगानी च्छै गुना होता था फिरोज साह ने पांच नहरों का निर्मार करवाया जिसमें से अलूग खनी नहर पहली प्रमुक नहर है और दूसरी रजबाई नहर ये पांच नहरों का इसने निर्मार कराया फिरो साह तुगलक के बाद जो उत्राधिकारी आते हैं इसके बाद आपका आता है तुगलक साह दोती है अबुबक्र, मुहम्मद शाह, हुमायू खां, महमूद शाह तो महमूद साह अंतिम सासक था तुगलक वंस का छोटे-छोटे कारेकाल के लिए आते हैं सासक तुगलक साह दोती है, अबुबक खां, महमूद साह, हुमायू खां और महमूद साह महमूद साह तुगलक वंस का अंतिम सासक था इसी के समय मंगोल साशक तैमूर अलंग का आक्मण होता है भारत में ठीक है, तो तैमूर का भारत पे आक्मण ठीक है तो तैमूर के अत कौन था उजबेकिस्तान का था उजबेकिस्तान वाला छेतर से आया मद देशिया में उजबेकिस्तान में जन्मा एक कट्टर मुसल्मान था तुर्क साशक था ये ठीक है तैमूर ने तैमूरी राजवन्स की स्थापना की और ये चंगेज खां की त ठीक है, मतलब की जब भी ये जाता था, वहाँ पर सासक क्या पुरी जन्ता को इस तरीके से रौनता था की एक भैकावाता वरण ये खिलाब, ठीक है, तो कहीं न कहीं पर तैमूर ने समरकंद के मंगूल सासक को मारने के बाद जो है इस छेतर पर कब्जा कर लिया था समरकंद वाले छेतर में मंगूल सासक को समाप्त करके समरकंद पर अपना कब्जा अब इसका अगला नंबर भारत था तो 1380 से 1387 के बीच इसने खुरासान, शिस्तान, फारस, अबगानिस्तान, अजर्बैजान, कुर्दिस्तान इस छेतर को अपना हिस्से में मिला लिया बगदाद वाले छेत में, मिसोपटामिया वाले छेत में भी आदिपत्य कर लिया इरान का छेतर भी इसके अंतरगत आता था, अब नंबर था भारत का, ठीक है तो अगला नंबर था भारत का और कहते हैं एक दुरघटना हुई थी, उस दुरघटना में लंगड़ा हो गया था, इसलिए लंग के नाम से ता है, मूर लंग, लंग मतलब लंगड़ा तो यह लंगड़ा भी था, ठीक है, भारत में क्यूं आया, पहली चीज़ यह इसलाम का प्रचार करना चाहता था, मूर्ती भंजक, मूर्त पूझकों का विध्वन्स करना चाहता था, भारत की संपत्य को लूटना चाहता था, और लूट पात के साथ भारत को, और विजय का जो सपना था, उसका एक हिस्सा इसका भारत भी था, तो 1398 में तैमूर का भारत में आक्मण होता है, इस समय सुल्तान जो है, नसरुद्दीन महमूद भारत का शासक होता है, ठीक है, और तैमूर के आक्मण के बाद खिज्र खाने तैमूर की यहां पे साहता की, औ और तैमूर ने उत्तर फश्चिम से होते हुए पंजाब हर्याणा दिल्ली तक पहुंचता है, दिल्ली में 15 दिन तक रहता है, दिल्ली को लूटता है, यहाँ पर सिल्पियों को अपने साथ ले जाता है, दिल्ली में भेंकर कतले आम करता है, हजारों लाखों लोगों का गला दिनिया में लोगों को परिशान करें। जो तैमूर चाहता था। और चंगेज खाने अपने सीपाईों को बोल रखा था कि कहीं पर भी जाएए तो कहीं परूड़े लूट पार्ट पूरी तरीके से खुली लूट पार्ट नहीं करनी है। जबर्जस्ति लोगों को सताना नहीं है। लेकिन तैमूर अपनी सेना को खुला छूट दे रखाता है, जहां जाना है लूट पाट जरूर करना है, मारना जरूर है, काटना जरूर है, मतलब उसकी एक तरीके से राज़त्तु का ये नियम था, तो इसलिए इसको तैमूर को दरिंदा माना जाता है, और आप लोगोंने बिवाद देखा होगा कि जब करी न कमूर कान ने अपने बेटे का नाम तैमूर रखा तो बिवाद होगे, एक दरिंदे के नाम पे अपने बेटे का नाम क्यू रखा, ठीक है, क्योंकि इसने जो किया भारत में आकर के, और जिस तरीके से तो निशित थबर पे तैमूर ऐस तो तैमूर ने गाओं को भारत में बड़े इस्ताय पे लूट ली हिंदूओं का कतले याम किया और यहां से तुगल का बात पहुंसता है और जितने भी पार्शियों के घर रास्ते में पढ़ रहे थे मुस्लिमों के घर पहुंस रहे थे सब पे आग लगाता जा रहा था पक कर दिया राजपूतों को राउंदा इसने और लगबग एक लाख हिंदूओं को बंदी बनाया दिली पर चड़ाई कर दिया तैमूर के सैनिक ने सभी बंदियों का कतल कर दिया तो एक बड़े इस्तर का महौल रहा होगा उस समय तक पंदरा दिनों तक हिंदूओं को ढूं पता जा रहा है इसलिए जो है आप सोचिए कि फिर करीना कपूर खान तैमूर नाम रखेंगी तो निशित दोर पे तैमूर को मतलब होता है लोहा है ना तो नाम तो ठीक है लेकिन नाम काम अच्छा नहीं था इस विक्तिगा ठीक है तो अन्तुतों गत्वत तैमूर का जो भूमी का निभाई विजित प्रदेशों पर तैमूर ने खिजर खान को राजयपाल नियुक्त किया क्योंकि खिजर खान ने उसकी साहता की थी जिन जिन छेत्रों को जीता था वहां पे खिजर खान को अपना राजयपाल नियुक्त कर दिया और इसी खिजर खान ने सयद व तुगलक वंस को भी समाप्ट कर दिया जाता है और एक नया वंस आता है आपका खिजृखां के द्वारा जो है ठीक है यहाँ पे उसका है नहीं चोटा सा टाइम पीरिड है आपका खिजृखां का तो तैमूर के आकमण के बाद जो है खिजृखां साशक बनता है सेयद वंस क जिन्हों ने इसलाम दर्म के स्थापना किया लेकिन ऐसे कोई प्रमाड नहीं मिलते हैं अपने आपको खिजर खाने कभी सुल्तान की उपादी धारण नहीं करती हैं ऐसा कहते हैं कि वो तैमूर अलंग से डरता था और इसलिए उसने कभी सुल्तान की उपादी नहीं ली और उसने अपने आपको रहियत एयाला कहा, रहियत एयाला की उपादी के साथ ही उसने सासन प्रशासन किया, उसके बाद मुबारक साहा आता है दिल्ली की गद्धी पर, उसका पुत्र मुबारक साहा दिल्ली की गद्धी पर बैठता है, मुबारक साह के दर्बार पे जो है वाहिया विन अहमद सरहिंदी इसके दर्बार पे थे जिन्होंने एक पुस्तक लिखिये तरीके मुबारक साही इसके बाद मुबारक साह ने साही की उपादी धारण की और अपने नाम का खुत्वा पढ़ाना प्रारम किया अपने नाम के सिक्के भी डलाए तो यहां से माना जाता है कि मुबारक साह अपने आपको तैमूर अलंग से सुतंद्र कर पाया इसके बाद मुहम्मद शाह साशक बनता है और मुहम्मद साह के मरत के बाद अंतिम साशक बनता है अलाउद दीन आलम शाह यह सेद वंस का अंतिम शाशक होता है और इसके समय दिल्ली सल्तनत के शाशन की बागडोर सेदों के हाँ से निकल करके लोधियों के आत में चली जाती है तो फिर से भारत में अफगान समराजी के स्थापना हो जाती है लोधी अफगानी थे अभी तक तुर्क था अब अफगान समराज जा जाएगा ठीक है तो पहला अफगान समराज दूसरा अफगान समराज सेहसा सूरी के द्वारा पहला अफगान समराज लोधी वंस के द्वारा तो लोधी वंस की स्थापना सैद वंस के अंतिम सासक अलाउद दिन आलम शाह द्वारा राज जित्यागने के पशाद बहलोल लोधी द्वारा कर दी जाती है लोधी अफगानी थे ये मुक्तिया ब्यापारियों के रूप में भारत आये थे और इन्होंने दिल्ली सल्तनत की सेवाएं प्रसासनिक पदों पर कारी किया जब सल्तनत की सक्ती में कम हुई तो लोधीयों ने अपने वंस की स्थापना कि ठीक है और इन में से सबसे पहला है बहलोल लोधी तो लोधी वंस की स्थापना करने वाला पहला विक्ति कौन है बहलोल लोधी तो ये अपने कहते हैं कि जब ये सासन सत्ता पर बैठा था तो बैठने के बादे सिंगासन में नहीं बैठता था है ना लोधी वंस जो है पहला अफगान साशन के तौर पे था बहलोल लोधी ने जौनपूर के सासक हुसेन साह सारकी को पराजित किया था और अपने बेटे बरबक साह को जौनपूर का सासक बनाया था बहलोल लोधी ने गौालियर के सासक मान सिंग को भी पराजित किया और वहीं इससे लोटते सम उसकी मृत्व हो जाती है। इसके बाद साशक बनता है सिकांदल लोदी। ठीक है। सिकंदल लोदी, बहलो लोदी का उत्तराधिकारी होता है, य स्यूधे भी एक तरीके 1260 AD में आगरा कूर राजधानी बनाया तो आगरा कूरा राजधानी बनाने वाला विक्ति कौन है? दिली से आगरा राजधानी कौन ले गया? सिकंदल लोदी ये गुल रुखी के नाम से फार्सी में कपदाएं भी लिखता है इसका नाम गुल रुक्ни भी था और विद्वान सासक्त ता यह फार्सी में गुल रुक्ни के नाम से कभितायं भी लिखता है सिकंदर लोदी ने कुत्व मिरार की भी मरम्मत कराई इसके सामदे भुकम पाया था दिल्ली पे इसने सिकंदर लोदी ने मुहर्रम और ताजिया निकालना बंद करा दिया ठीक है और इसी के समय आपको पता होगा कभीर दास या इसी समय भारत में जो है भक्ती अंदोलन चलता है सूफी अंदोलन चलता है तो इसी के समय जो है भारत में आपको जनकारी होनी चाहिए ठीक है तो कभीर दास का जन्म इसी के टाइम पिरट पे था कभीर इसी के समकाले थे ठीक है इसके बाद इब्राहिम लोधी अगला विक्ती सिकंदर लोधी के बाद इब्राहिम लोधी सल्तनत का सुल्तान बनता है लोधी बंस का अंतिम शाशक हो तो उसके फुत्र जलाल खा को दे दिया गया था ठीक है लेकिन इसी दोरान एक व्यक्ति का आगमन होता है फिर भारत में मुगल समराजी का पहला संस्थापक पहला साशक 21 अपरेल 1526 को पानीपत के मैदान पे पहला युद्ध होता है जिसे पानीपत का प्रथम युद्ध कह जाता है इस तरीके से दिल्ली सल्तनत का अलतिम सुल्टान के रौर पे इबरहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अलतिम सुल्टान होता है और पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के जीत होती है ऐसा बोला जाता है कि इबरहिम लोदी के पास सेना तो बहुत बड़ी होती ह यह ना बाबर के पास इतनी ज़्यादा सेना लेकर के नहीं आया था लेकिन बाबर के पास सबसे बड़ी चीज क्या थी आधनिक पद्धिदी वो एक तोप खाना लेकर क्या था उसके पास तोपची भी थे तो रिजर्व सेना उसके उपर आकमन करती थी गड़े बना करके खाईया बना करके युद्ध पद्धिदी को जन्मे देना ऐसी बहुत सारी चितुगल्म का युद्ध पद्धिदी रूमी पद्धिदी का प्रियोक किया सिकंदर लोधी के जो सेना थी या इबरहेम लोधी के जो सेना थी उसमें हाथियों की सेना बहुत जादा थी हाथी बहुत जादा थे जबकि बाबर के पास घुरसवार बहुत जाया थे जिनकी गती बहुत तीब रोती थी तो ऐसे बहुत सारे कारण थे और इब्राहिम लोधी के पास निश्चित तोर पे कुसल सेना नायक नहीं थे प्राकर्मी सेना नायक नहीं थे वही चीज बावर एक कुसल खुद में सेना पती था और इब्राहिम लोधी हमला जो करता था उसमें इंतजार नहीं करता था लेकिन बाबर जो था वो बहुत सही समय का इंतजार करके हमला करता था तो इबराहिम लोधी ने इंतजार करने का मतलब यह है कि आपको हमला तब करना है जब परिस्तिती सही हो है ति आप गलत परिस्तिती में करेंगे तो युद्ध का सबसे बड़ा चीज यही होता है कि कई सेना को कई टुकड़ों में बांट देता था कई सेना आगे भी सेना रखता था पीछे भी सेना रखता था पीछे से वार करने का भी काम करता था ठीक है और बाबर ने यह पद्धिती उजबे को द्वारा सीखा था उसने अपनी सेना को कई बागों में बांट करके चार तो ये बड़े इस्तर का जो है कारे उसने किया और फाइनली जो है उसने मुगल समराज की नियू रखी दिल्ली सल्तनत को समाप्त कर दिया तो दिल्ली सल्तनत का यहीं से समाप्ती हो जाती है खतम हो जाती है इतना बड़ा समराज समाप्त हो जाता है अब सल्तनत काली ने स्थापत है, फ़ड़ा सा अर्टन कल्चर में थोड़ी सी बात करेंगे, सबसे पहले एक पहला है, कुबबत उलिस्लाम मस्जित की बात करते हैं, निर्मार किसने करवाया था, कुदबदी नेवक ने करवाया था, पहले जैन मंदिर था, और बाद में वि प्धिति पे बनने वाला ठीक है जैसा कि आप बता रहे थे पहली मस्जिद नहीं इंडो- इसलामिक पध्धति पे बनने वाली यह पहली स्थापत है पहली सनशना और बाद में जो है इस मस्जिद को इल्तुत्मिश के द्वारा लाउदिन खिलजी के द्वारा भी इसको वहाई दिन के जोप्रा में हरीकेल नाटक के अंस लिखे हुए है इसके बाद अगली अगला जो है अपका कुतुम मिनार मैंने आपको बताया इसके बारे में कि निर्मार कार एबक ने सुरू कराया फिर तीन मंजिल इल्तुतमिस ने बनाया फिरोज साहे तुगलक ने एक करा के एक मंजिल और बनाया है टोटल पांच मंजिल और सिकंदल लोदी के द्वारा भी इसका सुल्तान गड़ी का मगबरा सुल्तान गड़ी का मगबरा जो है दिल्ली में है और इल्तुतमिस के द्वारा दिल्ली में बनाये गया अतारकिन का दर्बाजा अतारकिन का दर्बा जो कुबबत उलिस्लाम मस्जिद है, इसका प्रवेश द्वारा है अलाई दर्वाजा, ठीक है, तो इसको आपको देखेंगे, तो घोडे के नाल की आकरती का एक महराब बनवाए गया है, वही है अलाई दर्वाजा, ठीक है, इसके बाद जमाते खाना मस्जिद, इसका निर् असुदिन तुगलक का मकबरा, यह दिल्ली में इस्तित है, पंच कोडिये मकबरे के तौर पे है, आदिलाबाद का किला, दिल्ली में मुहमद बिन तुगलक का द्वारा बनवाए गया है, फिरोज सा कोटला, इसको दिल्ली में फिरोज सा तुगलक के द्वारा बनाए गया ठीक है इसके अलावा कुछ मात्पूर्ण जो पद है जिसे पूछा जाता है पहला है सायन विभाग का प्रदान इसको बोलते थे आरीजे मुमालिक आरिज ए मुमालिक जो होता था सायन विभाग का प्रदान होता था सल्तनत काल पे मात्पूर जो पद है मैं वो बात कर रहा हूँ पहला पद है आरिज ए मुमालिक सायन विभाग का प्रदान होता था इंसा ए मुमालिक पत्राचार विभाग का प्रदान होता था रसातल मुबालिक बिदेज विभाग का प्रधान होता था मुस्तवफी मुबालिक राज जिवे की जाच करता था मुस्रिफ मुबालिक राज जियाए की जाच करता था वरीद मुबालिक ये गुप्टचर विभाग का प्रधान होता था काजी उलकुजात नयाय विभाग का परदान होता था मुफ्ती दर्म की व्याक्या करने वाला वक्ती होता था मुश्रिफ किसानों को भूमिकर लेने वाला होता था वफु वजय भूमि जो धार्मिक करों से सुरख्षित की गई हो उसे वफु बोलते थे इसके बाद मॉमार, इमारतों को निर्मार करने इविकती होता था, मॉमार कहलाता था. ठीक है, इसके बाद जू है, ठीक है, नेक्स्ट है आपका मॉम्मद विन तुगलक को प्रिंस साथ मिनेसियम की उपादी भी दी जाती है. फिरोज साथ तुलक के एक मातर सासक ते जिसने स्वयम को खलीफा का नायब बोला था इसके बार नेक्स्ट है फिरोज साथ तुगलक ने सरप्रतम अपनी कुल आये का बेवरा तयार कराये था तो पहली बार राये का विवरण तैयार करने वाला सासक फिरोज साथ उगलक था धियान रखियेगा मुहमद गौरी ने ये बोला था कि अन्य मुशलमानों में एक बेटा हो सकता है लेकिन मेरे अनेक हजार बेटे हैं अपने दासों को लेकर के हमेशा अपने दासों को पुत्र का दर्जा देता है मुहमद गौरी ठीक है तो ये एक महत्रिपूर्तत हैं सल्तनत काली इंसे जुड़े हुएए अब देखे so सल्तनत कालीन के बाद जो है इस दौरान भी भारत में तैमूर का जब आक्मण होता है मुंम्मद तुगलक काल के दौरान तो भारत सल्तनत काल भी कई टुक्डों में बढ़ जाता है तैमूर अलंग के आक्मण के बाद भी सल्तनत काल में कई सारे प्रांथ फिर सुतंत्र हो ज उत्तर भारत में कौन कौन से जॉनपूर। जॉनपूर। जुनपूर। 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 यहाँ पे एक हिजड़ा रहता है जिसका नाम रहता मलिक सरवर। आपने सुना हो। एक सुतन तो इसकी स्थापना करता है। की स्थापना करता है मलिक सर्वर के द्वारा की जाती है तो इसको भारत का सी राज भी बोला जाता है भी आगे चर्चा करेंगे हम लोग तो जौनपुर ये एक नया राज्य बनता है इस दौरान कस्मीर एक नया राज्य के तोर पे उभरता है तैमूर के बाद ठीक है इसके पश्चाज जो है आपका मालवा एक नया छेत्र के तौर पे उभरता है राजपुताना एक नया छेत्र के तौर पे उभरता है गुजरात एक नया छेत्र के तौर पे उभरता है इसके बाद उड़ीशा उड़ीशा भी एक नया छेत्र के तौर पे उभरता है ठीक है तो चछिन भारत में बीजय नगर और बह्मनी सम्राज यह दो बड़े सम्राजों का उदय होता है तेके करके इनके बारे में भी थोड़ी थोड़ी जनगाई लेते हैं सबसे पहले जौनपूर ठीक है जौनपूर गोंती नदी के किनारे बशा हुआ है ठीक है लखनाव भी हमारा साशन संस्थापक किसने किया मलिक सरवर ने किया जौनपूर की स्थापना किसने की मलिक सरवर ने की यहां पे सारकी राजवन्स के स्थापना की जौनपूर को भारत का सीराज भी कहा जाता है तो सारकी राजवन्स के संस्थापकों की बात करें तो सारकी राजवन्स के संस स्थापक है मरी मलिक सर्वर मलिक सर्वर ने ही इसकी स्थापना की इसके बाद जो है मुबारक शाह उसका उत्रादिकारी मुबालक साह मुबारक साह के बाद इबराहिम साह इबराहिम साह के बाद महमूज साह महमूज साह के बाद महमूज साह के बाद लोधी वंस का शाशक होता है और सल्तनत काल पे जौनपूर का विले कर लिया जाता है तो उसके द्वारा सारकी वंस में जौनपूर का विले कर लिया पहला तो आपका हो गया जौनपूर क्लियर है सारकी राजवन सिस्थापना मलिक सरवर ने की और अंतिम सासक हुसें सारकी एक प्लियर इसके बंगाल वाला छेतर भी इसकी रादानी लखनोती होती थी तो बारवी सदी के अंतिम दसक में बक्तियार खिलजी के द्वारा जो है दिल्ली में बंगाल को मिला लिया जाता है जो की सेनपती रहता है कुद्बूदी नेवक का लेकिन बाद में बल्बन के समय में इस छेतर में एक विद्रोग हो जाता है जो विद्रोग करता है बना देता है उसको दमन को ठीक है लेकिन बल्बन की मृत्त्र के बाद उसका जो पुट्र है बुगरा खाँ वो अपने आपको सुतंत्र सासा गोसित कर देता है ठीक है और 1324 में ग्यासुदिन तुगलक ने बंगाल वाले च्छेतर को फिर वो जीत देता है तब ही वो बंगा बंगाल का जो छेत रहना पहले सुतंत्र था वक्तियार खिलजी के दोरा दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया ठीक है और दिल्ली सल्तनत में मिलाने के बाद जो वहां पर बल्बन के समय में एक बिद्रो होता है बिद्रो कौन करता है तुग्रिल खान के बिद्रो को बल्बन द यित लिया जाता है और वहाँ पर नसुरुद दिन नामक एक विक्ति को अपना अधीनस्थ नियुक्त कर दिया जाता है। मिलाता है तो बंगाल भी अपना सुतंत रष्टित बनाए रखता है सुरू में ठीक है ये भी दियान रखिएगा ठीक है अख्बर जो है बंगाल को अंतोगत्व मुगल समराज में फिर मिला लेता है ठीक है इसके बाद है गुजराद गुजराद के बारे में आपको बता और मुस्लिम सुवेदारों को वहाँ पर न्यूक्ति की जाती है लेकिन जो 1401 A.D. में अंतिम सुवेदार जफर खाने क्या किया दिली सल्तनत की अधिनता त्याग दी और वहाँ उसको स्वतंत राजिके सिंगासन के तौर पर बना दिया अपने आपको नसुरुदीन मुहम्मद साह की उपादी दी और उसको सुतन सासक बन गया ठीक है और अंतो गत्वा जफर खाने अपने पुत्र नसुरुदीन मुहम्मद साह को जहर दे दिया और जहर देने के बाद स्वयम जो है मुझफर सां के नाम से गदी पे बैठा लेकिन अंतो गत्वा फिर इसके बाद देखे लगातार यहां पर देखेंगे तो गुजरात वाले छेत्र में जहर ही दिया गया सासकों को लगातार पहले एक ने दूसरे को दिया दूसरे ने तीसरे को दिया और जहर देदे करके सासक बनते गए ठीक चार सो दियान से समझेगा अलाउद दिन खिल जी ने 1297 में गुजरात को मिला लिया गुजरात विजय की ठीक है इसके बाल लगातार सूबेदार बैठते रहे दिल्ले सल्तनत के लेकिन 1401 में अंतिम सूबेदार जफर खाने किया किया अपचारिक तोर पे अपने आपको सुतंतर करा लिया और अपने पुत्र उसके पुत्र का नाम था तातर खान को नसुरुद दिन मुहम्मद साह की उपाधी देगर के सत्ता पे बैठा दिया सुल्टान बना दिया लेकिन कुछ समय बाद जफर खाने अपने पुत्र को जहर दे दिया 1407 में और जहर दे करके उसकोई जगह पे अपना सासन सत्ता पे बैढ़ गया गुजरात की इसके बाद इसका पुत्र था अल्प खान अल्प खाने जफर खान को जहर दे दिया और खुद अहमत साह के नाम से गर्दी पर बैढ़ गया ठीक है फिर अहमत साह गुजरात का सुतंत सासक बनता है इसको ही गुजरात राजी का वास्विक संस्तापक भी कहा जाता है अहमत साह नहीं एहमदाबाद नगर के स्थापना के जो बरतमान में एहमदाबाद नगर है इसके स्थापना एहमद साहद वारा ही की जाती है और एहमद साहद वारा ही पहली बार गुजरात में जजिया कर लगाये जाता है इसके दौरान जो है मिसर के बहुत सारे बिद्वान जो थे जिनका नाम था दमा मीनी गुजरात की यात्रा पर आते हैं इसके बाद अगला शाशक रहता है सुल्तान महमूद बेगड़ा ठीक है सुल्तान महमूद बेगड़ा ये अपने वंस का सबसे प्रतापी सा सकता गुजरात वंस का इसके समय इतली का एक यात्री होता है वार्थेमा ये गुजरात की यात्रा पर आता है इसके बाद सुल्तान बहादूर साह गुजरात की गद्दी पर बैठते हैं और मालवा के सुल्तान महमूद दृतिय खिलजी से पराजित होते हैं मालवा को गुजरात में मिला लेते हैं उसको पराजित करता है ये मालवा के सासक को पराजित करके मालवा को गुजरात में मिला देता है और इसी समय जो है आपने इसी बहादूर साह की बात है यही बहादूर साह है सायद आप लोगों ने पढ़ा हो रानी कांडवती की कहानी पढ़ा है कि नहीं पढ़ा रच्छा बंदन का दिन जो मनाया जाता है यही बहादूर साह होता है जो करणवती के हाँ पर हमला करता है और हमला करने के बाद वो एक पत लिखती है हुमायू को कि मेरी रच्छा करो और हुमायू समय से नहीं पहुंच पाता है और करनवती सती हो जाती है यही बहादूर साह होता है इसी बहादूर साह ने पहले हुमायू इसको बुरी तरह फिर हुमायू जाता है जाकर इसे पराजित करता है और गुजरात को अपने राज में मिला लेता है लेकिन अशफल रहता है क्योंकि बाद में फिर भी द्रो कर द पहले बंगाल हमने समझा बंगाल को भी लाश्ट में अकबर मिलाता है ठीक है तुग्रिल खान का बिद्रो फिर ठीक है भुगरा खान के बाद यह सब पर वईसे ही यह दो बार तिन बर सुनों के समझ में आ जाएगा इसके बाद अगला है मालवा राज परमारवंस परमारव फिरमार साथस्कों का कईती है लेकिन बहुत सारी इतियासकारि कहते है राष्ट कूटों से इनकी उत्पत्य हुई तो परमार वंस की स्थापना उपेंद्र ने की थी एक साशक था उपेंद्र इसे कृष्ण राज भी बोला जाता था दस्वी सताप्दी में इसने इसकी स्थापना की थी इसके बाद बीर सिंग नामक सासक आता है उसने धार नगरी की स्था प्रमुख सासकों में वाकपती मुंज, परमार सासक, उतपलराज, अमोगवर, स्री बललब, प्रतवी बललब, प्रमुख सासक आते हैं, फिर एक सासक आता है भोज, जो सबसे प्रमुख सासक होता है, भोज ने चालूक नरेश जैसिंग द्वती को पराजित किया, मुंज को भी हराया इसने और चालुक नरेश सोमेश्वर को भी धार पराक्मन किया तो इस तरीके से भोज एक मात्पूंट साशक था इसका और आज भी हम जो है भोज जील के नाम से भोज नगरी के नाम से भोपाल को जानते हैं जो भोपाल वाला चैतर है पूरा इसके बाद जो है अंतिम होसंग सा के बाद इसका पुत्र था सुल्तान महमूद गोरी वो गद्दी पर बैठता है और इसके बाद जो है उसका वजीर होता है महमूद सा खिलजी वो गोरी को जहर दे देता है और इसके बाद खिलजी वन्स की साथी स्थापना में मिल जाता है ठीक है तो यह आपका ध्यान रखना है और परमार वंस के अंतर गती है जो है महमूद सा खिलजी के द्वारा भी खिलजी वंस के स्थापना की जाती है लेकिन परमार वाले छेत्र का खिलजी वंस है वो खिलजी वंस नहीं जिसके स्थापना जलाल उद्दिन फिरोज खिलजी के द्वारा की जाती है ये खेलजी अलग है मैमूद खिलजी की बात की जाती है ठीक है इस के बाद नेक्स आपका है किसमीर राज़ Initiे कमीर राज की जो है चाऊदववी सताब्दी में आ जो है ये प्रमुख्स राज के तौर पर था इसका आरंब करते है साह मिर्जा कसमीर राज का इस Called, Mr. तयमूर के आक्मर्ण के समय यहाँ पर सासग था सुल्तान सिकंदर लेकिन तैमूर ने कस्मीर पर हाक्मर्ण नहीं किया है सबसे बात एक ती दुशरे इमात्यपूर्ण साथे वो थे सुल्तान जैनुलाबदीन ये बहुत हिमात्यपूर्ण साथे इन्हें कस्मीर का अकबर भी कहा जाता है। यह हुमायू करिष्तेदार था ने कस्मीर पर विजय प्राप्ति की थी और जो है ये बाद में जो है जैनुलाबदीन के बाद जो है मिर्जा हैया दुगलत जो है कस्मीर का सासक बनता है और कुछ वर्षों के बाद कस्मीर पर जो है चाक वंस का अधिकार हो जाता है अट 1586 म में अकबर जो है चाक वंस पर अधिकार करके कस्मीर को भी मुगल सम्राज का अंग बना लेता है तो यह तो आपके हो गए उत्तर भारत के जो प्रमुख हिस्ता में राजवांस थे जो बन रहे थे अब दच्छिड भारत की बात करते हैं दच्छिड भारत में वीजय नगर सम्राज और वहमनी सम्राज दो सम्राज बहुत इंपोर्टेंट है तो चौदवी सताब्धी का जो प्रथम चरण चल रहा था उस समय जहां पर तैमूर का अकमर जब हुआ था जब तुगलक वंस चल रहा था तो आपको पता होगा कि इस समय दच्छिड भारत में लगातार बिद्रोह चल रहे थे और इसी बिद्रोहों को दमन करने के लिए सत्ता की मजबूती के लिए मुअमर बिन तुगलक के द्वारा रादधानी परिवर्तत किया गया रादधानी दिली से दौलताबाद ले जाई गई ठीक है बिद्रीत प्रदेशों पे को प्रांतों में उस बिद्रोह कर दिया और बिद्रोह करने को दबाने को लेकर मुअमर बिन तुगलक स्वयम पहुंचा जब हो स्वयम पहुंचा तो उसका भाई बहाउद दीन कहां पे चला गया कामपली पहुंच गया कामपली भाग करके कामपली के सासक के पास पहुंच गया मुहम्मट बिन तुगलक ने कामपली को जीत लिया कामपली पे आकमड किया और जब कामपली पे आकमड किया तो यही कामपली अभियान के दौरान उसे दो विक्ति मिले हारियर और बुक्का ठीक है नहीं समझे मुहं building बिन तुगलक के भाई ने दच्छिचन भारत में विद्रोग कर दिया उसको उसने सूवेदार बना रखा था सूवेदार बना रखा था तो दच्छिचन भारत दबाने पहुचा दबाने पहुचा तो उसका भाई कांपली के सासक के पाथ चला जाता है कामपली के सासक ओ जीता है और जीतने के बाद जो है वहां से हरियर और बुक का नमक दो विक्तियों को बंदी बना के लाता है अब जब कामपली विजय के बाद जो है दच्छन भारत में अनेक विद्रो होने चालू हो जाता है फिर जैसे की आंध प्रदेश छेतर में प्रोलाए और कपाए दो भाई थे प्रोलाए और कपाए नमक भाईयों ने विद्रो कर दिया मदुरा वाले छेतर में तुगलक सुबेदार था जलालुदीन अहसान इसने भी अपनी सुतंता की गोसित कर दी जो मदुराई वाला छेतर है होईसेलों ने भी सुतंता की गोसना कर दी और ऐसे में कामपलीों ने भी विद्रो कर दिया ठीक है चुकि कामपली को जीत चुका था लेकिन इसके बावजूद भी विद्रो कर दिया इस तरीके से आंध प्रदेश वाले छेत में तमिल नाडू वाले छेत में करनाटक वाले छेत में महराष्ट वाले चेत में सबी जगों पे विद्रो बड़ी तेरी से उभर चुक है जब मुहमद बिन तुगलक का शासन चल रहा था तो इन विद्रोहों को दबाने के लिए मुहमर्द बिन तुगलक ने हरियर और बुक्का को अपना सेना पती बना करके दच्छे भारत में बेज दिया हरियर और बुक्का को कहा से लेकर किया था हो कामपली समराज से तो उनको क्या क्या पहले मुक्त कर दिया, मुक्त करने के बाद सेनापती बनाए और बोला जाओ दच्छण वारत जीत के लाना है तो हरियर और भुक्का जो है इसी दोरान जो है विद्या रंड नामक एक संत थे उनके संपर्क में आए और संपर्क में आने के बाद हिंदु धर्म से दिक्षित हो गए ये अपने आपको हिंदु धर्म में इन्होंने परिवर्तित कर लिया और इसके बाद 1336 AD में हरिहर ने जो है हस्तिनावती राजी की नियू रखी हम पी हस्तिनावती राजी की नियू रखी और इसके बाद यह तीर्थिन की अनुमती से इनके ही जो है प्रभाव में आकर के उसने क्या क्या हिंदु धर्म जोइन किया और हिंदु धर्म के बाद जो है उसने संगम मंस की स्थापना की दच्छिन भारत में तो विजय नगर समराज कब से कब तक रहा है देखो बहुत प्रमुख समराज यह यह विजय नगर समराज है त्यक्ति सायद इसके बारे में यहां पर हो यह भी जन अगर समराज दच्छिन भारत में काफी लंबे समय तक रहा विजय नगर समराज एक बार मैं इसकी टैमिंग आपको बताता हूं यह आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए लोग जो है इस प पूरा टाइम पिरेड रहता है पंद्रा सो पैंसा ठेज तेरा सो चतिस एड़ी से लेकर पंद्रा सो पैंसा ठेज तक रहे चार प्रमुक बंस विजय नगर समराज में आए पहला बंस था संगम बंस संस्थापक कों थे हरियर और बुक्का इसके बाद दूसरा बंस आता है संगम बंस में इसके चार भाग कर दीजे चार बंस जो है टोटल विजय नगर समराज में चार बंस था है पहला है संगम बंस दूसरा है सालू बंस तूसरा है तुलू बंस और फिर है अरी बुडू बंस ठीक है यह चार बंस है तो संगम बंस की स्थापना किसने की हरियर औ अने गोंडी थी ठीक है संगम मंस की पहली राददानी अने गोंडी को बनाया और बाद में बीजे नगर को दूसरी राददानी बनाया ठीक है और इसने जो होईसल राज्य को अपना हिस्सा बना लिया होईसल राज्य को भी अपने राज्य में मिला लिया इसके सासनकाल में बह्मनी और बिजे नगर सम्राज का संगर्स प्रारम हो जाता है, बह्मनी सम्राज अभी देखेंगे, तो बह्मनी और बिजे नगर सम्राज के मद्ध जो संगर्स है, वो इसी के टाइम पिरट पे प्रारम हो जाता है, ठीक है, और कहते हैं कि इसी के समय जो है, बह्मनी सासा क कलाउद दिन हशन बह्मन साहद वारा रायचूर के किले पर जो है अधिकार कर लिया जाता है और रायचूर के किले पर अधिकार करने के बाद जो है ये जो है संगर्स और तीब्र हो जाता है ठीक है इसके बाद दूसरा बुक्का प्रथम पहला सासक है आपका हरियर प्रथम हरियर के बाद उसका बाई बुक्का दोनों बाई बाई थे। उसका बुक्का प्रथम जो है सासक बना और अभिलेखों में इसे पश्मी और दछ्ड़ी सागरों का स्वामी कहा जाता था। बुक्का प्रथम को अभी लेकों में दच्छनी पश्मी साग्रों का स्वामी कहा जाता था बुक्का प्रथम ने मदुरा को विजयनगर समराज का हिश्य बना लिया बुक्का प्रथम ने बेदमार्ट प्रतिष ठापक की भी उपादी धारन की इसके बाद हरियर दोतिय आता है विजय नगर समराज का प्रथम सासक हरियर दोतिय आता है जिसने राजादीराज और राज परमेश्वर की उपादी दारन की चुर्ण है एक यातरी आता है जिसका नाम है निकॉलस के कॉंटी इसी के समय पर आता है विजयनेगर समराज की यात्रा करता है, और तेलुगु कभी स्रीनाथ को संरक्षर प्रदान करने करने वाला वयक्ति यही था, देवराय प्रथमी था, इसी ने जो जो है स्रीनात ने ही हर विलास नामक गृंत की रचना किये ठीक है तो ये जो है आप दियान रखेगा देवराय प्रतम के बाद अगला आता है देवराय दोती है इसने जो है गज वेटकर की उपादी धारण की है और इसके समय ही जो है देवराय द्वती ही अपनी सेना में मुसल्मानों की भरती कर प्रारंब कराता है दो हजार तुर्की धनुर्धरों को सेना में भरती कराता है देवराय के समय ही फारा सीरान का राज़ूत अब्दुर रज्जाग भी बिजयनगर समराज जाता है और देवराय दोती नहीं कभी स्री नात को कभी सारो भाउम की उपादी प्रदान की इसके बाद है मलकारजुन अगला सासाख होता है इसके बाद अगला है बिरुपाक्ष बिरुपाक्ष जो है बिजयनगर समराज और संगम मन्स का अंतिम शाशक होता है बिरुपाक्ष इसके समय में बहमनी समराज द्वारा बिजयनगर समराज की प्रथम बिजय भी प्राप् ठीक है तो सिंगासन पर बैठने के कुछ समय बाद उरीशा के सासक ने इस पर आटमर कर दिया उरीशा के सासक का नाम था पुरसोत्तम गजपती और सालूब नर्सिंग को बंदी बना लिया गया बाद में नर्सिंग द्वारा मुक्ति यासना पर इसे छोड़ दिया गया उद पाद नर्सिंग के बाद जो है बीर नर्सिंग के द्वारा विजय नगर समराज के तीसरे समराज की स्थापना की जाती है तुलूब राजवन्स के तुलूब राजवन्स का संस्थापक होता है वीर नर्सिंग और इसका अंतिम सासक था तिरूमल बीर नर्सिंग के द्वा का महांतम सासक होता है बाबर ने अपनी आत्म गता बाबर नामाने में क्रिशने देवराय के तदकालिन सबसे सक्ति साली सासक के तौर पे स्विकार किया है और इसके टाइम पिरेट पे 1510 में जो है आपको पता होगा कि यूरोपी आ चुके थे पुर्टगाली आ चुके थे और इस समय जो है पुर्टगाली गवर्णर था अल्बुकर्क अल्बुकर्क ने फादर लुई को काली कट में जमोरिन के विरुद युद्ध संदी समझाओता मतकल और मालावर के विरुद एक कारखाना इस्थापित करने के अरुमती मांगने के लिए बिजन अगर अब सम परान होता है इसके दर्बार पे अश्ट दिगज रहते थे अश्ट दिगज इसके इनमें तेलगु साहित्ते का स्वंड काल माना जाता है और इसके दर्बार में आठ महान कभी रहते थे जिनें अश्ट दिगज भी कहा जाता है जिनमें से सबसे प्रमुक विद्वान थे आपके पेंडाना, पेंडाना सबसे प्रमुक दर्वाज विद्वान थे, तेलगुयम संस्कृत दोनों भाषाओं का क्रिश्न राय प्रतम भी विद्वान था, ठीक है, इसके सासनकाल में पुर्दगाली यात्री भारत आता है, जिसका नाम देता है दुआर्ड बार्भोशा और डुमिंगो पायस, ये दो जो है, विजयनगर संब्राज की यात्रा करते है, डुमिंगो पायस और डुआर्ड बार्भोशा, ठीक है, करिश्न देव राय को आंद्र भोज भी कहा जाता है, ठीक है, तो प्रमुक मंदिरों का इसने निर्मार भी करवाया, 1520 AD में, खि इजय नगर समराज के बारे में जो है जो जानकारी है वो यहां से मिलती आपकी ठीक है तुलूब बंस का सबसे महत्तों पूंट सासक इसके बाद अगला शाशा के अचुद देव राय की मृत्यू के बाद जो है अचुद देव राय को उत्राधिकारी बनाए जाता है और इस अपनी सासन सत्ता का सहभागी बना लेता है ठीक है आगे अभी हम देखेंगे जब आप लोग बेहमनी समराज देखेंगे तो बेहमनी समराज के समय जो है एक बहुत बड़ा यूद्ध होता जिसका नाम रहता है ताली कोटा है राक्षिसी तांगडी का यूद्ध है तो इ अमराय के समकालें दच्छन भारत में, अंतर राज जी राजिये, राजनीति में हसटक छेट करना प्रारम कर देता है, और इसके बाद युद्ध प्रारम होता है, जो उस समय बिजयो नगर समराजे था, और विजे नगर समराज के अत्रिक्त अन्य बहुत सारे जो समराज थे चाहे वो एहमद नगर हो चाहे वो वीजापूर हो चाहे वो गोलकुंडा हो चाहे बीदर हो चाहे बरार हो इन लोगों ने क्या क्या एक संग बनाया बह्मनी समराज के समाप्त होने के बाद बह्मनी समराज पांच भागों में बढ़ गया एमद नगर, वीजापूर, गोलकुंडा, बीदर, बरार इन्होंने किया कि एक संग बनाया एक तरफ था वीजानगर समराज, दूसी तरफ था यह संग हो क्या रहा था लगातार वीजानगर समराज, जिसे दच्छन भारत के जो यह समराज थे चोटे-चोटे इनमें इर्शा और गर्णा की भावना थी राम राए द्वारा लगातार अंतर राज्जिये, हर राज्जिये में क्या है हस्तक्षेप किया जाता था भी चुकी बहुत बड़े इस्तर की थी इसलिए पांचो राज्जों ने आहमद दगर, वीजापूर, कोलकुंडा, वीदर और बरार ने संग बनाया और संग बना करके एक ब्यापक इस्तर का युद्ध करते हैं तो इस महासंग के द्वारा जब ये महासंग बन के तयार हो ज जाते हैं लेकिन राम राय किला देने से मना कर देता है इसके कारण से 23 जनवरी 1565 को युद्ध प्रारम हो जाता है और प्रारम होने की जगए जो होती है और राक्षजी तांगडी की जगए जगए कही नामे राक्षजी तांगडी की जगए और पहले कहते हैं प्रारम में बरार बीदर इन सबका इन संग में जो तोपे थी उन तोपो के माध्यम से राम राय की सेना को तबाह कर दिया जाता है और जिसके में राम राय खतम हो जाता है राम राय मर जाता है और इसके बाद विजय अगर समराज को लूटा जाता है और विजय अगर समराज बड़े इस जिसमें एक तरफ महासंग था दूसी तरफ विजयनगर समराज्य था ठीक है इसके बाद आपका आता आरिबुडी बंस आरिबुडी बंस जो है ताली कोटा की युद्धि के बाद विजयनगर का बैभो और सक्तितों समाप्त हो जाती है लेकिन जो है 1570 में तुलूप बंस का अंतिम सासक सदाशिव को अपदस्त कर अरिबुडी बंस की स्थापना की जाती है वेंकट प्रथम के द्वारा 1598 में अपने दर्बार में इसाई पादरियों का स्वागत किया जाता है अपने समराज में धर्म परचार वगेर जागर बनाने की स्वतनता प्रदान की जाती ह और अरिबुडी बंस का अंतिम सासक स्री रंगम तरतिय था और विजयनगर समराज का भी अंतिम सासक स्री रंगम तरतिय था इस तरीके से चार राजवन्स आपके प्रमुग चार राजवन्स होते हैं ध्यान से इनको आपको याद रखना है पहला है संगम बंस दूसरा है स तुलूब बंस तुलूब बंस और अरिवडु बंस नहीं छार वंस हैं। चारों वंसों के बारे में जो प्रमुख जानकारी होनी चाहिए वो मैंने आपको बता दी। यदि विजन अगर समराज के प्रसासन की बात करें तो यहां का प्रसासन केंद्री ये प्रसासन था, सासन रास्तंतरात्मक होता था, राजा को राय की उपाधी कहें दी जाती थी, राजा को राय बोला जाता था, इस्वर के सम्तुल्य माना जाता था, यानि की इस्वरी ये स सब्ता का सुरूप माना जाता था राजा जो है सब्तांक विचारधारा पर जोड दिया जाता था विजन अगर नरेस अपने जीवन पे ही उत्रादिकारियों को नामजद कर देते थे विजन अगर के सासकों में धर्म के मामले पर धर्म निर्पेक्ष नीती अपनाते थे राजा की सक्ति पर नियंतरण बनाने की सब्ते सरवोच सक्ति जो होती थी वो राज परिसद होती थी और यह राज जी के समस्त मामलों में नीतियों में संबंद बनाने के लिए राजा इनसे परमर्स लेता था राज परिसद में एक नायक होता था सामंत सासक होते थे प्रम परिस्त के बाद आती थी और इस संस्था के द्वारा जो है यहां का प्रमुका अधिकारी जो होता था प्रधानी या नाम प्रधानी कहला था राजाय। बादु समूजं का समूज तरा बॉका समूख होता है और जो मिला ग्राम था मिला ग्राम उर में बटे होते थे उर अर्था थे प्रसासन की सबसे चोटी काई गां तो प्रसासन पूरी तरीके से विवाजित था सबसे उपर होता था आपका प्रांत, ठीक है, प्रांत मंडलों में बटा होता था, मंडल आपके कुट्टम में बटे होते थे, कुट्टम आपके बलनाडू में बटे होते थे, कुट्टम को ही बलनाडू बोला जाता था, जिला बोला जाता था, कुट्टम जो है नाडूों म बहुत important है पहले है नायंकार ब्योस्ता ये बहुत पूचा जाता है तो इस ब्योस्ता के अंतरगद विजयनगर समराज के जो नरेस होते थे वो सायनिक और असायनिक अधिकारियों को उनकी विशेश सेवाओं के बदले भू छेत्र दे देते थे जैसे इकता व्योस्ता थी इ सायनिक और असायनिक अधिकारियों को भूमी दे देता था वैसी नायंकार ब्योस्ता के अंतरगद भी विजयनगर समराज के जो राजा होते थे वो अपने सायनिक और असायनिक अधिकारियों को क्या देते थे भूमी दे देते थे ठीक है तो जो भूमी दी जाती थी इस भ अनुवान्सिर हो गई यह द्यान रखे अमरं कहा जाता था अमरनायक कहा जाता था यहां व्योस्ता सेवा सर्थो पर ओर अदारिद थी जो बाद में अनुवान्सिक हो गई इसके बाद अगली है उम्बली पध्धती उमबली पद्धति का मतलब ग्राम में कुछ विसेष सेवाओं के बदले लागान-मुक्त भूमी दी जाती थी इसे उमबली कहा जाता था रत या कोडगे पद्धति से खत भी बोलते हैं युद्ध में सौर प्रदर्शन करने वाले या युद्ध में अनुचित रूप से मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमी को रत्या खत्त कहा जाता था इसके अलाव अगला है कुडगी कुडगी क्या है ब्रामभर मंदिर बड़े भूभाग स्वामी जो भूमी खेती नहीं करते थे वे इस भूमी में अन्न किसानों के पट्टे पर उठाया करते थे भूमी कुडगी कहलाती थी ठीक है इसके बाद अगला है नेक्ष्ट है इस्थानी प्रशासन यहां का कैसा था तो इस्थानी प्रशासन में सभा महाशभा उर महाजनपद, ग्रामीड आदी संस्थाइं होती थी गाहों साडमिक जमीन को बेचने का अधिकार था गाहों सभाय राजकी करों को एकत्रित कर जाता था, गाओं एक बड़ी राजनीती किकाही के तौर पे था, संस्था को नाडु या इसके सदस्थू को नत्यवार कहा जाता था, तीक है एक ब्योस्ता और रहहेद आयंगार ब्योस्ता, पहली ये नैंकार ब्योस्ता दूसरी आयंकार ब्यवस्ता के अंतरगत क्या है एक सुतंत रिकाई के तौर पर प्रत्य गाउं को संगडित किया जाता था और इसमें प्रसासक के प्रसासन के लिए बारह सासकी विक्तियों को न्यूक्त किया जाता था इन बारह सासकी विक्तियों के समूं को ही अहिंगार कहा जाता था ठीक है नैंकार बिवस्था के अंतरगत तो भूमी दी जाते थी आयंकार बिवस्था के अंतरगत गाओं को संगटित करके इस गाओं के प्रसासन के लिए 12 लोगों की क्या की जाती थी इक मंडली बना दी जाती थी, 12 सास की अधिकारीों को न्यूप किया जाता था, इसे क्या बोलते हैं, आयंकार बेवस्ता, तो दोनों बेवस्ता हैं, यह बढ़ी फेमस हैं, नहींगार बेवस्ता, बेवस्ता बिछा जाता है, ये पद अनुवांसिक हो जाते हैं बाद में और एंगारों को बेतन और लगान के रूप में मुक्त भूमी प्यदान की जाती थी इनको भी करमुक्त भूमी दे दी जाती थी कि ये अपना जीवने अपन वहां से कर सके बेतन के तौर पे ठीक है बिभिने प्रकार के बिजनगर समराज में टैक्स लगाए गए थे प्रमुक्त टैक्स की बात करें तो पहला टैक्स है कदमई दूसरा है मगमई तीसरा है कनिकई कत्कम बरगम भोगम वारी पत्तम इराई और कत्यायम ये सारे जो है बिजनगर समराज के टैक्स होते थ बिजयनगर समराज में बिवाह कर भी लिया जाता था बिजयनगर समराज में बेस्वाओं से प्राप्त कर जो है पुलिस को बेतन के लिए दिया जाता था सिष्ट नामक कर भी आये का प्रमुक सुरोत होता था तो बिभीन प्रकार के यहाँ पर टैक्स लिये जाते थे बिभीन प्रकार के सिक्के भी देखने को मिलते हैं बिजानगर समराज में सोने के सिक्के और चांदी के सिक्के ट्हज़ें अगर संवराज चांगर को समाज को सांगर के समाज की बात करें तो बीजयनम्राज में जे समाज वा सास्त्री परंपरा trail यहां पर सास्त्रीय परंपराणे थी। वम्रस में चाँआ दर्शार उंके विशेशा «दिकार प्राल्पते था। बाकी विशेस अधिकार प्राप्त थे वे सूद्र थे जो उची जाती के लोगों को विशेसाधिकार हड़ा प्लिया जाता था जो सूद्र वर्ग था उची जाती के द्वारा उनके विशेसाधिकारों को समाप्ति किया जाता था दास प्रथा का प्रचलान यहां पर देखने बन सकती थी, भविश्य वक्ता बन सकती थी, अंग रक्षिकाय बन सकती थी, सुरक्षा कर्मी बन सकती थी, लेकाधिकारी बन सकती थी, लिपिक बन सकती थी, संगीत कार बन सकती थी, तो यहाँ पर इस्तिरों की दसा बहुत अच्छी थी, विजनगर समराज में, विजनगर स सम्राज में देहुदाशी प्रथा प्रचलित थी देहुदाशी प्रथा के अंतरुगत inexpensive के पूजन के लिए our बेतन के लिये इस च्टरियों को रक जाता था इन्हें बेतन भी दिया जाता था इस समझ में परदा प्रथा भी देखने को मिलती है परदा प्रथा देखने को नहीं मिलती है विजन अगर समराज में परदा प्रथा देखने को नहीं मिलती है विद्वाओं के इस्तिति यहां पर भी दैनिय थी ठीक है सती प्रथा भी प्रचलित थी यहां पर लिंगाय संप्रदाय क विद्वाओं को जीविती दपना दिया जाता था ठीक है तो यहां पे सती प्रथा की भी इस्तिती देखने को मिलती है इसके अलावा युद्ध में जो लोग जाते थे युद्ध में जाने वाले लोगों को एक विशेष प्रकार का पैर में कड़ा पहनना होता था जिसको हम जो था वो महानौमी का तेवहार था और विजयनगर समराज के काल में यग्यान नत्य का विकास हुआ ठीक है इसके लोग लिपाक्षी कला का विकास हुआ यक्षणी सहली का विकास हुआ लिपाक्षी कला एक तरीके की चित्रकला सहली है जो कि विजयनगर समराज में सुतं विवाह पुछलिद था और वेश्यकशा बृत्ति भी धरी बड़े इसतर पर यहां पर देखने को मिलती है विजनगर सम्राज में नंदीता घडी लीपी का प्रियोग होता है यहां पर नंदीता गडी लीपी का प्रियोग होता है उसमें ही तोप का प्रयोग किया जाता है वीजयनगर समराज में पहली बार ठीक है? इसके बाद एक यूद होता है आपका वीजयनगर के सासक डेवराय प्रथम और वेहमनी राजविश के सासक फिरोज सा के बीच पुस्तक जो है यह प्रमुक पुस्तक है जो है बीजे नगर समराज जो है प्रमुक पुस्तक जुए बीजा नगर समराजी के सासक क्रिश्ण देवराय के दोरह लिखी गई है इसके अलावा कुछ अन्य जो रसनाकार सहित्यकार रहते हैं एक है बिरुपाक्ष बिरुपाक्ष ने नरायन विलास नामक पुस्तक लिखी है कृष्ण देवराय ने अश्ट दिगुजों से आंध्र कभीता का पितामय भी कहा जाता है अश्ट दिगुजों को इसने अपने स समराज का काली कठी था और नंदितिम परिहरन में नंदितिम एक रचनाकार है उन्होंने परिजात हरम की रचना की नन्या ने महाभारत में तेलगु भाशा का अनुबाद प्रारम किया बीर भद्र जो कालीदास रचित अविजान सकुंतलम और तेलगु भाशा में इसका किया हरिहर ने स्वंड बारह सिक्कों और रहनुमान के गरूण आद आय्द की आकरती देखने को मिलती है सदा session ray के सिक्कों में लक्षमी रानाई की आकरती को देखने को मिलता है तुलूब बंच्के सिक्कों पर बैल गरूण ऊशा महेस्वर वे यंकिंटेस बालक्रिष्न आकरतियों का अंकत देखने को मिलता है वीजय नगर समराज में सबसे अदा जो चीज एक्सपोर्ट की जाती है विव cyclis का सती हुThere i अब ही आपका मुगलकान बेचा हुआ है है लेकिन ये समय से पहले ही हो जाएगा यहां तक उम्मीद है छह साथ वजे आपका कंप्लीट हो जाएगा है समझ में आ रहा है कुछ की नहीं है आवल नहीं आ रहा है क्यों मजाक कर रहे हैं कब पढ़ा था यह सारी चीज़ें भीजय नगर समराज युगरा पढ़ा था आपने इस दिमाग तो हैं कर रहा होगा क्यों आपका तो नहीं कर रहा है इनका कर रहा है आपका हैं कर रहा है कि नीद आ रही है नहीं रात में सुझ नहीं है कि निदे के मौमिनन सा सकते एक अपब प्छोड़ी सब इस थी इसके थी विग्ता करूर से बिल और अपब इसले थे थे था थे थी पाबहा शालेजमेंट की उनके पेजि़ों पर निदे जनब वो ज़ों पूदा है वक भी को पर गोता है। हम जोड़ नेगी जब समाइप जैसा होता है। आपको भी पते चलता की कैसा सा सके। वक कर दो नेक्स टाइप हमनी सम्मराज में और हृए। फजी और शप मनें जोड़ दो अब हम इसा हुआ होता हृए। तद कालीन जब समाद जैसा होता, अब अब भी संबीदान नहीं होता, तो आपको भी पता चलता कि कैसे सा सके, ठीक है, पहले ऐसे दस्तवेज नहीं होता थाना, कोई भी राजा है, पराचेन काल में भी यही हुआ है, पराचेन काल में बहुत धर्म को सरक्षड दिया गया, कोई सहयो धर्म को सरक्षड दे रहा है तो राजा यही करते हैं सासक धर्म और राजनीत एक दूसरे से अलग कभी नहीं हो पाई है यह तो संभिदान ने धर्म निर्पेक्ष राष्ट चुन लिया नहीं तो अभी भी कोई न कोई धर्म होता जो प्रभावी होता आपके देश में बरतमान अधुनिक काल में बहुत सारे देश हैं जो कि धर्म युक्त देश हैं पाकिस्तानी देखे इसलामिक का राष्ट है साथी अरेविया को देखे इसलामिक राष्ट है भारत एक धर्म निर्पे एक राष्ट पर रह रह रहे हो तभी आपको धर्म नहीं समझ में आए रहा ना दर्म का मात तो और दुनिया भर की उछ रंकलता है जिए को एक धर्म युक्तराश्ट में रह रहे होते तो यह सारी चीज़ें नहीं होती तो समय राश्ट जो होता था राजा का धर्म मात्तपून होता था ठीक है चलो भावनिसमराज तो अ कहां है कहां चले आया याभी थोड़ना आ गए वहां पर अब बात करते हैं ब scout अलेंगा शर्चा करेंगग तेम्यसम्राज्यlichkeit तो चलिए अब बैमनी समराज तो मुहमर बिन तुगलक ने दच्छण में जो उसकी समराजवादी नीती थी तो समराजवादी नीती का जो अनुश्राण कर रहा था उसने कई सारे छेत्रों पर अधिकार किया और अधिकार करने के लिए यहां पर एक अधिकारी उसने न्यू प्राइब करें और साथ ही जो सेना की टुकडिया हैं उन्हें संगटित करके रखें और यह अधिकारी दीरे क्या थे बहुत मजबूत होते चले गए दचन भारत में और जब तुगलक काल के अंतिम समय में विद्रो प्रारम हुआ तो बिद्रो प्रारम होने के बदभ का फाइदा उठा करके इन्हों भी भिद्रो करना चालू कर दिया और आपको जैसरा की पता हो कि पिर इस विद्रो के दारान दालता बाध में को पराजित किया गया दौलता बाध पर जो है नेता चुन लिया इसमाइल जो है अमीरों के संग का प्रमुक्व्यक्ति बन गया और इसी में से जो है एक प्रशन था जिसका नाम था जफर खां जफर खां ने जो है आगे चल करके यही जफर खां अलाउद दीन हशन बह्मन साह के नाम से 1346 में जो है बह्मनी संग के जो अलाउद दीन हशन बह्मन साह के नाम से बैठता है बह्मनी संग्गु भी बहते हैं एक नाम इसका असन गंगु भी देखा जाता है तो दिल्ली सल्तनत में मुहम्मद बिन का शाषनकाल चल रहा था उसी दोरान इसने वह्मनी संग्राज के स्थापना की और इसने जो है कंधार कोटगिरी कल्यारी वीदर गुल बर्गा और दाबुल जैसे छेत्रों पर अधिकार कर लिया इसके बाद जो है इसका पुत्र आता है मुहम्मत प्रथम हसन गंगु का पुत्र था और इसका शाषन विजन नगर और तिलंगाना के साथ लगातार युद्ध करते करते मुहमत साह प्रथम लगातार विजन अगर समराज और तिलंगाना के साथ युद्ध में लगा रहा और तिलंगाना की युद्ध में कपाय नायक को पराजित भी किया तिलंगाना के राज सिंगाशन को जो है अपने साथ मिला लिया तिलंगाना वाले छेत्र को इसके बाद जो है इसका अगला बेटा आता है वो है मुहम्मद शाह प्रथम इसे मुहम्मद प्रथम भी बोलते हैं इसने संपूर बह्मनी समराज को चार प्रांतों में विभाजित कर दिया ठीक है चार प्रांत कौन कौन से हैं पहला है दौलताबाद दूसरा है बरार तीसरा है वीदर प्रियोग हुआ था जिसने रच्छा संगठन में नई किरांती पैदा हुई तो यह चीद ध्यान रखेगा कई बार आप लोग को लगता कि बाबर ने किया तो बाबर ने भी प्रियोग किया लेकिन बाबर से ज्यादा पहले जो है इनों ने इसका प्रियोग किया इसके बाद ताजुदिन फिरोच वहमनी समराजी का सबसे बिद्वान सासकों में सेख था और विदेशों से अनेक बिद्वान इसके दर्बार में आते हैं और ताजुदिन फिरोच के द्वारा ही भीमा नदी के किनारे जो है फिरोजाबाद नगर की निउडाली गए थी इसके बाद सिहाब उद्दिन एहमत प्रथम इसने राधदनी गुलबरगा के स्थान पे बीदर ले गया राधदनी को और राधदनी का नाम मुहम्मदाबाद रखा और इतिहास में एहमत सहाब अली संत भी से कहा जाता है इसके बाद अगला है महमूद गवां महमूद गवां जु है अफाखी रानी मूलका था प्रारव में एक व्यापारी था बैमन सल्तानों में हुमाईो के प्युत्र निजामुदी नहमत का अलभयस खोने के कार से सनरचक बन जाता है और परसासनिक परिस्द का इसने निर्मार किया और महमूद गवा भी इसी प्रिसास्निक परिसत का सदस्च रहता है और बाद में जो है ये महमूद तरती के राज रोहन के समें महमूद गवा प्रदानमंत्री बनाये जाता है और महमूद गवा को खुआजा जहां के उपादी मिलती है और महमूद गवा ने चार प्रांतों में बह्मनी राज विवाजित था उसे आठ पराजितों में विवाजित और किलांतर में religious by पूरी तरीके से पतित हो जाता है समांप्त हो जाता है जिसके समांप्त होने का फेला करण यहरे जो साषक थे पर यहां पर पहली बात आपस में ही इनका अंतर विरोध रहता है, इराणी, अरब, तुरकों आपस में जितने भी अन्य अन्य प्रकार की जातियों के तोर पर बिभाजित रहते हैं, सुल्तान फिरोज का हिंदूओं की तरफ विशेष जुकाव रहता है, सुल्तान सिहाबु और समराज में लगतार युद्ध होते हैं बह्मन समराज की आंत्रिक सडियंत्र और एकता का भाव हो जाता है तो इस तरीके से 1490 में बीदर बीदर साही का प्रभाव स्थापित होता है प्रांती तरफदारों ने अपनी स्वतंता की गोशित कर दी और अंतो गत्वा बह्मनी समराज से अलग होता है बरार के बाद बीजापूर में आदिल साही रहती है सीवाजी के टाइम पिरट तक आदिल साही चलती है अहमद नगर में निजाम साही की स्थापना होती है और वीदर में वरीज साही की स्थापना होती है तो इस तरीके से आपका ये पूरा का पूर ठीक है तो बरार वाला है बरार में इमाद साही रहती है बरार में इमाद साही राजदानी एलिचपूर गावलगड़ भी बोलते हैं सरपतम बहमी समराज से अलग होने की गोशना करने वाला बरार ही रहता है दो राजदानिया रहती है बरार की पहले यह गावलगड़ और द दूसरा आपका अलाउदीन इमाज शाह, दर्या इमाज शाह, ठीक है, इसके मंत्री को तूफाल, बुराद इमाज साहे बोलते हैं, इसके मंत्री द्वारा इसको जो है, गरिफतार कर लिया जाता है, और अंतोगर्वा कैद कर लिया जाता है, और फिर बाद में 1574 में एहमद अगला है गोल कुंडा, गोल कुंडा में कुतुप साही होती है, कुतुप साही की रादधानी गोल कुंडा होती है, गोल कुंडा के कुतुप साही का संस्थापक कुली कुदुप साह होता है, गोल कुंडा में सही त्यकारों की बौधिक क्रिड़ा इस्थिली के तौर पे भी गोल कुंडा को हम जानते हैं, आंदर प्रदेश की रादधान की लोंगडी भी कहा जाता है इसको दक्कन की लोंगडी भी कहा जाता है इब्राहिम आदिल साहद दोती ने वीदर पर आक्मण किया 1619 में वीजापूर में इसको सामिल कर लिया ठीक है तो बरार जो है वह अहमद नगर पर सामिल हो जाता है और वीदर जो आपका है वह वीजा समराज यह दोनों समराज हमारे यहां पर हो गए इसी दोरान पूरे भारत में धार्विक क्रांति का फिर से उदय होता है जैसे हमने मद्द काल में देखा था कि मद्द प्राचीन काल में बहुत दौर जैन धर्म और विबिन्य संपरदायों के द्वारा जो है उसी समय पर भा में मद्द काल में बड़े इस्तर पर भक्ति और सूफी अंदोलन का प्रारम होता है पहला कारण मद्द कालीन समाज यह रूडिवादी हो चुका था समाज में आडंबर ही आडंबर आ चुके थे कुरूतियां आ चुकी थी हिंदू मुस्लिम बहुत और सभी दर्मों में खतम हो चुकी थी समाजिक भेदभाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया था वाड़ ब्योस्ता का सुरूप बड़ा जटिल हो गया था जाती ब्योस्ता बहुत कठोर हो गई थी अनेक समाजिक बुराइयां समाज में मैलाओं के स्थिति बहुत थी दुल्लिब होती जा रही थी सासक वर्ग हत्याचारी हो गया था धर्म परिवर्तन बड़े स्थर पर हो रहा था जिसके कारण से आम जन में निराशा की भावना का उदवावना वह रही थी ऐसे में भारत में बड़े स्थर पर शूफी और भक्ती अंदोलन का प्रारंब होता है शूफी और भक्ती की बंदनों में सिथिलता आती है, विचार और कर्म दोनों इस तरों पर समाज का उन्यन का काम करता है, तो इस तरीके से सबसे पहले हम सूफी अंदोलन को समझेंगे, तो सूफी अंदोलन जो है, इसकी उत्पत्ति जो होती है, सूफी सब्द जो है, ये सूफी अंदोलन एक है टौक्त प्राम को सुफी संतों घृट में अग्मन होता है ओर यह जो है आक अरक भारत में बिभिन्य चैत्रों पर अना प्रारम करते हैं दो सुफी वाद और इंदोर्म किया Oh और ये इसलाम के अंदर एक सुधारवादी अंदोलन था हिंदु धर्म के अंदर सुधारवादी अंदोलन भक्ती अंदोलन इसलाम धर्म के अंदर एक सुधारवादी अंदोलन के तौर पे सूफी वादी अंदोलन ठीक है तो राबिया और महसूर विन हिलाल ये दो परसंद किया गया ठीक है तो सूफी सिलसिलों का प्रारंब होता है और एक एस और बाद पर बल दिया इन्हों ने तो भारत में सूफी सिलसिले का प्रारंब जो होता है महमूद गजनवी के आगमन के साथ ही होता है भारत में जब महमूद गजनवी का आक्मन होता है तो महमूद गजनवी के साथ ही सेख इसमाइल पहले संतिते जो लाहोर आते हैं और इसके बाद जो है इनके बहुत सारे सेख इसमाइल के उत्रादिकारी होते हैं सेख अली बिन उस्मान है ना उनके द्वारा जो है दूसरा है बेसरा समू बसरा समू वो है जो इसलामी कानूनों पर विश्वास करते हैं इन्हें बोलते हैं बसरा समू बेसरा समू वो है जो इसलामी कानूनों पर विश्वास नहीं करते हैं और यह घुमक्कर संत होते हैं सूफिवाद में दो समू है पहला है बसरा समू और द यह मुस्लिम कट्टरवाद या इसलामिक कट्टरवाद का त्याग करने की बात करते हैं यह इसलाम धर्म में धर्म और कुरान के महत्य को तो स्विकारते हैं लेकिन कर्म कांडों के कट्टर बिरोधी होते हैं कर्म कांडों का जो इसलाम धर्म में कर्म कांडों की बरोत्री होत एक एस्वर वाद में विश्वास करते हैं इस्वर में एक ही इस्वर को ही सब कुछ मानते हैं त्याग और प्रेम के द्वारा इस्वर को प्राप्त किया जाता है यह चीज यह इस पर बलप्रदान करते हैं सूफी संत्य द्वारा इस्वर को प्रेमी माना जाता है इसी प्रेम में भक्तित्याग प्रेम अहिंसा उपासना संगीत संगीत को साधन बनाया जाता है तो संगीत को इस्वर की प्राप्ति का भी महत्यपूर्ण साधन के तौर पे स्विकारत है ठीक है तो सूफी उपासना पद्धती के अंतरगत देखें तो इनकी जो उपासना पद्धती उसे जियारत बोलते हैं, जियारत में सूफी संट जो है दर्गाहों में नाच और संगीत के माध्यम से अपनी प्रेम और वक्ती को प्रस्तुत करते हैं और विशेश रूप से कब्बालियां और जिक्र, और समा आउरूप आसना करते हैं तो कई जगे पे आप देखते हैं कबालिया जहां पे भी जाएंगे सूफी संतों की दरगाओं में कभी आप लोग निजामुदीन अवलिया की दरबार जाईए वहां पे देखिए तो कबालियों को समाओं को इनका प्रमुक्त प्रवावद दी जाती है इसमें अब जो प्रमुक्त सिल्सिले थे पहला सिल्सिला है चिस्ति सिल्सिला कई सारे चिल्सिले कई सारी धाराएं रही इसमें पहला सिल्सिला है आपका चिस्ति सिल्सिला के संस्थापक जो थे अब्दूल अबदाल चिस्ति थे चिस्ति सिल्सिला के संस्था सर्फ त worthy जो सिलसे रे सेंख अरुन के दौरा और जो है इनों ने इनके दौरा जो है इस भार्मश्यों के अदियुद्ग हारु किया जाता है और मुख रवफ पे छिस्ति सिलस 거야 की मोनि दौर किया जाता है मौनिद्दिन चिस्ति के गुरू थे से खारून और इनके द्वारत के बाहर चिस्ति सिल्सिला की शुरुआत की जाती है अबुल अब्दाल चिस्ति के द्वारा और भारत में मौनिद्दिन चिस्ति के द्वारा की जाती है ठीक है तो यह हमें ध्यान रखना चा है मुखतार पे इसको तो मुएनिदीन चिस्ती के बाद जो है बक्तियार काकी जो मुएनिदीन चिस्ती के सिस्ते थे फिर इसके बाद बाबा फरीद का नाम आपने सुना होगा बक्तियार काकी के सिस्ते थे और फिर निजाम-दीन आउलिया ये बाबा फरीद के सिस्ते तो च मेरे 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 बनाए गयी आजमेयन strips की दर्गाह जिसमें अकeर अपर जाता रहता था और भी लोग यहां पर जाते हैं इक जिस्थियो के चौहान है ना और मुगल समराट अकबर जो है इनकी दर्गाह पे लगबग दो बार पैदल यात्रा करता है तब ही जो आपको पता है उनका बेटा जो है जहां गिर जिसका नाम सलीम रहता है तो इनी की दर्गाह पे जाकर के इसी मन्नत से पैदा होता है इसलिए नाम हो काकी थे बक्तियार काकी जो आपके मुईनदीन चिस्टी के सिश्ष्ट थे और इल्टुत मिसके समय भारत आये थे इनकी उपादी जो है कुतुब अकबात रही से सालिकी सिराजु अउलिया कईसारी उपादी और इनके सिस्षबाबबा परिद थे सेख परिद भी बोलते ह इन्ही के नाम पर कुत्व मिनार का नाम रखा गया ठीक है तो चिस्तिस सिलसिला के प्रमुक्सन थे बक्तियार काकी कुद्बुत दिन बक्तियार काकी तो जो आपकी कुबत अलिस्लाम मस्जिद है वो भी इन्ही के लिए है और कुत्व मिनार भी इन्ही के इनका जन्म फरगन में गुरंगर प्रिणे में मुल्तान में हुए चृष से निजा वोधिन ऑलिया वर उठप्रडेश में हुआ मुरत दिली में हुए इनके सिस्ष का नाम अमीर खुसरो है, अमीर खुसरो के अलावा और भी बहुत सारे इनके सिस्ष थे, आपका जैसे सिराजुद्दीन उश्मानी, सेख बहुराउद्दीन गरीब, निश्रुद्दीन चिराग दिलवी, ये सारे इनके सिस्ष थे, ठीक है, नामुद्दीन साथ निंके संब्बन एच्छे नहीं थे निजामुदीन उल्या को मेह्मूद ईब इलाही या सुल्तान ईब भी कहा जाता है निजामुदीन उल्या ने सुलहay qualify की सिध्धान्त भी दिया था इन्होंने और निजामुदीन उल्या िआ चिस्ति सिल्सिला से जुड़े हुए थे एक प्रـमुक्ते सेख सलीम चिश्ति सेग सलीम चिश्ति साक़ा के अन्तिम संत थे ठीके अरब में रहे और फिर सेak उलिंथ की पदीवी इनको मिली 24 बार इन्होंने मक्का की यात्रा की मुगल समराथ अकबर के समकालीन थे इनके आसिरबास से अकबर का पुतर सलीम का जन्म होता है इसी कारण से अकबर ने इनका नाम सलीम के नाम से रखा और इनका मकबरा जो बनाए गया है सेम सलीम चिस्ति का सेख सलीम चिस्ति का मकबरा है पतेपूर सीखे में तो इए होगी आपका चिस्ती सिलसिला और आपका सूहुरा वर्धी संपरदाय सूहुरा वर्धी संथापक थे सहाभुत दीन सूहुरा वर्धी भारत में 35 यह संतक की ई बहुत्दिन, जगारिया, इल्टूतमिस , कुबाचा, वारा, बाबा, फरीथ के समकालीन थे इन्नोंने मृल्तान को अपना सिक्छा का केंदर बनाया और इल्तुतमिस ने जगारिया को सेख अल इसलाम के पद भी दिया इसके बाद जो है इन्होंने 36 बार मक्का की यात्रा की इन्होंने जो है इन्हें प्रधान काजी का भी पद मिला सुरावर्दी संत जो है सेख मुसा सदेयों इस्त्री के वेस में रहते थे और नित्य और संगीत में अपना समय वितीत करते थे तो सुरावर्दी एक संत थे सेख मुसा के नाम से जाने जाते थे इस्त्री वेस में रहते थे और नित्य और संगीत करते थे इसके बाद अगला है फिर्दावसी सिलसिला, सुहरावर्दी सिलसिला के बाद फिर्दावसी सिलसिला, तो इस सिलसिले के स्थापना से एक बदरूत दीन ने की, इनका कारच्छेतर बिहार में था, और यह सिलसिला सुहरावर्दी सिलसिला की एक साका है, इस सिलसिला के प्रम हरे रंग की पगड़ी पेहनते थे, पगड़ी में लाल गुलाब का फूल भी लगाते थे, मुगल, साशक, दारा सिको भी इसी सिलसले का नुए आई था, दारा सिको कादरी संसास से जुड़ा हुआ था, इसके बाद लोदी सुल्तान सिकंदर लोदी साखा की मगदूम जिला संप्रदाय के ही जो मियामीर थे इन्होंने ही गॉल्डेन टेंपल की नियू रखी थी ये भी ध्यान रखिएगा कादरी संप्रदाय का विवाजन दो संप्रदायों में किया जाता है बाद में पहला है रज किया दूसरा बहाविया ठीक है इसके बाद नक्सबंदी सिलसिला तो इसकी स्थापना अकबर के काल में होती है नक्सबंदी सिलसिला की ख्वाजा बाकी बिल्लाह के द्वारा की जाती है सेख अहमत सर्विंदी इस साखा के प्रसेशन थे और मुहजित अफगानी के नाम से जाना जाता है जहांगीर सहरिंदी का सिस्थ था सूपियों में चेस अगला अगला है अगला है चली के ॆट लत घर नहीं का बढ रहे थे का क्रणक़ बढ़ रहा था कमा कर रहा था को इसको जो है उससे प्रशनात्मक परिवर्थन करने के लिए मद्यकाल में भक्ति अंदोलन का उद्वा होता है विकास होता है इसका तो हिंदु जीवन का मूल उद्दे से मोक्ष की प्राप्ति करना और मोक्ष की प्राप्ति के लिए तीन मार्ग बताए गए तीन मार्गों से और इसके बारे में से कर्म की जो प्रमुखता है वो गीता में बोली गई कर्म में कर्मांडे वाधिकारस्ते की बात जो की गई है यह गीता में की गई गीता में बोला गया कि विक्ति को अपना कर्म करना चाहिए फलकिक्षा नहीं करना चाहिए ग्यान की बा मोक्ष की प्राप्ति को ले करके ही चलाए गया यह अंदोलन है जिसमें कर्म ज्ञान और भक्ति तीसरा जो पद है भक्ति को ले करके प्रमुक्ता दी गई तो मोक्ष की प्राप्ति के लिए भक्ति को प्रमुक्ता देने वाला पहला अंदोलन जो है आपका बक्ति अंदोलन जो की मद्द्यकाल में चलाए गया भारत में भक्ति अंदोलन का इतियास बहुत प्राचीन है बेदों से इसका प्रारम होता है लेकिन मौरोत्तर काल में भागवत और सहयवपंथ भी भक्ति प्राधालित थे गौतम बुद्धि की पूजा प्रारम हो जाती है महायान काल में जब ही नियार और महायान पर बहुत धर्म विवाजित होता है तो महायानी जो है गौतम बुद्धी की पूजा प्रारम कर देते हैं और भक्तिकाल जो है एक तरीके से सुधारवदी अंदोलन था ना कि कोई पर्टिकुलर कोई एक भक्ति अंदोलन एक सुधार्म के अंदर सुनुद्ध जो होता अधवारत में यह सुधार्ए में घबारवज जो घौन करता है पहले चारण की संकाड़ार्रे अध्वयत वाद के प्रवर्तक थे ठीक है तो संक्राचारी के द्वारा दच्छिन भारत में भक्ति अंदोलन का प्रारम किया जाता है इसके बाद जो है जो तमिल में बैशनों संत थे अलवार और नियानार नियानार सैव संतों होते थे दच्छिन भारत में और अलवार जो होते थे ये बैशनो संतों होते थे उनके द्वारा अलवार और न्यायनार संतों के द्वारा क्या किया गया बक्ति अंदोलन का प्रचार किया गया बड़े सतर पर बक्ति अंदोलन दच्छिण भारत में प्रारम हुआ संक्राचार के द्वारा प्रारम किया गया और फिर बैसनों संत अलवारों के सबसे पहली बात ये धार्मिक विचारों की धार्मिक विचारों को तो स्विकार करता है लेकिन ये जाति प्रथा का विरोध करता है जाति प्रथा चुक्कि उससे में बड़े इस्तर पे थी तो भक्ति अंदोलन जाति प्रथा का विरोध करता है ये मनुष्य और इश्वर के करने की बात करता है इसके अलावा इसके द्वारा भक्ति को राधना का उच्चतम सुरूप माना जाता है इसके अलोक में कर्मकांड मूर्थी पूजा और तिर्थाटन आधिकी निंदा की जाती है यह मनुष्य की सत्ता को सर्वोपरी मानता है यह अंदोलन भागवत भजन को समाने अंदोलन इस सबसे जातिगर समाजी कार्थी कुरूतियों को खतम करने का प्रयास करता है एक सुधारवधी अंदोलन के तौर पे सर्वोपरी रखता है तो बहु देवाद को प्रमुगता नहीं दी जाती है भक्ति मार को आनन्द दिया जाता है आडंबरों अन्द व प्रकाण्द सबस्कूर्द फ्रति अकार्सन के लिए लगे सब्सक्रारय कॉत Human के समाज समाज संक्राचार प्रणूंक त्इंदोल्ण करी만 तोड़ियों क्यों एफ 폭ू ? हुआ यहां पर बहुत सारे संथ थे जो कि दच्छन भारत में बक्ति अंदोलन से जुड़े थे जैसे कि संक्राचार संक्राचार पहले संथ थे फिर रामानुजाचार फिर माधवाचार निंबार्क अलवार संथ न्यानार संथ संक्राचार की बारे में बात करेंगे पाषान करते हैं उपन इस्दों पर बल देते uh बेदांगों को सरवपरी बनातें और ये नौा ऑंबर्ध धर्म की स्थापना करते हैं तो यह जगत को मिथ्था कहते हैं कहते हैं जो जगत है यह ब्रम्बांड है यह मिथ्या है इस्वर ही सत्य है अद्वैत वाद की बात करते हैं और ब्रह्म की प्राप्ति के लिए ज्यान मार्क पर बल देते हैं कि यदि आपको ब्रह्म की प्राप् इनाल लिखायाम प्रचन भूर्वास पूरे भारत को आध करने के लिए इनके बाती वैसे इन्होंने ज्यादा पीड बनाएं लेकिन चार प्रमुक्त पीड है पहला है जोसी पीड इसको हम जोतिर मैं पीड भी बोलते हैं जो कि बद्रीनात उत्रकंड में विश्नु भगवान को समर्पित है दूसरा पीड जो आपका है इसको पूरी बोलते हैं पूरी पूरी म सार्दा पीड जो है द्वारका गुजरात में भगवान कृष्न से जुड़ा हुआ पीड है इसके बाद स्रंगेरी पीड स्रंगेरी पीड मैसूर पे इन्होंने इस्थापित किया जिसे करनाटक के नाम जानते हैं भगवान स्यू को यह समर्पित है तो एक है आपका बद् इन्होंने कांची मुर्म पीठ को भी स्थापित किया तो पहले आपके संत हो गए रामनुज अचार इनके द्वारा चार पीठ है याद रखेगा पूछा जाता है अगले रामनुच रामनुच का जन्म आंद्रप्रदेश में तिरूपती में हुआ था ठीक है इनके यह कहते थे कि भक्ती मार के माध्यम से मोख्श प्राप्त किया सकता है रामनुज विश्ष्ट्व अद्वयत द्रशन के बिरोद की प्रत्क्रिया में है इनका कहना है कि इष्वर में जो ब्रंभ जीव जो जगत है तीनों का विश्ष्ष्ट संबंद है तीनों अलग लग संक्राचारनी क्या कहा जगत मिध्या है जगत कुछ नहीं है सब कुछ इश्वर है एक ही है जो सब सब्सक्राइब निर्गुण नहीं ब्रम्भ के उपासना करके गए है लेकिन राधवन उजाचार arrangements कहते हैं कि ब्रम्भ है और जो जीव है यानि हम और जो जगत है जिसमें हम पूरा जीवन जी रहे हैं यह तीनों का एक दूसरे के साथ विशिष्ट संबंद है इसलिए इनको बोलायाता है विशिष्टा द्वैत बात ठीक है तो इनों तो सूत्र भाष लिखी है बागवद गीत पर टीका लिखा इन्होंने नियाय कुलिस की विरचना इन्होंने की है दच्छन भारत में बक्ति अंदोलन की शुरुआत रामनुजने की थी रामनुज को दच्छन भारत में विश्णु का अवतार भी कहा जाता है ठीक है तो यह मत क्या था द्वैतवाद इनका दार्शनिक मत था द्वैतवाद मादवचार ने क्या किया द्वैतवाद के स्थापना की तो इन्हों ठ्रस्त ही इने पूरा जगत जो है ब्रम्भ और नरायन से अलग है निए डूसरा जगत है यह आत्मा और परमात्मा को अलग अलग मांते हैं दॉनों को एक ही नहीं मांते हैं। और अद्वैतवास में सबकुछ है है हम सब एक निर्गुर प्रम्भ को सब माना गया है यहाँ पे आत्मा अलग चीज़ है और प्रमात्मा अलग चीज़ है और इन्होंने भक्ति मार्ग के माद्धyum से मोख्छ प्राप्ति के मार्ग को सर्वुप्रम इनों ने बताया कि कर्म ग्यान और भक्ति तीनों के माद्यम से हम मोक्षी प्राप्ति कर सकते हैं करनडभासा में इनों अपने अधिकान्स उब्देश दिये उनके उब्देशों का जो संकलन है वह सूत्र भाष्य में किया जोकि जय है तीरत्धि नट्राण किया soi माद्र करन भाऊ निमबार कजन बेलारी जिला पर हुआ मद्राश नहीं निए अधेरश्चा विचार का स्वगुण्य भक्ति धारा के समर्थक थे कृष्ण को संकर का उतार मानते थे, इन्होंने द्वैतवाद एवं अद्वैतवाद दोनों सिध्धानतों को मिलाकर द्वैता अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया, ठीक है, निमबार्क को सुदर्शन चक्र का उतार माना जाता है, इन्होंने दस लोकी सिध्धानत, रत्न विष्णू के भक्त थे विष्णू की पूजा करते थे और ऐसा मानते थे कि विष्णू की पूजा से ही मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है टोटल बाराय अलवार संत देखने को मिलते हैं बाराय अलवार में से कुछ पल्लाव देश में थे कुछ चेर देश में थे कुछ देश में चार संते थे अलवार, पहले थे पोय गई, बुत्तार, पेलेयावार, तिरुवा मलाई, इसके बाद चेर देश में थे कुल सेखर, एक मातर संते थे चेर देश में, पांडे देश में चार थे, नमालवार, मदुरकभी, पेरियाल, अंडाल, अंडाल एक मातर महिला संती और चोल देश में तीन थे आपके जिनका नाम तर तोंडरिकोव पोटी आपका तीए पावन मियंगल गई ठीक है तो यह आपके टोटल जो है आपके बारह कुल अलवार संतों की बात की गई है नैनार संत स्यूभक्त होते थे इनकी संक्या 63 बताई जाती है नैनारों के वक्ती गीतों को देवारम के नाम से संक्लित किया गया है प्रमुख नैनार संतों की बात करें तो तीरुग्यान संबंदर आसुंदर भूती मरिका बचार निरुंबा बारुकुस्सुगू यह आपके जो है नैनार संत के ताउर पे थे ठीक है तो यह आपके टोटल हो गए दच्छिन भारत में जो भक्ती अंदोलन का सुरूप था जो की सातवी से बारवी सताप्दी तक देखने को मिलता है बारवी सताप्दी से सोलावी सताप्दी तक उत्तर भारत में भक्ती अंदोलन का रूप देखते हैं हम लोग जिसमें प्रमुख संतों के तोर पे रामान में वक्ति अंदोलन के प्रणेता के तौर पे रामानंद तो रामानंद का जन मिलाबाद में हुआ था प्रयाग राज में संपरदाय क्या था इनका स्री संपरदाय से थे इन्हें रामानंदी संपरदाय भी कहा जाता है कारे छेतर इनका बनारस वाले छेतर था बनारस वाले के लिए भी खोला इन्होंने सब के लिए इस्वर की अरातना को सरवोपरिता दी रामानंद प्रथम संत थे जिन्होंने हिंदी भासम अपने विचारों को प्रचारित किया रामानंद ने बाहे आडंबरों का विरोध किया और इस्वर की सच्ची सरदा और मानो प्रेम पर बलप्रदान करने की बात गई रामानंद भक्ति अंदूलन को दच्छिन भारत से उत्तर भारत लेकर के आई यानि कि उत्तर भारत में भक्ति अंदूलन के प्रणेता कौन थे? रामानंद थे इनके बहुत सारे शिष्ष थे है ना उन सिश्चों के द्वारा भी कवीर दास उन में से प्रमुख हैं दन्ना पीपा रहिदास कवीर पदमावती ये सारे इनके सिश्च थे ये जाती प्रथा को सरवपई नहीं मानते थे ग्यान के लिए जाती को प्रमुख आदार नहीं होना चाहिए वाण वास्तर्म सब्लबा चार होता है प्रमुख पुस्तिके इन्होंने सूर सागर साहित लहरी शूर सरावली ऐसे करके प्रमुख पुस्तिके लिख wes सगुर्भक्तिदारा को दो भागों में बाड मैंने वाले दूसरे राम भगवान कव मानने वाले तो क्रिष्ञ्ध मार्गी और राम मारगी ठीक है इसके अलावा यदि निर्गुण को दो भागों में बाट देते हैं ग्यान मारगी और प्रेम मारगी तो जो निर्गुण भक्तिदारा इसी से कबीर थे ग्यान मारगी धारा से प्रेम मारगी धारगा से मलिक मुहम्मद जैसी थे जिन्होंने पदमावत की वैसे ही ऐसे ही सगुड भक्तिदारा में राम मारगी में तुलसी दास थे और जो आपका कृष्ण मारगी है कृष्ण मारगी से सूर्दास थे तो भक्ति अंदोलन के सगुड भक्तिदारा में कृष्ण मारगी साखा के प्रमुक कौन थे सूर्दास थे ठीक है सूर्दास ने बल्लबा चारे से बल्लब संपरदाय की दिक्षप राप्ति की और जो है इन्होंने ये सूर्दास मुगल सासक अकबर के समकालीन थे ठीक है इसके बाद है रैदास रविदास इनका जन्म वराटसी में हुआ इनको संतों का संत भी कहा जाता है बल्लबा चारे इनका जन्म वराटसी में हुआ इनके इन्होंने जगत गुरु महाप्रभू स्री मदाचारे आदी जो है विविने परकार की उपादियां गराण की इनके दार्सनिक मत को सुद्ध द्वयतवाद के नाम से जानते हैं संपरदाय रुद्र संपरदाय के नाम बल्लबा चार भक्तिवाद के पुष्ट मार की स्थापना की बल्लबा चार भी सकुन भक्ति के मार को अपनाया इसके बाद बिठल नात जो थे बल्लबा चार के पुत्र थे उत्रादिकारी थे इन्होंने क्रिश्न भक्ति को जो है लोगप्रिये बनाया इन्होंने आश्ट आट कभी जो है बिठल नाथ के द्वारा ही इस्थापना की गई कौन-कान थे अश्ट-चाब में पहले थे इसमें आट कभी सामील है पहले है advisor दूसरे हैं शूर दास तीसरे हैं खिरिषन दास चोथे पर्मानन्द दास पांचवे हैं गोभिन दास छटवे छिती स्वामी, साथवे नंद दास, आठवे चतुरभुद दास तो बिठल दास जो है अकबर के समकालीन थे अश्ट चाप की स्थापना की, अश्ट चाप क्या है आठ कभियों का समू है ठीक है, नेक्स्ट है आपके कभीर दास कभीर दास का जन्म कहा हुआ, उत्तर प्रदेश के वराणसी में है ना, काशी वाले छेतर में हुआ, कासी के बारे में जानते हैं कहते हैं, मोक्ष की नगरी है, वरुना एक नदी का नाम है और असी एक घाट है, वरुना और असी जहां पर मिलते हैं, वहीं बनता है काशी ठीक है कासी का वो छेतर पूरे बनारस में जाके सोचे कि मर गए आपको मोख्ष प्राप्त हो गया तो मुस्किल है नहीं मिलेगा कासी में मरना पड़ेगा तो आप लोग अभी भी रियावेशन करा सकते हैं वहाँ पर रियावेशन सिस्टम चालो है मोख्ष का स्वर्ग कर र करेंना कहले रियावेशन करना एक एक बार मुंडन संसकार कराना है मुंडन संसकार कराके आपके बालों को वहीं पर कासी पर ऑपकि जाए का सिस में बहुत को सब्सक्राइब करते對對 कं a उles पनान devo ऐसे कहते हैं मेरी तो सिपम्टां की घ्ड़ कांम करते हैं वहाँ छो माघहर के बारे में का जाता है कि क्या करेंगे थ consolidate कृस्ट टे एक कुछ लो नरक निकल जाएंगे तो हम भी मरने के बादman कभीर-कभीर बहुत क्लियर थे इस बारेंगे कि मैं में अगार्जार करूँ। यह इसे भी महापुर्छ लोग टाइप की लोग जाते ही हैं, हम तो नर्की टाइप में लोग हैं जाके वहां पर कुछ कर पाएं ठीक है तो कभीर दास का जन्म बराड़ से उत्तर प्रदेश में हुआ मृत्तु इनकी संद कभीर नगर में ही मघहर नामक के स्थान पर हुई और कहते हैं मृत्तु के समय विवाद भी हो गया था कि हिंदू कि पाथर पूझे प्रभु मिले मैं पूझू पहाड बोलते हैं कि पत्थर पूझे भगवान मिलो मैं पूरा पूझ डालू घर की चकिया कोई न पीचे पूझे तो यह बहुत जितने भी आप देखेंगे चाहे वंड बेवस्था पे हो समकालिन धर्म बेवस्था पे हो अब ज़्याँ लेकिन धर्म परिवर्दन नहीं करते हैं धर्म को लेकर के इनके वो है ठीक है तो यह निर्गुर ब्रंब के उपाशक्त है एक एसरवाद को इन्होंने अपनाया आत्मा और परमात्मा को एक ही माना इन्होंने एक एसरवाद ठीक है मूरति पूझा का खंड इनका जो है संकलन किया गया है जो इनके प्रमुखोग मा प्रण्दावन को तीर्थिस्तल के रुप में इस्थापित करने के लिए छेटन्य ने छे गोशामियों को भेजा और चैतन ने बैष्णो धर्म के कृष्ण मार्गी साखा से जुड़े हुए हैं इन्होंने कीर्टन प्रणाली को प्रारम किया बंगाल में इनकी अन्युयाई जो है भगवान विश्णो और कृष्ण के आउतार मानते हैं इनको और चैतन ने गोसाई संग की भी स्थापना की प्रंदावन में राधा और कृष्ण का अध्यात्मिक सुरूप प्रदान किया चैतन ने प्रमुक दार्षनिक सिद्धान्त को अचिंते भेदा भेद के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट है आपकी मीरा भाई इनका जन्म मेडता में हुआ राजिस्थान के कुदकी गाउं में इनके गुरू का नाम रहिदास था पती का नाम भोजरास था और लेकिन ये भक्ति-पति के तौर पे कृष्ण को अपना भक्ति-पति मानती थी और इसके कांट से फिर इनको लगतार जहर दिया गया कई बार जो है साप भी भेजा गया डसने के लिए अंतो गत्व ये कई बार बसती है मीरा भाई जो है उस समय कहते हैं प्रसिद जो सूफी महिला राबिया है उससे इनकी तुलना की जाती है और भक्ती गीत को इन्होंने पदावली के नाम से इन्होंने कृष्ण भक्ती को पदावली के नाम से लिखा जाता है मीरा भाई पे गीत गोविंद में टीका भी की गई है और इनके पिता का नाम रतन सिंग जो राठावर थे और कहते हैं इनकी गुजरात में मिर्दो हो जाती है द्वारका जागर के ठीक है तो पूरा जीवन ये अपना कृष्ण भक्ती पर गुजार देती है ऐसा कहते है कि इनको दिखाई देते थे कृष्ण है ना लेकिन अब पता नहीं अगले हैं तुलसिदास तुलसिदास जी का जन्म हुआ राजापूर में बांदा जिले में एक मात्र ये कह सकते हैं कि उस समय के घंगोर आसिक थे जो कि बदल गए फिर आपको पता हुगा पतनी प्रेम के काराण से अन्तो गटवा जो है तुलसिदास तुलसिदास मुगल साजाक अकबर के समकालीन थे और तुलसिदास ने सगुर प्रह्म को इस अपनाया था और सुलसिदास ने सेव और बैष्णो धर्म के बीच में एक्ता इस्थापित करने का प्रियत में किया तुलिसिदास ने अक्बरकाल में रामचरितमाणस की रचना की अधि भाशा में तुलसिदास ने स्री राम को अपना इष्ट माना और उनकी भक्ति में लीन रहे इनकी रचनाए हैं कवितावली, गीतावली, बिनेपत्रिका, रामचरितमानस, दोहावली, वैराग्य संदीपनी, रामलला नहचू, पारवती मंगल ये सारी इनकी कविताएं ठीक है तो तुलसिदास का प्रमुक छेतर जो है कभी आप लोग चित्रकूट जाईएगा चित्रकूट के पास ही है, राजापूर जादा दूर नहीं है, जाएंगे कुछ मिलेगा नहीं, वो अली रमाइड़ वैसे रखी है, जो प्रमुक रमाइड़ है, लेकिन कोई दान दच्छड़ा देंगे, तब ही दिखाये जाएगा, ठीक है नेक्स्ट है दादु दयाल, दादु दयाल जो है, जनम है, इनका एहम्दाबाद गुजरात में हुआ, इनके गुरु का नाम था कमाल और कमली कौन تھे, कबीर के बच्चे है, कबीर का पुत्र था दादु दयाल का गुरु था, ठीक है, और इनोंने ब्रंब संपरदाय या ब्रंब संपरदाय की स्थापना की दादू कबीर पंती थे और निर्गुड बक्ती के समर्थक थे इन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया और बक्ती को राजिस्थान में पहलाया अकबर के समकाली थे तो ये हो गया आपका दादू अब यसी दोरान पे एक धर्म का और उद्वा होता है जिसका नाम है सिख्धाय संपरदाय में दस गुरू है पहले गुरू जो सिख्धाय के संस्थापक हैं गुरू नानक देव हैं दूसरे हैं गुरू अंगत इन्होंने गुरु मुखी लिपी के जनक भी कहा जाते हैं जो परजुन दास गुरुगरंद साहिब का संकलन किया इन्होंने और सुन्ड मंदिर का निर्मार प्रारम किया जहांगीर ने इनको फासी दे दी क्योंकि खुसरों को जो है ये सानक्षड प्रतान कर रहे थे इसके बाद गुरु हर गोविंद इन्होंने ही जो है एक तरीके से का सिक्ष धर्म को सैनिक रूप प्रदान किया अकाल तक्त के स्थापना की इसके बाद गुरु हर राय इन्होंने मुगलों के उत्तरादिकार और युद्ध में भाग लिया इन्होंने इसके बाद गुरु हरी कृष्ण अल्प बैस का वस्था में इनकी म्रस्तु हो जाती है इसके बाद गुरु तेक बाहदूर जिनको धन परिवर्तन ना करने कांट से औरंग जेब के द्वारा फौंशी देदी जाती है इसके बाद आपका सीजगंज गुर्दवारा है गुरु तेक बाहदूरु इसके बाद गुर्ट गुविन सिंग जिनोंने खालसा पंध की इ सदेना का संग्ठन किया ठीक हैं और इसके बाद जो में और जु़альной कर। आफका जो गुर्ड़ानाद साहीव है उसी को गुरू की संग्या दे जाती है तो आफ Tao chaotic में पाकिस्तान में अट आमढ़ता है options हैं और मि herself इस्वरवाद इन्होंने कावीर का मार्ग अपनाया, कवीर एक इस्वरवादी थे, निर्गुर प्रंब की उपासना पर बल देते थे, इस्वर एक है यही कहते थे, नारी मुक्त की दिशा में कार किया, सती पृत्य का बिरोत किया, लंगर की सुरुवाद की, सामुहिक भोज जो लंगर है, उसकी सुरुवाद की नोने, नानक देव ने, कोई जरुवत नहीं है, जब ये बन जाएगा, अमरश्चर से आपको सीधा जोड़ दिया जाएगा, कोई जरुवत नहीं पड़ेगी, ठीक है, बीज़े की जरुवत नहीं है, लंगर सामुहिक भोज की सुरु भी गुरु नानक देव के द्वारा की गई, ठीक है, तो ये आपका जो है, प्रमुक जो है, सिक्ध दर्म और उनके दस गुरु थे, गुरु नानक, गुरु अंगत, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जंदास, गुरु गोविंद, गुरु हर राय, प्रांच के तौर पे देखने को मिलती है और महराष्ट में कृष्ण का उतार माने जाने वाले बिठोवा देव की पूजा की जाती है और यहाँ पर दो भागों में महराष्टा वक्ति अंदोलन देखने को मिलता है पहला भाग है इसको बोलते है धारकरी संपरदा है और विष्णु के तार पे विष्णु के रूप में बिठोवा की पूजा करते हैं, मानते की बिठोवा विष्णु के आतार हैं, ठीक हैं ? इस संप्रदाये के संस्थापक थे तुकाराम, संत तुकाराम का नाम आपने सुना होगा और प्रमुख के इंदै पंदरपुर, ठीक है proceed तो दो आपके संपरदाय थे महराष्ट में धरकरी और बरकरी धरकरी राम पूजक थे एक नात और रामदास प्रमुग जो है संत थे और दूसरे आपके रामदास जानते कौन थे सीवा जी के गुरू का क्या नाम था है ना तो आपके बिठोवा बरकरी संपरदाय में बिठो संत ग्यानेशवर, महाराष्ण में भागवत धर्म के अधार सिला रखने और बर्करी संपरदायो Blos को बढ़ावा देने में, संत ग्यानेशवर का या ग्यान दियू का बहुत मात्य पूर्ण योगदान माना जाता ग्यान देव को ही बरकरी संपरदाय में विष्णु का अवतार माना जाता है और इन्होंने जो है मराठी भागा में भाशा में ग्यानेश्वरी के नाम से एक टीका भी लिखी है नाम देव जो है ग्यानेश्वर के सिस्थ थे इन्होंने भी बरकरी संपरदाय के संथ थे इन् के लावा प्रमुख मत और प्रवर्तक जितने मैं आपको बताया अद्वेतावाद प्रवर्तक संक्राचार विश्ष्टत द्वेतावाद रामानुजव द्वेतावाद मद्वाचार्च द्वेताद द्वेतावाद निंबार्क सुद्दत द्वेतावाद बल्लभाचार विशिष्ट अद्वयत्वाद के संस्थापक, विशिष्ट अद्वयत्वाद, रामनुज, ठीक है, द्वयता अद्वयत्वाद के संस्थापक, निम्बार, सुद्ध अद्वयत्वाद के संस्थापक, सुद्ध अद्वयत्वाद, बल्लभाचार, द्वयत्वाद के संस्थ स्थापक माध्वाचार इसके बाद भेदा भेदवाद भासकराचारे सैव विशुष्टवाद द्वैतवाद स्रीकंट यह आपको थोड़ा सा दियान रखना है और रामानुजम के द्वारा रामुनाजार चार के द्वारा स्री संप्रदाय के स्थापना की गई माध्वाचार्ज के द्वारा ब्रंभ समाज के स्थापना ब्रंभ संप्रदाय के स्थापना की गई बल्लभाचार के द्वारा रुद्र संप्रदाय के स्थापना की गई तुकाराम के द्वारा बरकरी संप्रदाय के स्थापना की गई तो तुकाराम बरकरी रामदास धरकरी संक्राचार के द्वारा इस्मृती संप्रदाय के स्थापना की गई जगजीवन सहाइब के द्वारा सतनामी संप्रदाय के स्थापना की गई कुरु नानक जी के द्वारा सिख संप्रदाय के स्थापना की गई निंबार्क के द्वारा सनक संप्रदाय के स्थापना की गई माधुआचार्ट के द्वारा हरियाली संप्रदाय के स्थापना की गई तो यह भी द्यान रखेगा जो सगुड धारा से जुड़े हुए संत्य थे निर्गुल भक्तिदारा के जो संत होते थे ये इस्वर को निराकार मानते थे मानते थे कि इस्वर का कोई रूप नहीं है ये मूर्तिपूजा और अतारवात को खंडन करते थे और जो सगुण भक्तिदारा के लोग थे ये मानते थे कि इस्वर सर्युदारी है ठीक है? इसका रंग है, रूप है, अकार है, दया, कुरोद, सब कुछ आता है इसे और मूर्ति पूजा और अवतारवाद के स्थान इन्होंने दिया क्लियर हैं इसके बाद मुगल समराज नेक्स्ट आते हैं मुगल समराज यह होगी आपका कम्प्लीट ठीक बक्ती सारा चीछ देखो बहुत फास्ट और बहुत डिटेल से जितना हो सकता है पॉशिबर नहीं तो इसको पढ़ाते पढ़ाते में 170 क्लास और लगवाब 5 मिने लिये थे एक समय था अब जो है आज जो है आपका बस अंतिम चरण में आगए मुगल समराज यह तो मुगल कौन थे बताईए मुगल जो है मंगोल और तुर्की वंस का मिसरण था तैमूर और चंगेज खां दोनों का मिसरण थे माता की ओर से मंगोल वंसी थे यह चंगेज खां से संबंद रखते थे और पिता की ओर से तुर्क सासक तैमूर के वंसस थे यह तो इनमें दोनों का बलड था चंगेज खां का भी और तैमूर का तो इनको अपने आपको यवाते टैमूर वंसी बोलते हैं लेकिन दोनों का मिस्रन था इनका है तो माता की ओर से मंगोल वंसी चंगोज खां के वंसच और पिता की और से तुर्क सासक तैमूर के वंसच थे ठीक है तो बाबर का जन्म जो है आपका लगबग 14 फरवरी 1483 AD में अफगानिस्तान के फरगना प्रांत में हुआ था बाबर के पिता का नाम था उमर से एक मिर्जा फरगना का एक तुर्क स अशक था 1498 AD में बाबर का पिता जो है छज्य में खड़े होकर कभूतर उड़ा रहे थे छज्य तूट गया और उनकी मृत्व हो गई ठीक है कभूतर बाजी में चले गए कभूतर उड़ा रहे थे कि पकड़ने का प्रयास कर रहे थे ठीक है तो ऐसे मैं 12 वर्स का था तैमूरी समराज का बिगटन और मद देशिया में 37 समराजों का जब उत्पन हुए जब तैमूरी समराज समाप्त होता है और मद देशिया में 3 महत्यपूर्ण समराज जो है वहाँ पर आ जाते हैं उजबेकी समराज उजबेकी समराज यह जो ट्रांस आकसानिया वाला छेत पे उस्मान अली समराज या आटोमन समराज का शासन हो जाता है तो ऐसे में बाबर को फिर उस छेतर से अपने आपको बचाने के लिए भारत की तरफ आने के लिए प्रयास करना होता है मद देशिया से भारत की ओर बाबर आता है तो तैमूरी समराज का विगटान हो जाता है और उसके कारण से मद्द और पश्ची मेसिया में तिन सक्तिसाली समराज्यों के आ जाने से बाबर भारत की और बढ़ना सुरू करता है और इसी दोरान जो है आटोमान और साफियों के बीच में संघर्ष भी प्रारंब हो जाता ह है बगदाद, इरान, अजरवैजान वाले छेतर में सियस उन्नी के बीच में आपसी में जगड़ा हो जाता है आटोमान समराज और साफिय समराज के बीच में जगड़ा हो जाता है तैमूर और उजबेकों के बीच में संघर्ष प्रारंब हो जाता है इस संघर्ष में कजा जालू हो जाते हैं ऐसे में बाबर ने दूसरा कोई नया छेत्र देखा कि ऐसा करते हैं कि कोई दूसरा नया छेत्र में मिले तब देखा जाए और ऐसे में बाबर ने जो है ट्रांस अक्सियाना से इस पूरे संघर्ष को लगातार देखते हुए अपने आपको समरकंद वाले की और बढ़ना शुरू करता है समरकंद को दो बार जीतता है पहले 1497 में बाबर समरकंद को जीतता है लेकिन सीगरी उस छेतर को छोड़ देता है वापस जो है वहां से उसे जादा कुछ मिलता नहीं तो फरगना वापस लौट जाता है इसके बाद 1501 में बाबर समरकंद दु एक युद्ध होता है और इसके बाद फिर आपका बाबर जो है काबुल प्रवेश करता है अफगानिस्तान में काबुल पर हमला करता है काबुल के बाद फिर भारत प्रवेश करता है ठीक है तो सुरुआत में कई बार जो है बाबर हारता भी है प्राजित भी होता है तुर बाजा ओर को जीता है, बाजा ओर के बाद भीरा वाला प्रदेश जीता है, और भीरा के बाद वो फिर बड़े लिए पर बारूद और तोभ खाने को ले करके, पानिपत के मैदान पर प्रवेस करताहे है यहाँ पर दिलि सल्तनत पे लोधी बस का शाशन चल रहा होता है, 21 बाबर इबराहिम लोधी के पास एक दूद बेच कर बोलता भी है कि जो इलाके तैमूर ने जीते हैं उसे वापस कर दे वो यूद नहीं करेगा लेकिन उसी दौरान जो है दौलत खा लोधी अब देखे यहां पर थोड़ा समझने का प्रयास करेगा पंजाब में इस समय एक अफगान सुबेदार है जिसका नामे दौलत खा लोधी यह इबराहिम लोधी का चाचा था ठीक है बाबर क्या करता है वहां से एक दूद भेजता है दूद किसले भेजता है कि तैमूर के जितने भी छेत्र है जो तैमूर ने जीते थे मुझे वापस कर दो मुझे कोई दि राज को समाप्त किया जाए तो दौलत खा लोधी के दौरा बाबर के भेजे गए उस दूद को मरवा दिया जाता है ठीक है और ऐसे में बाबर को लिए लगता है कि साइद इबराहिम लोधी ने उसको हलके में ले लिया उसके महत्यों को नहीं समझा ठीक है तो ऐसे में जो है मामला जो है इतना बिगड़ चुका था कि बाबर को फिर बकायदा निमंत्रित किया जालता है वारत में आक्मण करने के लिए इब्राहिम लोधी दिली सल्तनत का सा सकता दौलत खान लोधी को उसने सूबादार बना रखा था पंजाब छेत्र का वास्तों में दौलत खान लोधी को ये काम करना चाहिए था कि वहां से जो आयफ राप्त होती हो राजा तक भेजे लेकिन उसने किया क्या इब्राहिम लोधी को उसने राजस्तों भेजना बंद कर दिया वहां से तो कई बार जो है क्या होता था कि इब्राहिम लोधी का उपर से उसके उपर जो है द आख्मण करे और इब्राहिम लोधी को पराजित करे और पराजित करने के बाद उसे यह लगता था कि हराएगा हराने के बाद वह आपस लोट जाएगा ठीक है तो ये पकायदा उसको निमंतरण भेजा गया और इस निमंतरण में राणा सांगर का भी एक दूद पहुंसता है और राणा सांगर का एक दूद कहता है कि दिल्ली वाले छेत पे बाबर आकमड करें आकमड करने के बाद जैसे ही दिल्ली वाले छेत पे बाबर आकमड करेगा उसके पे से बाद आग्रा वाले च्शेत पे राणा सांगा भी उसी समय क्मण कर देगा, इससे क्या होगा पूरा का पूरा छेत्र क्या हो जाएगा, सारा का सारा इनके capture में आ जाएगा, और पहास था कि बाबर लूटेगा अच्छा खासा पैसा लेगा फिर चला जाएगा फिर हम लोग यहां पर सासन पर सासन करेंगे ठीक है तो कहीं ने कहीं पर बाबर को लगा कि यहां पर मामला कंप्लिकेटेड है सब तयार बैठे हैं सहयोग भी मिलेगा और अंतो अगत्वा जो बारह जार सैनिक होते हैं जादा सैनिकों की फाउज नहीं होती है सेयाल कोट सबसे पहले पहुंसता है वो सेयाल कोट के बाद लहोर आता है लहोर के बाद जो है दौलत खान लोधी उसे घेरता है चारो तरप से बाबर की फाउज देखकर के दौलत खान लोधी की सेना पढूल परता है तो बाबर और अब्राहिम लोधी की जो सेना है वोह अर्यारणा के पानी पढ़ के मैदानपर एक साथ एक दूसरे के सामने आ जाती है ठीक है और यहीं पर जो एक बड़ा युद्ध हुता है जिसमें अब्राहिम लोधी की सेना में एक झाल की कोई थे, ठीक है, इसके बाद बाबर युद्ध रिशेद में, तुग्लमा युद्ध पधती का प्रयोग करता है, इबराहिम लोदी की सेना को चारो तरण से कहता है, घेर लेता है, ने जैसे कि बतायाना को कई भागों विभाजित करता है, रिजर्व सेना रखता है, पीछे से भी वार करता है इसके बाद रूमी पद्धती का प्रियोग करता है तोपों को इस तरीके से सजाता है ताकि सेना के मेन बाग को तोड़ा जा सके तो रूमी पद्धती का प्रियोग करता है और उसके जो तोपची थे उस्ताद अली और मुस्तफा इसकी सायता से लोधी और ग्वालियर का सासक जो सहयोग करने आये था बिक्रमा जीत दोनों मारे जाते हैं मारने के बाद पानी पत का प्रथम युद्ध बाबर के द्वारा जीत लिया जाता है पैडाम शुरूप दिल्ली सल्तनत का पूरी तरीके से समापती हो जाती है और भारत में एक मज पूर्य सदा के लिया स्थ हो जाता है अफगानियों का सुरूप खतम हो जाता है और बाबर ने इसमें तुगल्म का युद्ध पद्धती को उजबेकों से जो सीखा था उसका यहां पर प्रयोग करता है इसके बाद फंदर सुच्छे में बाबर ने यहां पर पासाह की पंद्रस उनीस में बाजावर और भीरा वाले छेत को जीतता है इसके बाद जो है वो लगातार भारत में प्रवेश करता है अपना पूरा नाम जो उसका पूरा नाम रहता है जहीरूत दीन मुहम्मद बाबर और रूमी और उस्मानी पद्धती के माध्यम से दो गारियों के भी तोप को सजाता है और इसके बाद धिरे धिरे भारत को जीतता चला जाता है तो गवालियर को जो राजा था विक्रमा दित इसके पास रहता है बाबर को प्राप्त होता है और पूरा का पूरा जो है दिल्ली सल्तनत का समराज दो चीजे प्राप्त होती है बाबर अपने भारत के सासकों को ये लगने लगता है कि सायद बाबर अब लौड जाएगा और राणा सांगा चुकि यही कॉंट्रेक्ट हुआ था कि आप दिल्ली पे आक्मड करो हम आगरा पे आक्मड करेंगे और ये छो तर आपको मिल जाएगा लेकिन गरबर क्या होती है कि राणा लेकिन पिर बाबर कहता है कि आपने जो है राणा सांगा के उपर एक आरोप लगाता है बाबर ये कहता है कि इसने मेरा कॉंट्रेक्ट तोड़ दिया ठीक है इसने बात हुई थी कि दिल्ली पे आक्मड मैं करूंगा लेकिन राणा ने आगरा पे आक्मड नहीं किया और र कर जाता है क्योंकि राणा अपने आप में बहुत ज्यादा योग सेनपती भी था तो इस समय फिर बाबर अपनी शेना को थोड़ा सा मोटिवेट करता है धार्मिक तो पहले तो सराब और आपकी जितनी बोतने हैं सब तुड़वा देता है गाजी की उपादी धारन करता है ध बाबर एवम राणा के मद्दे की उद्ध होता है जिसमें बाबर की सेना राणा सांगा और गडबंदन की सेना जिसमें से राजपूत राजा सारे थे इसमें मालवा के मेधिनी राय थे महमूद लोदी था असन खान मिवाती थे आसम का आलम खान लोदी था ये सारी राणा ने कई राजाओं के साथ एक संग बनाया था ठीक है और लाखोंस की बड़ी सेना थी तो बाबर इस युद्ध में साइनिक मनोबल बढ़ाने के लिए जिहाद कनारा देता है मुसल्मानों पर लगने वाले जितने भी कर हैं तमगा नामक कर को समाप्त कर देता है कहता है दोता है मेदनी राय के साथ जो की मालवा का सासक था चंदेरी का युद्ध है कब होता है 29 जनवरी 1528 को चंदेरी का युद्ध होता है बाबर एवा मालवा के सासक मेदनी राय के मत है ठीक है इस युद्ध में बाबर विजे ही रहता है मेदनी राय को मार दिया जाता है वाजपूतों को सबके गर्दों को काटता है और मिनार बनवाता है बुर्ज बनवाता है ताकि उसके साइनिकों पर जोस परा जाए तो यह बड़ा दुरदान्त युद्ध था इसके बाद फिर अगला युद्ध फिर तुरंथ हो जाता है 1529 में ही बैक टू बैक टू बैक ट के बीच में युद्ध होता है बाबर और अफगानों के बीच में गागरा नदी के टट पर लड़ा जाता है और बाबर विजय होता है यह बाबर जवरा लड़ा गया भारत में अंतिम युद्ध होता है और इस युद्ध के बाद बारत पे इस थाई रूप से बाबर का अ सेथा सूरि का यही समराज बावर बावर का भी था ठीक है पर बाण यहाई इस बावर का समराज ऺाहे फिर आपको पता होगा कि 26 दिसम्बर 1930 को आगरा में बावर के मृत्त parsley हो जाती है ठीक है और आजयों में इसके अर्म बाग बना हुआ है कि कुछ पुत्र प्रेंले में 4 पुत्र ऐ countlessер थैंole subscribe सूफी संत उसे कहते हैं कि यह इसके चारो तरफ घूमो गये तो तुम्हारी जीवन की जो अवधी बची हुई है पुत्र को ट्रांसपर हो जाएगी तो कहते हैं कि चारो तरफ घूमता है अग गोमने के बाद वहीं पर उसकी मृत्तु हो जाती है और इसके बाद जो है फिर उमावी जो है सासन संती बढ़ाता है तो बाबर की मृत्तु हो गई 26 दिसंबर 1935 को बाबर को आगरा के अरामबाग में दफनाये गया बाद में काबूल में दफनाये गया ठीक है इसने एक पुस्तक लिखी है तजुके बाबरी अपनी आत्मकता बाबर नामा के नाम से जानत किया है इसके बाबर ने नापने के लिए गजे बाबरी नामा के एक माप का भी प्रियोग किया है इसने जो है पद्द सहली कभी भी कास किया जिसको मुबई यान पद्द सहली भी इसने शुरू किया है ठीक है तो मुगल सासकों के यदि टोटल नाम बोले जाएं कौन-कौ औरंग जेब के बादूर साहे प्रथम के बादूर साहे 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 के बादू के बाद जहांगीर, जहांगीर के बाद साह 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 जहांगीर के बाद करना समराज यां रहता है थेक है तो उसने बोला कि अपने भाईयों का ध्यान रखना और इपने चर्थ दे धिया। उमायू दिल्ली और आग्रा वाला चेत्र ले लिया, काबूल और कंधार कामरान को दे दिया, और असकरी को संबल वाला चेत्र और हिंदाल को अलवर वाला चेत्र, ऐसे करके चार चेत्र इनको बाणती है, ठीक है, हुमायू का राज्यविशेक आग्रा को हुआ, आग्रा में तो नमबर एक पहले है लिए पर पेले कलीजर पें कि आक्मड किया इसने उमायु ने सब से पहला किया क्लीजर अबिया cet क्लीजर अबिया सथा के बुन्देलखंड के बुंदेल ठाक सासक प्रताप रुद्रदेव था और अब यान सफल हुआ और यह जीत गिया दूसरा है इसका युद्ध इसने किया 1532 में ठीक है दोहरिया का युद्ध है यह युद्ध हुमायू और अफगान सासक महमूद लिवदी के बीच में हुआ हुमायू के जीत हुए इसमें इसके वाद चुनार पर युद्ध हुआ 1532 में चुनार का युद्ध लिया इसमें अफगान सासक सेर सासूरी था सेर खां उसी का नाम है तो चुनार वाले छेतर पे यहां पे जो है अफगान सासक था सूबेदार था यह और सेर खां ने सेर सासूरी ने बड़ी चतुरता पूरा खुमायू के दीयनतर सूजार कर ली इसके बाद गुजरात का सासक बहादूर साह से संगर्ज कИया इसने 1535-536 में तो गुजरात के सासक हुमायू के द्वारा बहादूर साह के उपर आक्मड किया गया और उसको पराजित किया गया और इसके बाद मांडू और चंपनेर के किले जो है इसने जीत लिये इसके बाद 14 का युद्ध हुआ बकसर जहां पर था बकसर की जश्ट बगल में 14 किलमीटर दूर है रात नहीं होती तो मैं पका जाता है ठीक है तो 26 जून 1549 को जो है चौसा का युद्ध हुआ और चौसा का युद्ध जो है ये अफगान सासक सेर सासूरी और हुमायू के बीच हुआ था इस युद्ध में हुमायू पराजित हो जाता है सेर सासूरी यहीं पर सेर खां जो है सेर साह की उपादी लेता है हुमाय घोड़े साहित गंगा नदी में कूच जाता है ठीक है अपने आपको बचाने के लिए और कहते हैं कि एक विस्ती की सहायता से उसकी जान बस्ती है निजाम नामक विस्ती था उसकी सहायता से हमाय। बुरी तरीके से प्राजित हो जाता है और घमाय। भारत चोड़ के सिंध बाग जाता है। सरफसुर्य के द्वारा पूरे मुगल समराज्य पे कपज़ए लिया जाता है। तरीके से हमाय। यूमाय। सम्राजद समय बिल्य। तो बिलग्राम के युद्ध में पराजित होने के बाद जो है हुमायू जो है अमर कोट जाता है यहां से राणा बीर साल होते हैं बीर साल के हां सरण लेता है और पंदरसो एक साट में हमीदा बानो बेगम से निकाह करता है वहीं पर पंदरसो एक तालिस से वो इरान चला जाता है साह के पास अपने भाई को भाई के पास छोड़ देता है बेटे और पत्नी को और इसके बाद साह के पास चला जाता है इसके बाद पंदरसो पैंतालिस में हुमायू जो है कंधार और काबूल में साह की सेना से बात करता है कि भाई ऐसा है कि मुझे साह तसमास पोता इस समय कि मुझे भारत को जीतना है मेरा समराज था पीताजी ने जीत के दिया था मैंने भाईयों के चक्कर में लुटा दिया तो अब मुझे फिर से वापस जीतना है उसने बोला कि तुम मुझे कंदार और काबूल जीत के दे दो फिर मैं तुम्हें भारत जीतने मदद कर दूँगा तो पहले 1545 में कंदार और काबूल जीतता है ठीक है और इसके बाद फिर 1555 में इरान के साह से और बैरम खा उसका जो सनरचक था उसकी मदद से फिर से युद्ध लड़ता है और युद्ध लड़कर के वापस फिर सरहिंद का युद्ध होता है सरहिंद की युद्ध में जीतने के बाद तो अब बीच में आपका कहानी बदलती है और कहानी बदलती है सूर वंस का स्थापना हो जाती है तो बिलग्राम के युद्ध में हमायू को हराकर सेर सा सूरी स्थापना करता है सेर सा का बच्पन में नाम परित्ता ठीक है और बिहार का सासक बन बैठा सेरसा ने चौसा के उद्में हुमाय को पराजित किया सेरसा के उपादी धारण की बिलग्राम के उद्में हुमाय को पराजित किया दिली सल्तनत पर अधिकार कर लिया आगरा वाले छेत पर अधिकार कर लिया το düştности अफगान राजी के स्थापना की वाल लगतार भारत की विविन छेत्रों पे अपना उसने विजय अवियान चालू किया विजय अवियान के तह üstने कई सारी छेत्रों को जीतना सुरू किया सब से पहले वह पहुंचा आपका 1547 दोकरे का तो जो है तो कहते हैं वह चीज के नहीं पाया और बात में उसने भी आत्मत्या转 कर लिए कुटrementुल खाने। ठीक है इसका पंद्रह सो चॉलिस में सेर्साय ने मारवार के सासक मालदेव पर अक्मण किया और मालदेव मारा गया मालदेव के राजपूर सरदार जैता और कुपपा ने अपनी बीरता से अफगानी सेने के चखके चुड़ा दिया तो इसके भी दो सरदार थे जैता खो देता लेकिन अंतों कत्व लास्ट में जीच जाता है ठीक है पंद्रह सो पैतालिस में अंतिम अभियान कलींजर करने जाता है और कलींजा का राज़ा उसमें कीरस्टिंग था इस अभियान के दौरान जो है जहां पर उखड़ा था वहीं पर बड़े इस तर पे बारू हो जाता है वैसे युद्ध जीच जाता है किले पर आक्मण किला जीच जाता लेकिन सेरसासूरी की मरत्त हो जाती है लेकिन सेरसासूरी ने सबसे बड़ा काम आड्मिस्टिट्यु रिफार्म के रोप जो अलाउट दिन खिल जी ने प्रारम किया उसको आगे बढ़ाने का किंदी करित कियए इसके बाद मंत्री स्वयम नेड़ाया नहीं ले सकते हैं सारे नेड़ाया ही लेता था ठिक है। अपने जो संपूर समराज्य है उसको 47 सरकारों में विवाजित किया, 47 विभागों में विवाजित किया, सेर साय ने बंगाल सुबे को 19 सरकारों में विवाजित कर दिया, इसके बाद इसने जो है सिकदार का एक पद बनाया, सिकदार का पद ये एक सैनिक अधिकारी होता था, मुंसिफ मुसिफान का एक पद बनाया जो नहाईक अदिकारी होता था सेर साय ने लगान ब्युस्था जो बनाया इसमें रहियत वारी ब्युस्था को ही अपनाया जिसके तहें रहियत वारी में किसानों के साथ प्रत्यष संपरक इसने इस्थापित किये सेर साय ने उत्पादन के अरहर पे भूमी को तीन भागों भी विवाजित कर दिया पहला अच्छी किस्म की जहां पर फसल होती थी दूसरी मद्यम किस्म की तीसरी खराब किस्म की ठीक है इसके बाद भूमी सर्वेक्षण के लिए एक सुल्क लगाया जिसको जरीबाना कहते हैं और कर संग्य के लिए एक सुल्क लगाया जिसको महासिलाना कहते हैं महासिलाना और जरीबाना दो सुल्क लगाया जरीबाना जो है भूमी सर्वेक्षण का सुल्क था और महासिलाना कर संग्राय का सुर्क था गाउं में कानून बहुस्ता कि स्थापना करने वाले लोगों को चोधरी या मुकद्दम कहा जाता था ये एक तरीके से इस्थानी मुखिया होते थे और इसके अलावा सेरसासूरी ने सड़क निर्मार का काम किया और इसने जो है एक Grand Track Road जिसे हम GT Road कहते हैं नेशनल हाइबे NH 19 हो गया है अब पहले नेशनल हाइबे 2 था आपका नेशनल हाइबे 2 और नेशनल हाइबे 1 और 2 को दोनों को मिला दे तो GT Road जो कि लाहूर से कोलकाता तक जाती है ठीक है तो यह होती थी पहले तो इसने Grand Track Road का निर्मार करवाया सेर सासूरी ने चांदी का रुपया चलाया जो लगबग 80 ग्रेन का होता था 180 ग्रेन का चांदी का रुपया और तांबे का दाम चलाया तो रुपया और दाम ये दो उध्राज चलाया तांबे का दाम और चांदी का रुपया और जो दाम होता था 308 г्रेन का होता था 2 सिखके इसने चलाया इसके अलावा रोहतास गड़ में किरा बनवाया इसने और इसने जो है सेर सासूरी जो है इसने प्रशाशन में एक तरीके से कह सकते हैं कि ये बड़े इस तर पे अकबर का अग्रणी था इसी के दरबार पे एक एकोनोमिस्ट था टूडर मल इसी के दरबार में था जो की बाद में अकबर का एकोनोमिस्ट बन जाता है अकबर के नौरतनों में से ए कि इसके बाद दिल्ली कांतिम हिंदु सम्राट हेमू, ठीक है। तो कहते हैं कि सहर साह सूरी का जो उत्रा धिकारी थे मुहम्मद आदिल साह वो आयोग उत्रा धिकारी था, प्रचारी सासक था तो जो साशन प्रशाशन का पूरा कारभार था वो हेमू के पास था ठीक है और आदिल साहा ने चुनार को अपनी राधदानी बनाया था हेमू मुगलों को हिंदोस्तान से बाहर निकालने के लिए नियुक कर रखा था कि मुगल बारत आते हैं तो तुम्ह ने विक्रमदित्ति के बारत धारत की थी और लिक्रसे बिदी क्यों से इंधुमिय। आदिल्स प्ररने के लिए 1545 में हुमायू ने काबुल और कंधार पर हमला किया दोन Rodrigo का फरवरी 1555 को उसने लहोर पर अधिकार कर लिया और लहोर पर अधिकार करने के बाद एक युद्ध लड़ा जिसको मच्छी वारा का युद्ध गहा जाता है 15 मई 1555 को 17 नदी के किनारे हुमायू की सेना और अफगान सरदार नजीब खाँ और तातर खाँ की सेना जो है यह दोनों आमने सामने हुई और यहाँ पर हुमायू की जीत हुई और मुगलों ने पंजाब को जीत लिया तो पहले मच्छी वारा का युद्ध दुआ फिर 22 जून को सरहिंद का युद्ध होता है 22 जून 1555 को यहाँ पे अफगान सासक और मुगल सेना दोनों एक दूसरे के सामने थी यहाँ पे अफगानों का नेतोत जो है सिकंदर सूर कर रहा था मुगल सेना का नेतोत बैरम खा कर रहा था ऐसे में अफगान सेना पराजित हुई और सरहिंद के युद्ध के बाद भारत के सिंगासन में एक बार फिर से मुगलों का शासन इस्थापित हो गया हुमाय। फिर से सासक बन बैठा ठीक है 23 जुलाई 1555 बाश जैसे ही साशक बना था राजगदी पे आया था वैसे ही एक पुस्तकाले की सीड़ियों से गड़ करके उसके मृत्व हो गई ठीक है ठीक है अपने अपने सावक थे हुमाय। एक मात्र सासक था जिसने अपने समराज को अपने भाईयों में बाट दिया इससे पहले बाकी जितने भी उदारन मिलते हैं सब लूटने खसोटने वाले होते हैं यही मात्र एक सासक था इसके बाद इसका बेटा आता है बहुत कम उम्र में जो है इसका जन्म होता है इसके बेटे का 15 अक्टूबर 1542 को इसके बेटे का जन्म होता है अकबर को कहा होता है सिंदिके अमर कोट में राजपूत राणा बीरसाल के घर में उसका जन्म होता है अकबर का पूरा नाम जमाल अग्बर बैरम खा को अपना प्रधानमंत्री निउक करता है और कहते हैं कि इसका विशेग जो किया गया था मिर्जा अब्दुलकाशिम ने बैरम खा की देखरेक में किया था अलब कि बैरम खा ही उसका सनरच्छक भी था 25 से 26 अक्टूबर में जो है इसके बाद सिकंद्रा जो है इसके बाद जो है जैसे ही यह सासन सत्ता पर बैठता है तो दूसरा समराज प्रकंपी युद्ध होता है पानीपत का दूसरा युद्ध पांच नॉंबर 1556 को होता है और यह युद्ध जो है अक्बर के वजीर और संरचक बैरम खा और मुहम्मद अदिल सासूर के व और इसके बाद जो है एक और युद्ध होता है तिलवाडा का युद्ध तिलवाडा का युद्ध अक्बर का संरचक बैरम खां अक्बर के बैस होने के बाद शासन की बागदोर स्वयम अपने पास रखना चाहता है बैरम खां ने अक्बर के खिलाब बिद्रो भी कर दिया है इसको हम तिल την वाड़ा का यूद कहते है और अकभर ने बीधवा के साथ विवा भी कर लिया था और बीध्व कर लिया था और जो पुत्र अब५टर रहीं खाने खाना उसको अपने नौlkосьंगे और बाद में verst였 जिए अध्रा को भी तो tablespoons पर्दा सासन काल परिवार की महिलाएं उसकी महामनगा का शासन पर शासन रहता है और इसी काट से इसको पेटी कोड़ सासन भी कहा जाता है ठीक है तो बात में जब देखते हैं कि उसका जो बेटा होता है आदम खां क्या करता है कि उसके प्रधान मंदरी को मार देता है अकबर के तब फिर उसके बाद अकबर जो है बहुत जादा चिड़ जाता है और आदम खां को पहले उठाता है और किले की प्राचीर से फेकता है फिर दूसरा देखता है जिंदा तो नहीं फिर दुवार पिकवाता है दो बार पिकव इसने भी बोला कि दैविये प्रकास के सामने सब को जुकना निवार रहे हैं। इसने भी राजा के पद को लेकिन इसने उदार निरंकुस्तावाद को प्रमुक्ता दिया। को सरोपरी रखा और प्रजा के लिए पित्रवत प्रेम सत्य अशत्य विवेक आधी पर सामिल हो करके इसने सासन प्रशासन चालो किया ठीक है सुलाई कुल की नीती के माध्यम से समराजिका विस्तार करना युद्धि के माध्यम से समराजिका विस्तार करना एक धर में पर अक्बर ने आकमण किया और इसा भीयान में मुगल सेना का जो नितुद था आदम खाँ और पीर मुहम्म्मद खाँ ने किया था मालवा का सासक बाज बाहदुर खाँ पराजित हुआ बुरहानपुर में इसने सरण ली बाज बाहदुर की जो पतनी थी रानी रूप मती उ उसको संमान की रख्छा के लिए उसने भी जवहर कर लिया है तीक है इसके बाद है दूसरा है गड़ कतंगा का भियान canyon. 1564 में होता है यहां पर उसने कई नीतियों का नुपालन किया पहली जो नीती थी उसकी सुलह कुल की नीती, सुलह कुल की नीती बैवाहिक संबंद इस्थापित किया, सायोग इस्थापित किया, दमन इस्थापित किया या फिर समझोते पराधारी तो राजपूत काल में उसने कई तरीके से चीजों को देखा पहले चरण के समय पे उसने राजपूतों पर आधिपत्य के लिए दमन की नीति को इस्थापित किया उसने बोला कि समराज जिया तो पहली बाद अधिनतस्विकार कर लिजा और मनसबदार बन जाए यदि अधिनतस्विकार नहीं करते तो फिर युद्ध करना पड़ेगा तो इस चक्कर में जो है कई जगहों पर उसने राजप्तान में आखमड़ अभियान किये और बहुत सारी जगहों पर वो सफल रहा कई जगह पर असफल भी रहा राजा, आपनोने महरानपरताब के बारे में आप सुनते हैं महरानपरताब जी ने अंतिम समय तक उसको जो है अपना बात में उनका बेटा जो रहता है वो जा करके जहां गिर के समय पीरट पर अःन्तस्विकार करता है तो राजिस्थान जो है ये बहुत जरूरी था क्योंकि गुजरात वाला छेत्र मालवा वाला छेत्र ये सारी छेत्र जितने भी थे ये सारी छेत्र राजिस्थान से होके जाते थे इसलिए राजिस्थान पे काबू पाना बहुत अवश्चक था तो राणा उदै सिंग ने मा अगबर लगातार यह सोचता थे कि अब इस छेत्र के सासकों को भी अपने अंतरगत लेना पड़ेगा ऐसे में फिर उसने समराज के विस्तार के लिए अपने इस्थाइत को बनाने के लिए राजपूतों को दमन करना या उनसे मित्रता करना दोनों अवश्चक समझा और ऐसे अधिनता स्विकार कर लिए और अपनी बेटी हरखा भाई का विवाह उसके साथ कर दिया जाता है जिसे हम जोदा के नाम से जानते हैं तो पहला जो है यहां पर भारमल आमेर के राजपूत राजा के द्वार अधिनता स्विकार की जाती है इसके बाद 1562 में मेरता पर अध 1012 में 2584 में 54 स्विकार कर लिया जाता है 1570 में अला जितने भी राजपूत राजा सब अंधिनत्र नहीं आ चुक ए सब क्यों मेवार बचा था ऐसे में अकबर जो है फिर मेवार पर आकमर करता है चितौर पर आकमर करता है चार महीने तक घेराबंदी करता है और चितौर का राजा उदय सिंग जब बाहर नहीं आते तो अकबर कतले आम का आदेश दे देते हैं लबक तीन लाग से जादा लोग मार जाते हैं इस छेत्र में और किले में रसत जो होती है रसत समागरी को रोक दिया जाता है उदय सिंग जी दिवारा अपनी सुरक्षा और जन्मल की को ध्यान में रख करके गुब्त रास्ते से परिवार के साथ जो है एक पहारी पर चले जाते हैं लेकिन अकबर की अधिनता कि कुछ वंसेキार नहीं करते हैं इसके पद पंद्रसो बातर में महाराना प्रताप का राज रोढ़ होता है पहले उदसिंग रहते हैं ₹ तो महाराना पृताप मेवार के कुछ हस्सों पर अधिकार ने है .. फिर अपनी ढूर्ट मंडैली के दौरा महाराना पृता को भेजता है कि आप अधीनता सुईकार कर लीजिए लेकिन फिर भी महाराना पृताप के दौरा और मानना कर दी साथ है और इसके बाद जो है एक बड़े इस्तर का हल्दी गाटी का युद्ध 1576 में होता है जिसमें मुगल सेना की तरफ से राजमान सिंग रहते हैं और महाराणा प्रताप और महाराणा के साथ हाकीम सूर खां की अफगान सेना हल्दी गाटिक नामक स्थान पर आमने सामने आती है महाराणा अफगानी सेना मुगल सेना का मुकाबला नहीं कर पाती है और अंततो गत्वा जो है राणा बचकर पहाड़ियों में निकल जाते हैं और ये युद्ध अनिनड़ीत ही रहता है यानि कि अभी भी राणा के द्वारा अधीनता स्विकार नहीं की आती है ठीक है अक गुजरात के हमदाबाद पर कब्जा करता है गुजरात में और सूरत में कब्जा करता है गुजरात में जो है वहां पर एक सूबेदार अपना खान आजम या अजीब कोका को आप अपना सूबेदार नियुक करता है इस वाद बंगाल अभियान भी करता है पहली बार उसने सम कालिम बाद दाउद खां को स्वतनता की गोशना कर देता है इसके बाद दाउद खां को पराजित करता है अकबर और बंगाल का जो है सुबेदार नियुक करता है मुनिम खां को और मुनिम खां की मरत के बाद हुसाइन कुली खां जहां को बंगाल का नया सुबेदार नियुक पनरस्भाइसथाई में वहाँ पर उसको अपना हिस्सा हिस्सा कर दिया जाता है। अभी भी लेकिन बहुत बड़ अच्छन भारत का जो है यह बाद में औरंग्जेब के द्वारा ही किया जाएगा तो अकबर के दर्बार पर नौरत रहते थे पहले नौरत का ना में महेज दास जन्म कहा हुआ था कालपी में ठीक है आमेर के राजा भारमल के पुत्र भगवा अंदास जो है इन्हें अकबर तक उसी के माद्यम से अकबर तक पहुंचा था और अकबर ने इन्हें कभी राज की राजा के उपादी भी दी थी दो हजार का मंसभ भी प्रदान किया था और अकबर के न्याय विभाग का सर्वोचा दिकारी वीरबल ही होता था जो जेस्ट वीरबल ही बना था ठीक है फिर कहते हैं कि यूसुप जई कबीले जंजाती के साथ एक संघर्ष हुआ उस संघर्ष में वीरबल की मृत्व हो जाती है इसको अबुल-फजल के बारे में आपने सुना होगा अबुल-फजल इसने आइन अक्बर ही अक्बर नामा की रचना की औ और दीन इलाही का मुख प्रोहिद भी था अबुल-फजल और इसकी हत्या सहजादा सलीम के द्वारा करा जाती है 1602 एड़ी में सलीम खतम करवा देता है जहां गिर के द्वारा तान सेन ग्वालियर के थे अकबर के जो है कंठा भरण वारी विलास की उपादी से देते हैं अगला है मान सिंग मान सिंग अमेर के राजा भारमाल का पौत्र था भगवान दास के पुत्र थे अकबर ने मेवार हल्दी घाटी काबुल-बंगाल भूमिका मान सिंग नवाता है इसका जन्म अवद के सीतापूर चेत्रे में हुआ था अकबर के पहले सेड़ सासूरी के नौकरी करता था यह और भूमी सुधार पे इसकी सबसे मात्यों पूर्ण भूमिका है भूमी सुधार पे इसने काम किया इसने दीन-ए-इलाही धर्म को स्विकार किया धीन-ए-दुलाही धर्म को प्रमुक धर्म के तौर पर मनाया इस बाद फैजी फैजी जो है यह अकबर के का राज कभी था फैजी और इसने गडित की प्रसिद्य पुस्तक लीलावती लिखिये फार्चिम उसका नुबाद कराया है ठीक है इसके बाद फिर से मैं आपको बताऊंगा पहला था बीरबल दूसरा था अबुल फजल तीसरा था ग्यांत से इसके बाद अब्दुलरहिम खान खाना मान सिंग टोडर मल टोडर मल के बाद फैजी हाकीम हुमाम और इसके बाद मुलादु प्याजा ठीक है प्रमुक घटनाओं की बात क पे Kinool एक चरीकम है जया कर समाप्त कर लिए फंद रशचत् स으 हिस नप कर दिया मंसभडारी बौस्था प्रानीका कर आया relaxation कि 1589 दह साला प्रणाली की घोषण कि 1580 में सम्राज को 12倍 में 12 प्रांतों में 12 enhance कर दिया दखण बिजय्क्य के बद ये सूब की संखिया 15 1582 में दह साला प्रणाली लागं की दीने इलाही धर्म की घोषणा की और इसके बाद 1583 में दिलाही संबत प्रारंम किया इसने तो अक्बर की दिधार्मिक नीती की बात करें तो अक्बर की जो धार्मिक नीती होती थी वो सारभौमिक साई reconstitutu की नीती थी ती, सभी धर्मों के एक साथ ले करके छलने वाली बात ुकवर करता था। अकवर ने इसलामी सिद्धान के अनुसार पे सुलह कुल की नीती को स्र्वोपरी दिया, और अपने धार्मिक विचारों में ये अब्दुल लटीब की विचारधारा से प्रभावित था अक्बर ने इसलाम के मूल तत्तों को समझने के लिए इबादत खानगर निर्मार कराया और उलेमाओं से धार्मिक विचियों पर मध्वेश समप्त करने के लिए मजहर घोष्टना पत्र जारी किया सभी धर्मों में समंज़ से स्थापित करने के लिए धीन इलाही धर्मों की स्थापना की इसने एक ऐसा धर्म बनाना चाहे जिसमें सभी धर्मों के जो मत्हों सिद्धानतों उनको सरोपर ही रखा जाए, इसके दौरा सुलह कुल की नीति के तहथ इसने क्या किया, सभी धर्मों को महत्त दिया, आदर करना प्रारम किया, धार्मिक सहिसुरता के नीति का पालन किया, सूफी संतों से भी सुलह एक कुल की नीति पर जोड़ देने की बात कही, धार्मिक कटरता को कम करने की बात कही, यह इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल था, अकबर का धार्मिक नीति के तहित, ठीक है, इसके अलवा, मजहर घोष् अंतिम व्याक्या कौन करेगा अकबर करेगा इसी को मजहर गोषनापत्र कहते हैं ठीक है इस दास्तावेज लाने का मुख्ष देश यह था कि जो उलेमा होते थे उस समय पर मौलवी होते थे उनके विरोध को खतम करना और राजा को सर्प्रमुक्ता देना तो राजत्य की गर दो राजा धर्मिक मामलों की अंतिम व्याक्या की जाएगी और अकबर ने अपने अपको सुल्तान ए-आदिल या इमाम ए-दिल की उपादी धारन की ठीक है अपने आपको आदिल बना दिया ठीक है तो यह हो गया उसका मजहर नामा उससे पहले मैंने बात किसकी की उससे प लेकिन 1563 में पहले वो हिंदुओं पर जजिया कर लगा हटा देता है तीर्थ कर हटा देता है सभी प्रकार के वो कर जो धार्मिक करते पहले उन्हें हटाता है इसके बद राज-काज में उदार धार्मिक नीति का अनुसरण करता है विक्दिगत तोर पर भी वो ऐसे आचरण करने का प्रयास करता है और धार्मिक मायमलों में अकबर जो है बच्पन से ही जिग्यासु प्रब single प्रब्दिका ता उसके अबादत खाने में क्योवल मुसलमान भाग नहीं ले सकते थे बिलकि कोई भी भाग ले सकता था तो पहले शुरुओत में तो जान आए बादत खाना खु़ा लेकिन बाद में फिर सब को खु़ा बराषपत युआर के दिनों बैठता था 1778 के बाद अकबर के इबादत खाने के दर्बाजे हिंदू धर्म, जहन धर्म, बहुत धर्म, यहूदी धर्म, पार्शी धर्म, इसाईयों के लिए खोल दिये गए और जिसका मूल उद्देस था सत्य का पता करना तो सभी धर्मों के लोगों को एक साथ बैठाता था और बैठाने के बाद जो है अपने अपने धर्मी की स्रिष्टता के बारे में उनको सिद्ध करने के लिए अकबर जो है उन्हें डिवेट करने के लिए बोलता था और 1782 में अकबर ने इबादत खाने को बंद कर दिया ठीक है इबादत खाने की क्योंकि उसमें बहुत साई निरर्थक भहसे भी होती थी धर्म को लेकर आपसे विवाद हो जाते थे ठीक है और बहसों में आकर कि अकबर के कई बार जो है उसको समझी में नहीं आता था कि कौन सा धर्म सही है कौन सा गलत है तो ऐसे में उसने फिर इस बहसों को और वो कही न कहीं पर चीज़ें समझ नहीं पाया और अंतु गत्व उसको लगा कि सभी धर्मों में बात देखी है इसलिए फिर एक धर्म बनाता है दीन-ईलाहिए और इबादत खाने को बंद कर देता है ठीक है तो कही न कहीं पर एक चीजह और वो देखता करते हैं अपने धर्म को सर्भोपई रखते हैं एसे में अखर घौस्ना पत्र करता है और थर्म लेकर आता है तो अबादत क奶न की बहसों से ओ एक नए धर्म कि इस्थापना करता है धीक है धुन Lebensmittaharwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwarwar यह वाधित धार्मिक शय सुनता पर अधारित था। कटःता का विरोथ था। रहा हे संप्र Immediately कोई यहां पर इस्थान नहीं था। यानि कि दिन बिन इलाही धर्म कोई भी तो करता था है जो और मचुGUारों के साथ भोजन ठीक है इसके बाद जो है विसुद्ध नयतिक जीवन वितीत करना होता था अल-पयायू में बांजह सारीरिक संबंद इस्थापित नहीं किया जा सकता था ऐसे बहुत सारे सिद्दांत उसने यहां पर प्रतिपादित किये थे अपने धर्म ठीक है इसके बाद जो है बहुत साहे लोग जो दीन इलाही में दिक्षा ग्रांड करते थे तो ब्रास्पतिवार के दिन बैठता था ज चार चरण होते थे जमीन संपत्थि संव मान और धर्म ये चार चरण उन चारों चरण के सहई जो है कहिए पयले जमीन संपत्ति अपना सम्मान अपना धर्म सारा कुंछ आरपन कर देना होता थैं और शहार गानाई इस लाग बोला जाता था इसके बाद दीन इलाही की ठीक है दिक्षा मिलते थी सब कुछ गरांड करने के बाद और डाक्टर बिसेंथ इसमित कहते हैं कि अकबर ने ये धर्म उपन करके सबसे बड़ी गलती ये उसके बुद्धिमानी का प्रतीक नहीं था बलकि एक महान भूल थी क्योंकि इसके बाद जो है धीरे धीरे फिर समा जैन धर्म से हर विजय सूरी को बुलाया जिन चंद्र सूरी को बलाया विजय सेन सूरी को बलाया सान चांती चंद्र सूरी को बुलाया इसका पार्सी धर्म से दस्तूर मस्तर जीराणा को बुलाया इसाई धर्म से एका बाबी को बुलाया मुन से रौत को बुलाया ऐसे कर अगबर किमृत्यू हो जाती है और अकबर किमृत्यू के बाद उसका बेटा सलीम गद्धी पर बैठता है उससे पहले ही वह विद्रोग करना चालू कर देता है क्योंकि उसको लगता है कि उसके पीता का जो है प्रेम जो है अपने पोते के प्रती जादा उस समय खुसरो साह इसका पोता होता था मेरे पीता कहीं पर चला मुझे राजा ना बना टे एसे में तो तो प्रारंबिक जीवन जहां गेर जो है लगबग आपका 30 अगस्त 1579 को इसका जन्म हुआ अकबर की पत्नी थी जिसका नाम था हरखा भाई इसी को जोधा भाई बोलते हैं इसका नाम बाद में रख देता है मरियम उज्जमानी इसका यह भी नाम मिलता है मरियम उज्जमानी आए बाई यह भाई या जोधा भाई उसे देखा जाए वास्तों में इसके जोधा बाई जो थी वो सलीम की पत्मिय यह यहां पर हर लिचक्वाज ब्यच्था कि नहीं मिलता श्तिमानी कुषे और इसका जोधा दिया और सब्राइब इसका जोधा कर दिया कर दो इक जहांगेर का राज्य विशेख जो है जो है तीन नौवंबर पंदरा सोलह सो पांच को आगरा में किया गया पहला बिवा इसने आमेर की राजा भारमल की पुत्री के साथ किया ठीक है तो देखे राजपूत आना कितना ज्यादा घुश चुका है मुगल संब्राट में पहले तो अक्बर और जो संतान भी राजपूत रानी का ही पुत्र राजपूत थी हर्खवाई ठीक है इसके बाद फिर जहांगेर ने अपना विवा जो है अमेर की राजा भारमल की पुत्री के साथ किया और मान सिंग की जो मान भाई। इसका भीवा हुआ मानभाई से खुस्रों का जन्म होता है जो घुस्रों पैदा होता हूं मानभाई से होता है जहांगेर का दूसरा ने जो है नसुरुदीन जहांगीर बासाह गाजी के नाम से उपादी लेकर के सिंघासन गद्डी पर बैठता है और गद्डी पर बैठते ही खुस्रों विद्रोभ कर देता है खुस्रों की सायता करने के कारण्ट से पांचवे गुरू अर्जुन देव को फांसी पर लटकवा दिया जाता है तो खुजरों की सायता में सामिर अन्य वेक्तियों को bhi सजा दी जाती है जैसे अबदुर्रह्यम छान खाना का इसको कठ़ोरियात दे जाती है नूर जहां का पता होता है इत्माधुष। इसको कैट में डाल देता है और इत्मादुद दौला का बेटा मुहमद सरीफ इसको मौत के घाट नितार देता है थानेश्वर के सेख निजाम को निर्वाशित कर देता है मक्का भेज देता है और अर्जुन देव को फांसी देता है ठीक है अब कहानी आती है मेरून निशा क मेरूण निशा का नाम ही नूर जहां था ठीक है तो म मेरूण निशा का जघन 1577 को कंधार में होटा OW इसके पीता का नाम गियास बेक था इसे CKS इत्माधुद दूला भी बोलते हैं इसका भी वा होता है आशलेकिली से अलीकुली से इसको अफगान भी बोला जाता है अधिक है और कहते हैं कि शेर 시म आफगान को एक युद्ध होता है मरवाने के बाद आपस में साधी कर लेते हैं और इसका नाम रख देते हैं नूर महल या नूर जहां के नाम से बाथसा बेगम के नाम से भी इसको जानते हैं ठीक है और जब से यह आती है सासन सत्ता पर उसके बाद से फिर नूर जहां का प्रवाब बढ़ जाता है जहां गिर और खुर्रम, साय जहां, यह सारे चौकडी इनको नूर जानी चौकडी बोलते हैं, चाल लोग मिल करके एक साथ रहते थे और जहांगीर तो शासन प्रशासन में था लेकिन बीमार रहने लग गया था लाश्चामे में, ठीक है, तो और जहांगीर ने एक न्याय की जंजीर ल सके जिसे छलवाए था, इसके बाद जहांगीर ने बीर सिंग गुंदेला के नतनी बादियम से अबुल फजल की हत्याभी करवा देता है और जहां गिर जो है मान से इनको बूरा भेडिया भी कहता है इसके बाद खुर्रम का विद्रोग होना चालू हो जाता है साय जहां भी विद्रोग करना चालू कर देता है तो पहले साय जहां इनी के साथ था इनी के गुट में था लेकिन साय जहां को लगने लग जाता है कि सा इसके विद्रो है को महावत खौं और परवेज खाय Νुर जहां के द्वारा फारस का च्छाय होता है कंधार वाले च्छेद पर कब्ज़ कर लेता है महावत खाया कृच से लगातार बहुत ज्यदा पर्यास कहाँ तोड़ने का प्रयास कर रही थी तो ऐसे महावत खाया जेलम टटके साही सीवे पर कबजा कर लिया जाता है और नूर जाहां की कुटनी से सेना को अपने कबजे पर कर लिया जाता है माबद का दच्छन भाग जाता है ठीक है जहांगीर के द्वारा बड़े इस तर पर समराज का विस्तार भी किया जाता है सबसे पहले मेवार अभि कभ्यास किया था लेकिन मेवार पर विजय पराप्त नहीं कर पाया था तो जहां गीर के द WILL रह कई सायनिक अभियान बेजे जाते हैं और जिसने से एक अभियान साहजե्दा कुर्रम यानी Dataक नितन पर बेजा जाता है और मेवार के सासक अमर सिंग युम खुर्रम के मद्धी एक संधी होती है अमर सिंग ने मुगल अधिनता स्विकार कर लेता है ठीक है इसके बाद कांगड़ा अगला है कांगड़ा भियान 1620 में राजा विक्रमा जीत बगेला ने किले की घेराबंदी करता है और अपने अधीकार में किले को ले लेता है कांगड़ा के मद्धาม मुगल अधिनता स्विकार कर लेता है इसके बाद एहमद नगर अहमद नगर छेत्र को भी जहांगीर जीता पता है जहानगीर जबरन धर्मात्रण करने का विरोधी था। जनकारी मिलती हमें आयने जहांगीरि में। जहांगीर नाकेवल अकबर कि सुलहकून की नीथी का नुसर 맛이 बलकि भासा बासा की तस्वीरें देने के सिलसला भी जारी किया। इसके बाद जहांगीर ने दर्बार पे बहुत सरे तेवहार मनाने चालू के जो कि हिंदूों के थे दीवाली, होली, दसहरा, राकी, शिवरात्री यह सभी हिंदू तेवहारों को मनाने का रिवाज प्रारम किया। पंजाब में गोहत्या बंद करा दी, जहांगीर ने दर्बार में नौरोज तेवहार को भी मनाना प्रारम किया, जहांगीर ने मंदिरों और ब्रामणों को दान और उपहार देने की अकबर के रिवाज को जारी रखा, ठीक है, इसके अलावा जहांगीर के द्वारा, जहांग की बलियां भी दी गई थी उसमें, इसके लाव गुजरात के जैन मंदिरों को बंद करवाने का भी आदेश उसने दिया था, गुजरात के जैन मंदिरों को बंद करवा दिया था, जहांगीर धार्मिक तोर पे मूर्ति पूजा का खंडन करता है, एकेस और वाद पर बल प्रदान करता है, जहां गीर के समय परट पे ही बहुत सारे वीदेसी यूरोपी आकमड आने चालो हो जाते हैं, इसी के टाइम परट पे सबसे पहले एक अंग्रेज आता है, बिलियम-हॉकिंग्स पहला जो बिदेसी-अंग्रेज आता है, वो जहांगीर के दर बार में आत 1515 बनाने की विधी का विष्षकार वे किया गया इसी टाइम प्रेट पर कहते हैं कि जो नूर जाहां की मात पी एक विष्षकार आईने की पॉस्ताइब कर जाता है और इसके समय कई बनाने की पुस्तक है जिसमें जहांगीर द्वारा जारी किये गए बारा अध्यादेशों का समूह इसमें दिया गया है नेक सासक है साय जहां ठीक है सहाबुद्दीन मुहम्मद साय जहां ठीक है पहले इसका नाम तक खुर्रम और खुर्रम जो है फिर पांच जन्वरी 1592 को सासन सत्ती पर सासन इसका जन्म राज्या विशेक इसका चार फरवरी 1628 को होता है और साय जहां ने दिल्ली के निकट साय जहानाबाद नगर की स्थापना की ठीक है इसने राजदानी आगरा से दिल्ली स्थांत्रित की और इसका राज रोहन की बात करें तो जहांगीर की मृत्तु के समय साय जहां दच्छ कर लिया ठीक है तो यह भी कहते हैं कि दर्बार बक्स को बली का बक्रा बनाया इसने तो जहांगीर की मृत्तु के बाद यह दच्छिन भारत में था और जब दच्छिन भारत में था तो साय जहां के जो सतुर थे आसफ खां उनके द्वारा जो है खुसरो का लड़का जो द अर्जुमंद बानुबेगं से विवा रोता चैनल के नाम से प्रशिद ह再見 और जो क समराज विश्तार की आप करें तो साइज दहाने सबसे पहले अहमद नगर का किला जीता अहमद नगर के किलों को जीत करके मोगल सम्राज मिला लिया इसके बाद गोलकुंडा को जीत लिया कुटुप साहज से मुगलों की संदी कर ली जो लकुंडा के बाद वीजापूर से संदी कर ली कंधार को समराज में मिला लिया इसके समय बहुत सारे विदेशी यात्री भी आए जैसे पीटर मुंडी इतावली यात्री था वह आयता साहां के दर्बार में फ्रांसिस वर्नियर ये एक चिकिस्सक था फ्रांसिसी था ये भी इसके दर्बार भी निकोली मानुची यही तावली यात्री था यह दारासिको की सेना में तोपची का काम भी करता है बादमेची किस्तक भी था इसके बाद ट्रेवनियर भी आया है फ्रांसिसी यात्री था छह बार भारत की यात्रा कर चुका है पेसे से जवरी था अपने यात्रा ब्रतांत में एंडिया इंडिया अगनामक पुुस्तक पर पूरी जिता है चैनी च्धार्य में Babi तीर थियात्रा कर लगाया बाद में कासी के कविद्रा चार की प्रात्ना पर तीर थियात्रा कर को समाप्त कर लिया ठीक है तो हिंद्रियों पर ये तीर थियात्रा कर भी लगाता है और बाद में जो है कविद्रा चार के कहने पर जो है ये तीर थियात्रा समाप्त कर लेता है में गय होत्या को समाप्त करता है अहमदाबाद में चिंता मड़ी मंतिर का निज्जरोधार कराता है इसके बाद इसके द्वारा जरोखा चलते हिए जरोखा दर्दन लडकार मुस्लिम लड़की की साधी पर प्रदिबंद लगा करके हिंदू हो तो साधी हो सकते हैं पूरा लब जाहत को समर्थन किया उत्राधिकार के लिए साय जहां ने साय जब कहते हैं उसका जीवन ब्रद्ध होने लगा तो उसके पुत्रों में उत्राधिकार को लेकर कि युद्ध छड़ गया सबसे अधर प्रेमों दाराशिकों से क लिए साय सुजाने बंगाल को अपने आपको सुतंत्र साशक साय जोने बंगाल वाले शैटक अपने साशक गोसित कर दिया और आनंग जेव नेमůराज से बात की देखो ऐसे नहीं होगा पहले एक साथ मिलते हैं मिलने के बाद पिर बात की बात देखेंगे पहले मुराद और और अरंग जेव एक साथ मिले और मिलने के बाद जो है एक साथ इन्होंने युद्ध करना चालू किया ठीक है पहले क्या किया पहले इनका टार्गेट एक बेखती था पहले टार्गेट इन्हों ने किया जो है धर्मत का युद्ध हुआ धर्मत का युद्ध हुआ पंदरह-अपरेल 1662 को साही सेना एक तरप थी साही सेना दारसीकों के पास थी और साही सेना में जस्वन ठाप स्वक्राइब नायक था और साह Mich लिषृष और साही सेना के मद्धि convergence साही सेना जीथ गई यहां से साहि सुझा गयब हो गया और इसके बाद इसके बしました्यम्य और ये बश्तयों ठाउनों को इना कि G5 और ανतार को तो कि था से जो है इसमें फिक हूं जो इसमें वी और यिट ये This में अरुईराCो पराजित हुआ और को वे बना लिये शाय साह साथ थो उसने अपने तीनों भाइयों को खDas कर दिया कहते हैं कि दाराषिकों को उपर हाथी चलवा दिये उसको भी पूरी तरीके से उसकी भीत हतम है उसको इसके बाद साय सुजा करके और अरकाण चला शत्रावाय। इसके बादिवररा की इउध्य होता है, इसको फूल है इन्यंहें के ऋपला के अन्यं नर्णायक उतिया जैज्ञ होल्ता है। आपको मिलेंगे वो पूरा समसान कब्रिस्तान है अप जाएंगे अकेले नहीं दफनाया है मुगल समराज के बहुत सारे लोग बाद में फिर उसमें जितने मरते गए सबको ही दफनाते चले गए तो यह अंतिम उत्रादिकार था देवराय का युद्ध जो अंतिम हुआ था सब्सक्राइबराय का सब्सक्राइब के दोरन युद्ध इतने सारे युद्ध किये गए पहला युद्ध बहादुर पुर और hollandart 14mist सांभा साइस माहा सामुगड के युद्ध में साही सेना और और büyük युव और मुरत को यहां पर बंदि बना लिए ठीक है इसके बाद घजोन इसके आप देवराय के जीता यूद्ध havia भी को पास होगी तल्वार के दम पर राजय का ठीन के यह Africans मांसार का बेटा का विवाह दिलरास बानो-बेगम, भी बनी वर्वाइन पर हमाराष्ट में और उंगाबाद वहां पर हु बहु नकल की है ताज महल की ताज महलसे कि भद्धी नकल भदी होता है है 31 जुलाइ को सामुगर्ण की जैसे बीजय होती है इसके बाद धूसरा जो राज्या विशेक कराता है यह पांच जtillून 1679 को जब ये देवराई की विजय करके आता है ठीक है तो दोनों ध्यान रखेगा इसने अबुल मुझवफर आलमगीर की उपाधी धारन की आलमगीर भी बोला जाता इसको तो अब इसने काम क्या क्या किये सबसे पहले टैक्स लगाने चालू किये जितने भर के टैक्स बंद ह गये थे तो इसने राहेदारी पांदारी अबवानों करों को समाप्त किया कुरान की नकले तैयार कराई तथा जो है विविन प्रकार के औरंग्जेव ने सिजदे पर रोक लगा दी सिक्कों पर कल्मा को दुआने पर मलाही कर दी नौरोज तेवार दर्बार पे संगीत बं संत्री बनवाना समाप्त कर दिया होली वा मुहर्रम सारजुनिक रूप से मनाय जाने पर रोक लगा दी दर्बारियों के रेशिम वस्तरों को रेश्मी वस्तर पहनने से रोक लगा दी ठीक है तो विविन मामलों पर ये जो है कट्टरवादी हो गया और इसके द्वारा अंदिर जो की मतुरा में बना था इसको भी नश्ठ कर वाया मतु मझ्जीदों का निर्मान कर्वाना सुरू किया उनकी जगह पे और अंग जेब ने हिंदुओं पर तीर्थिया सब पे जजिया कर लगा दिया जजिया वच्चूलने के लिए अधिकारी बनाया अमीन ने न जुल्पकार अली खान के कहने पर इसने जजियकर बात में समाप्त कर दिया ठीक है तो जजियकर ये हो गया आपका ठीक है जुल्पकार अगला सासा का आएगा जुल्पकार खान के द्वारा फिर जजियकर समाप्त किया जाता है औरंग जेब के द्वारा ठीक है इसको लगा पार्य होता था कि ये सरीयत के अनुसाल लोग जीवन जी रहें या नहीं जी रहें इसलामी कानून के अनुसाल लोग जीवन जी रहें या नहीं जी रहें साध्मिय किस्तानों पर सराब भांग गांजा जैसे मादग वरस्तियों का सेवन दो नहीं किया जा रहा है वेश्याले विबिन ने विद्रोह हुए और फिर इसने बड़े इस्तर पर जो है समराज्य को जो है स्थापित करने का भी कारे किया इसके साम पर अफगान विद्रोह हुआ किसाना कास्तकार जमीदारों किया गया झाटरों किया जाता है और यह जमीदारों के नितत्यों में पूरा अंदोलन होता है गोकुला नामक तो यह जो है चापा मार और लूट पाठ्या करते हैं गुरिला योद्ध पद्धिति का प्रयोग करते हैं राजा राम के दौरा जातों का भी एक अपना समय रहा है इसके बाद सतनामी या मुंडिया बिद्रो हुआ है सतनामी विड्रो जो है यह नारनौल नामक इस्थान पर सतनामी संप्रदाय के द्वारा प्रारम किया गया था सतनामी लोग बैरागी होते थे अध्सुद दद्वयतवाद को मानने वाले लोग होते थे और मुगल सैनिक और सतनामी आपस में एक बार जगडा हो गया उसके बा बाहदुर को मरत उडंडे भी दे दिया और इसके बाद गुर गोविन सिंग ने खालसा पंद किया इन से सुरुवाद के अन्य बिद्रो की बात करें तो बुंदेला बिद्रो भी होता है और चा के सासक चंपत्राय के नितुत्त में एक राजा छात्र साल के नितुत्त में यहां पर विद्रो देखने को मिलता है अकबर इसी के दौरान जो है मेवाड में जो है अगर वहां पर विद्रो किया जाता है लेकिन उपर आजित हो जाता है पुर्त गालियों के दौरा भी 1686 में औरंग जेब के पर बिरोध किया जाता है लेकिन अंत्तों गत्तों इन्हें परास्त कर देता है तो इस तरीके से अक्बर के साथ पर विभी ने विद्रो हुए और अक्बर के द्वारा सम्राज्य का व्यापक के स्थापित करके रखा गया ठीक है अब बात करते हैं मुगल-कालीन-प्रशाश संक्तमान और उसी मुलइन कैसा थे सबस्ноई मुगल-कालीन-प्रशाशंत कि रही है सबसें पहले सकती थी केंदरी वियुक्त विवस्ताह थे जो की नियंतरन और संतूलन पर अधारीत थी केंद्री प्रशाशन थाए अकबर के सासंकाल में चार मंतरी पद थे। पहला वजीर का पद डीवान का पद जो पद अरी है को समाप्त करने के लिए इस पड़ की स्थापना की गई थी और यह पद्जु विद्ध और राजस्यु के मामले होता था मुगल काल में दिवान सम्राट के सधारण करियों की देखबालिवी करता था तता मुगलकाल में अ Äसत खाने सराधी के 30 वर्षों तक दिवान के पत पर रहा है और दिवान की सहयता के लिए अन्य बहुत सारे अधिकारी होते थे जैसे कि दिवान फाहिषग यगान फाहिए एक करने वादिकारी होता था लौते था इह ऑई ऐकानीरक्षख होता और ये मिश्रिफ इसके उलब,' साहेन को की भर्ती करना सेन को का हुलिया रखवाना रशत का प्रबंधन करना सेना में अनुशाशन रखना साही महल की सुरक्षा करना मनजब दारी व्यवस्ता को सुचार रूप से होता था हूए इसके बाद है मीरे समा तो अकबर ने इस पद की स्थापना की घरेलू मामला का प्रदान होता था मीरे समण यह सम्राप के परिवार महल उसके दैनिक आउशक्ताओं की पूर्ती करता था इसके पास सम्राप के अंतरगत आने वाले कारखानों के प्रबंद का सुतंत प्रभार होता था ठीक है तो मीरे समझ होता था गरेलु मामलों का प्रदान होता था इसके बाद सद्र कुल या सद्रु सुदूर ये धार्मिक मामलों में बादसाह का सलाकार होता था सेखुल इसलाम भी इसे कहा जाता था मुगल काल में सरप्रथम सेख गदाई को जो है सद्र के नाम पे पहला सद्र हिश्जिक को गोसित किया गया था ठीक है इसके बाद प्रांतिए प्रसाषन की बात करें तो जो पुरा केंद्र था वो प्रांतों में बठा तो जिससे सूबा कहते थे ठीक है और सर्बोच अदिकारी जो होता था किसी भी प्रांत का वो सूबेदार होता था, इसे सिपह सालार भी कहा जाता था, ठीक है, सूबा जो होता था, वो जिलों में बटा होता था, जिले का सर्बोच अदिकारी फौजदार होता था, जिला जो होता था, वो सरकार या जिला, सरक सरकार या जिलों में बिवाजित किया जाता था सरकार या जिला जो होता था वो परगनों में बिवाजित होता था परगना या महाल भी बोलते थे यहां का सर्वोच अदिकारी सिक्धार होता था और परगना जो होता था गाउं से मिलके बनता था परगना जो है वो गाउं पर परगना जो है गाउं में भी वाजित होता था गाउं का सर्बोच अधिकारी मुकदम होता था मुकदम या चौदरी या खुद कहा जाता था तो केंदरे में सबसे उपर सासक बैटता था राजा उसके नीचे प्रांत होता था प्रांत को सूबा कहा जाता था यहां पर सीपैस तो सूबय प्रांत के प्रशाशन में अकबर अपने संपूर समराज को 12 प्रांतों में प्रवाजित करता है अंतिन समय में दच्छण भारत के संपूर को नश्rare कुछ इसे संधियां सरदारों को मंसब प्रदान करने नहीं था प्रांती दीवान की बात करते हैं प्रांतों में दीवान का पद होता था इस प्रद्गवत सजन अख़े अख्वर ने सूबदार की सक्ति को नियंदृत करने के लिए किया था घूर कारी प्रमुक्त रखना बूराजशू चितने भी कर नंकि करना सूब रखना सूबह की सोंचना स्चना खरना सूबह दिवान पर नियंत्रा रखना उसनों के बाद अग्ला अधिकार होता था वकसी तो प। प्रांति इस्तर पर नेउपता चमें ये कि अन्रोध पर की जाती थि इसका मुख्य कारे होता था कि देख भाल करना ऐध़ता था मेरवक्सी जो वह तो है다가bak ऑने वोता था है कम अबेतन का बिवरन करता था में बैतन का विवरन करता था ते वान एiosa काम किया जाता था सेंट्रल गोर्वर्मेंट में मीर बक्षी का काम होता था सेन का संगठन करना सेनकी बरति करना उनकी संख्या में जब कि ब्रति काल रामक्य के थ før ex प्रांति यह पत्थ आपका मीर अदल तो यह सद्र की द्रिष्टी से प्रजा को नैतिक और चरित्रिक इसलाम के धार्मिक कानूनों का पालन करने की व्योस्था करता था काजी की द्रिष्ट से न्याय भी करता था कोटवाल का पद होता था कोटवाल सूबे की राददानी में बड़े बड़े नगरों में कानून और व्योस्ता की देखभाल करता था तो यह प्रमुकपद थे ठीक है और जिले के isans कि बात करें यह तो हो गया सूब का अगा सान्था का प्रिसाषण जिले के प्रिस Says तो मुगलकाल सी में में सबसे बड़ा अधिकारी जो होता था फौजदार होता था आमिल या कोतवाल या काजी महत्रपूर अधिकारी होते थे जो इसकी मदद करते थे तो फौजदार जिले का मुख प्रसासक होता था कार जिलों में कानून व्यूस्था बनाय रखने का मुख का रहे था इसका च कपद होता है वैसे ही यहां पर आमिल कपद था इसका कारे होता था लगान वशूल करना क्रिशी और किसानों की देख भाल करना एक और अधिकारी होता था जिले इस्तर पर जिसको बलता है वितिक्ची वितिक्ची क्लर्क होता था लीपिक होता था इसका काम होता था भूमी औ न्याए कारे करने वाला दिकारी होता ता औ रंगजाप के काल में territoria जकात करो की वसूली भी यही करता था इसके बाद जिले के बाद गाउं परगणों में बटा होता था तो यहां पर प्रमुक जो होता था वह आपका प्रशाषन का उतरत मुगलों के अधिकारियों को नहीं दिया जाता ग्राम पंचायतों में गाउं इक परसाषन की डेकवाल की बात के जाती है ठीक है तो यह आपका पूरा कपूरा हो गया इसके बाद दे defauseकरी मुगल्कारी मंदर घाहों की देकवाल करता था बयूतात 50 का रखान को बयूतात का जाता था मुगल्कारीमें जितने भी कारखाने होते हैं दे def entails उतात कहा जाता था और मुसद्धी नामक अधिकारी जो होता था बंदर काहों में प्रसाशन की देखबाल करता था इसके बाद खिलत एक तरीके की पोसाग थी बादसाहब विशेश आउसरों पर इस पोसाग को पहनता था ठीक है तो यह ध्यान रखिएगा और कहते हैं कि अक अकबर के सम्मान में इसको पहना भी था ठीक है इसके बाद नेक्स्ट है मुगल' कालीन ठीके तो बाबर ने जू है काबुल में चांदी का सहरूक सिक्क्द किस ने छलाय था यह था और द्यान रखियेगा कंधार में भाबरी नामक चशिक्क्रा चलाय था शेर सासॉरी ने सुद्ध चांदी का रूपयाच चलाया था और तांबे का पैसा चलाया था ठीक है अकबर ने सुने का सिक्का जो चलाया है इसको समसन उतने हैं 북graduate टो संसन इलाही पका दाम ये भी चलाया था अकबर ने इसके बाद जो है अकबर ने अपने कुछ सिक्कों पर राम और सीता की मूर्ति कंकन भी करवाया था तांबे का सबसे छोटा सिक्का जीतल है ठीक है जहांगीर निशार नामक सिक्का चलवाया और साय जहांगीर निशार नामक सिक्का चलवाया औ में उसके टकसाल में समसायदर रुप्या चापे गए तकसाल के अधिकारी को दरोंगे दारू sc कुछ कहा जाता था दरोगय दारुल जर्ब कहा जाता था मुगलकार में टकसाल के अधिकारी को दरोगय दारुल जल्ब कहा जाता था शिक्कों में अपनी अनुकृति खुदवाने का प्रारम जो है जहांगीर के द्वारा कि जाती है जहांगीर अपनी अनुकृति सिक्कों मे प्रारम करता है अब देखो सबसे इंपोर्टेन चीज जो थी मुगल काल में ओथी मनसबदारी प्रणाली तो मनसबदारी प्रणाली एक सरकारी सोपान विवस्था थी एक हाई-यारकी थी जिसमें जितने भी मुगल अधिकारी थे वहिए सायन Сवा से जुड़े होँ इनको सोपान किया गया थे प्रोटोपॉल में निर्दारित किया गया था ठोटो कॉल दिया गया था त्रीके से असान भासम में आपको समझाओ तो मनसब का मतलब किसका क्या उधा होगा? उसे मन्सब कहते है! मन्सबदार कहते है! उधा मन्सबदार होता है उसका वही उधा होगा, सलरे को निरधारित करेगा तो मनसब दारी बेवस्था जो है अकबर के द्वारा लागू की गई और मनसब दारी बेवस्था जो है यह आपका ऐसा नहीं कि अकबर ने पहली बार चालू किया मंगोलों के द्वारा दसमलो पद्धति चालू की गई थी उसी का मनसबदारों को बेतन वा जागीर के रूप में नगत तौर पर दिया जाता था लेकिन इनको प्रसासनिक अधिकार नहीं था लेकिन किया क्या जाता था मनसबदारों को जो जागीर दी जाती थी वो जागीर जो है बेतन के तौर पर दी जाती थी राजसुप्राप्ति का अध भूमी भी दे जाती थी यह नगत के तौर पर भी वेतन दिया जाता था दोनों चीजें व को सवरूप मनसबदारों क्लिए इसा होता था ऑर होता नहीं था जैसे का Tale 2000-2000 का सब्सचास चमंद दार 500 का मनसब्दार तो मनसबदार के अंदर उतने सवार उसे 민 लेने होते थे और उतनी उसको जाथ मिलती थी ठीक है तो यह सायनिक होते थे इतने सायनिक uh ко बेतन नड़ारी ताहिक के इस्तान पे जागीर में होने वाली वास्तवी כי के माघभाग्य के गई यानि कि सवार संख्या में अत्रिक्ति प्रद्ध की गई और ऐसे में मनसब्दार की महत्रपूर्पदी अभियान है तो नियुक्ति के समय होती थी मनसब्दारी ब्यवस्ता में मराठो की नियुक्ति साहजहा ने अहमा दगर अभियान से प्रारम की थी मनसब्दारी ब्यवस् कई तरीके थे एक था निम नसपा निम देना दें अंतर ग्षतते दो साइनगों के वीच में गोडा मिलता था इसे बोलते था इतिकों धाना स्थ यह तॉरता था यह कशक्ता का मतलब है एक जैनिक और सानी को ईग गोडा हुआ एक सेनिक गोड़ा मिलेगा दू असपा का मतलब दो घोड़े एक गुर्षवार मिले इसके बाद सिंग असपा का मतलब एक गुर실ब घोड़े गुर्सवार जिसके पास तीन गोड़े तो दू असप और सिंग असप प्रारम किया जहां गिर के द्वारा ठीक तो पहले क्या होते थे जात और सवार इसके तहट जो है पैदल सिपाही और साथ में उनको सवार यानि की गुर्सवाल मिरते थे जितनी संख्या होती थी उतना पान सो से बड़ा एक हजार एक हजार से बड़ा दो हजार उसी साब से पूरा दिया जाता था यह वह द्या जाते थे तो यह आपका पूरा का पूरा जो है मनसबदारी परणाली से जुड़े हुई जो भी Said रिक अब आप लोग बहुत नजदीक है इसके बाद आगला आप मुगल काल में फसल उत्पादन के लिए जो राज़ सुप्रणाली इस्थापित की गई उसको एक है आएने दैसाला पद्दती चालू की गई दैसाला पद्दती सुरू की तोडर भी उत्पादन होता था और दस वर्फों के उत्पादन के दौरान उनके जो प्रचलित मूले होता था उसका आउस्षद निकाला जाता था और उस आउस्षद का एक बटे तीन हिस्सा जो है राजस्यों के तौर पर वसूला आ जाता था इसको बोलते हैं हम आईने 10 साला ठीक दौर पर राजस्यों के तौर लिए जाता था ठीक है इस प्रणाली के अंतरगत एक बटे दस भाग प्रत्तिएक वर्स व सूल किया जाता था ठीक है तो इसको बोलते हैं इसको जो है यह है नई साला बेवस्ता प्रार्म में संपूनाराज में लागू नहीं की गई थी के और उनी हिकहत्गों में प्रछलित की गई थी जहां पे जबती प्रनाली थी यहां परतर्णी देसीड पत्ताुरा यह ता जाता था और हर साल एक बड़े दस हिंसा उससे लिया जाता था यह थी दैसाला पद्धती ठीक है तो दैसाला में भूमी की जांस संभौ थी और अधिकारियों के द्वारा मनमानी जो की जाती थी भूर राजस उत्पादन में वह समाप्त हो गई और राजस्यू की मांग में इतने साल इतना मिलेगा ठीक है यह थी आपकी दैसाला पद्धती लेकिन कई बार जो है जो है उत्पादक्ता कई वरसों में अच्छी नहीं होती थी कई वरसों में ज्यादा अच्छी होती थी तो किसानों को इसका नुकसान भी होता था और यह महेंगी थी क्योंकि एक टैक्स बंदी प्रणाली चालू किक गई इसको कानकूठ प्रणाली दाना यह क złानकस बंदी बोलते हैं तो सबद्धती के तहीत अनाच के उत्पादक्ता का आक्लन किया जाता था नकस बंदी के तहीत और इसमें पूरे गाउं पर जो है करकर निरधारन कर दिया जाता था की और पुरे गाउं को और पिछले करके जो पहले पहले कर लिया जाता था उसी करके उनुमान में टैक्स लगा दिया जाता था नज्कृ तो इस फृचाल कौुछ परता को अपनाई परतू इसको झो है यह ध्याना रखेंगा नक्स्वन्दी यह प्रणाली आफ की चलती है इसके बाद चीक संकालिब को फूरहमय तरीके तोंस प्रजूल कई भूल Ç. और स्कृण के समय में कई सारे थे बाबर के समकालीन था जिसका नाम था विहजाद विहजाद जो है इसको पूर्वकर राफिल भी बोलते हैं ये फारस का प्रसिद्य चित्रकार था और अकबर के समकालीन था तज्वकी बाबरी में बाबर में विजहाद को अग्रडी चित्रकार के तौर पे ब अगला चित्रकाल है दस्तान ए अमीर हमजा यह एक चित्रित पांडुलिपी हमें मिली है जिसकी हुमाईव ने सिरुवाद की और इसके तहट मीर सयद अमीर को नियुक्त किया इसको बनाने के लिए और बाद में फिर अकबर ने इसको पूंड करवाया इसमें 1200 चित्रों का सं अकबर काल में कई सारे लोग जो चित्रकला को लेकर के प्रमुख थे पहला तो अब्दुल्समित था इसको अकबर ने सिरी कमल की उपादी ती और हमायू ने मीर सयद अमिली को अमल को नासिर नादिर उल अस्र की उपादी ती यह पूछा जाता है क्वेश्चन नासिर उल प्रमुख चित्रकार थे पहला थो दसक्त था प्रमुख चित्रकार दसवंत बशावन महीश मुकुंद सामल्दास अबदुल्समोद यह यह प्रमुख जो है अकबर, कालिन प्रमुख त्रत थे savon महाभारत को फार्सी में अनुबाद कर आ गया है तो रजमनामा में बहुत सारे चित्र बनाए गए हैं उर्फशीप के चित्र बनाए में और चित्रोंत प्रविक श्रडगा काम्मः सुसारीप के द्वारद किया गया रतले हैं वह समय मिलती है दसवंत वशावन केशव महेसलाल मुकुंद मादव शयद अली अब्दुसमद खेमकरन हरिवंस जगन और राम तो इस तरीके से बड़े स्तर पर चित्रकला अकबर के काल से प्रारम हो जाती है ठीक है इसके बाद जहांगीर जहांगीर के टाइम पिरेट पे चित्रक अपना भी की आकारीजा के नित्वत्त में और इसने जहांगीर ने खुद भी चित्रकला आए बहुत सारे बड़े स्तर पर बनाई इसने जहांगीर के टाइम पिरेट पे मुरको एल्बम के रूप में चित्र बनाये लगने लगे अलंकृत चित्रों को बनाया जाने लगा चौणे हसिये में फूल पत्ती पेड़ पौदे मनुस्की आकरतियों को अलंकृत किया जाने लगा छबी चित्रपर अधिक बल दिया जाने लगा इसके दरबार पे भी बहुत सारे चित्रकार थे अब्दुल समद इसी के समय था उस्ताज मनसूर था फारुद बेक था जहांगीर ने विशंदास को अपना दूत खान आलम के शाथ फारस के साह के दरबार में चित्र बनाने के लिए बेजा और जहांगीर के समय में सबसे उत्कृष्ट चित्रकार के तौर पे उस्ताद मनसूर और अब्दुलहशन थे जहांगीर द्वारा प्रदान की गई दो उपादी दी गई आपकी उस्ताद मनसूर को जो की प्रमुक चित्रकार था इसको नादिर उल अशर की उपादी दी गई और अब्दुलहशन को नादिर उल जमत की उपादी दी गई उस्ताद मनसूर जो था पंक्शियों की चित्रकारी करने में बड़ा उस्ताद था फू जानगियोजननीती बनाई गई, इसके द्वारा तज़ुकिह जहांगीृ मुख प्रिश्ऩट पे जो चित्र बना गई गए भी हभिधूलहशन द्वारा बनाए गए ठीक है। इसके बाद में बड़ा चित्रकार था उसके बाद सहा जहा पर भी चित्रकार थे फरीक उल्ला, मीर हाशिम, मुरार, मुहम्मद नासिर, अनूप और चित्रा ये कोछ प्रमुक चित्रकाला जो है चित्रकाला को इसलाम बिरुद्ध मान लिया जाता है और इसको बंद करवा दिया जाता है लेकिन अरंग जेब अपने जीवन के अंतिम सम इसलामी की इसलामी की इसलामी is the keep, गार्या है मुगल इसलामी की मुगल के जाता है जाता की सगमरमर पर जवारास से जो सजावत की जाती थी ये आपका इंडो इसलामी के स्थापत में मुगलकला में पिट्रावडूरा का मातो देखने को मिलता है इसके बाद बाबर के टाइम पिरेट पे बाबर के द्वारा आगरा के निकट अराम बाग या राम बाग का बगीचा बनवाय गया था बाबर ने पानी पत में काबली बाग बनवाय था तो काबली बाग में महस्जिद बनवाई थी इसने काबली बाग महस्जिद के नाम से जाना जाता है इसको ठीक है इसके बाद जो है अग्बरा दिन पना के अंदर किला एक उना का मस्जिद बनवाए जाता है। पहला चरण आपका आगरा, इलाबाद और लहुर के किले के तौर पे था। इसके बाद हुमायू का मकबरा जो है। पर बनाए गया है, दिली में बनाए गया है, निजाम अदिन के पास ये, डबल डूम पद्धती पर दोहरी गुम्मद अधिकार पर बनाए गया पहला मकबरा है, चार बाग पद्धती का प्रियोक किया गया है, अश्ट भुजी है, इसके बाद जो है ताज महल का पूरगामी पर ही प्रारम हो जाता है, बाद में जो है इसको साय जहां के द्वारत तरवा दिया जाता है और इसको नए तरीके से बनाए जाता है, अकबर जो है अपनी राददानी फतेपूर सीकरी ले जाता है, वहाँ पर भी लगबग 26, आगरा से 26 किलोमेटर दूर पड़ता है फते फतेपूर सीकरी का प्रमुख वास्तुकार बहारुत दीन होता है, वहाँ पर ये सबसे पहले जो है बुलंदर बाजा का निर्मार करवाता है, जब गुजरात विजय जीत करके आता है अकबर तो गुजरात विजय के इस मृति पर बुलंदर बाजा बनवाता है, दिवान खाना बनवाता है, सेख सलीम चिस्ती का मकबरा बनवाता है, जहांगीर ने इसमें संग्मर्मर भी लगवाया था इस महल पे, बुलंदर बाजा बनवाता है, मर्यम की कोठी बनवाता है, इसलाम साह का मकबरा भी बनवाता है, जामा मस्जिद बनवाता है, पंच महल या हव पत्य चरम पे था लेकिन जहांगीर ने बड़े इस्थापत्यों की जगे पे चित्र कला पे जादा बल दिया और इसने जो है आगरा का मगबरा जो है आगरा के निकट सिकंद्रा में स्थित है उसके निर्माणकारी की योजना आगरा ने वैसे की थी लेकिन पूरा कारी जो ह और नूर जहां के द्वरा इसका निर्माण किया जाता है संगमरमर का प्रत्यक्ष्प्रथम इस्थापत्यवावन है जो पूरी तरीके से सफेज संगमरमर से बनाए गया है वो इतमादूत दौला का मगबरा ही है इसके बास साय जहां के काल पे बड़े इस तर पे और यहां पर दिवाने आम बनवाए जाता है आगरे के किले में दिवाने आम बनवाए जाता है बास साय का तक्ते ताउज जो मयूर सिंगासन था यहीं स्थापित होता है दिवाने खास भी आगरे में बनवाए जाता है मोती मस्जित की स्थापना की जाती है आगरा के किले पर ही जामा मस्जिद है इसके वाल लाल किला दिल्ली में बनवाई जाता है और इसका निर्मार साहई जहांद वरा बनाए गए साहई जहानाबाद में किया जाता है बाद में यह आपका पूरा चांडनी चौक वरा हिस्सा है साहई जहानाबाद के तौर पहले इससे जानते है तो लाल बालुआ पहत्तर से लाल किला बनवाय जाता है दिल्ली में जामा मस्जिद बनवाय जाती है साह जहां ही बनवाता है दिवाने आम बनवाय जाता है दिवाने आम लाल किले के अंदर है यहाँ पर भी महीूर सिंगासन रखा जाता है राजदानी परिवर्तन के बाद राददानी आगरा से दिल्ली परिवर्तित हो जाती है और दिवाने खास भी दिल्ली के अंदर वहीं पर देखेंगा ठीक है इसके बाद यम्ना नदी के टट पर अपनी पत्नी की याद में ताज महल का भी एक मगबरे के तौर पे दो परसंद थे एक आपका उसाद अहमद ल होरी रहते हैं तो ताज महल में साहे जहां की और मुम्ताज की दोनों की कब्रे हैं ये एक तरीके से ठीक है तो ये था मुगल कालिन पूरा का पूरा अपका जो है इस्थापत है अब बात करते हैं मुगल कालिन साहित्य की तो मुगल काल के साहित्य की बात करें तो कुछ प समय में फार्सी अनुबाद सेक जैतुद्दीन ख्वाजा ने किया था अकबर के समय में इसका फार्सी अनुबाद अब दूरा किया गया हुमायु नामा में इसकी रचना गुलबदन वेकम के दूरा की गई। इसके बाद मुंत ख्वान उल तवारीक जो है अब्दुल खादर बदायुनी की पुस्तक है इसके बाद आलमगीर नामा जो है मुहमत काजिम सिराजी की पुस्तक है मासिर आलमगीरी साकी मुहमत मुस्ताइक खा की पुस्तक है इसके बाद पुस्तकों में से पंच तंतर जो ह कर दो जाता है आपदुर्रहिम खान खाना के द्वारा एक When अग्वर में एक आपना जो रोम जेवियर आये थे फादर एक्वावी आये थे फादर एंधेन आये थे और इमेनुवल पिन होरो आये थे ठीक है जहां गिर के काल में पीटर मुंडी यह टावली था इसके बाद जीन बैपिश्ट ट्रैविनर फ्रांसिस वेर्नियर मेंडेशलो निकोलो मनुची इतने जो है ये विदेशी यात्री इस दौरान आए इसी के साथ जो है आपका मुगल काल से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक है समाप तो जाते है और मद्द कालिन भारत के दियास अब आपका देखो यहां से अभी बहुत सारी चीज़े हैं जैसे कि मराठा समराज है आदिनद भारत मैं है तो माराथा समराज यानि कि नवीन समराज को हुद्स जैसे ही औरंग जेप की मृत्तु होती है पूरा का पूरा जो भारत वर्स है यह तुकलों में विभाजित हो जाता है जारी तकड़ों किंगे मेकर बन जाते हैं बहुत सार रिसुबेदार विबिने चेत्रों पजा करके सुतंत राजी की स्थापना कर लेते हैं तो आधुनिक भारत का इतिहास आपका 707 में प्रारम हो जाता है विबिने विदेशी उरोपियों का आग्मन भी हो जाता है और इसी के साथ जो है हम जो है फिर आधुनिक भारत के तिहास के अंतरकत सारी चीजों को पढ़ेंगे मुगल काल से जुड़ी हुई इतनी ही चीजे थी और आट इन कल्चर देखो अलग भी से बस्तू है आपे मैं आट इन कल्चर बता दिया है अलका फुलका आट इन कल्चर हम अलग से ही करेंगे पूरा का ओर टॉकिंग एक साथ सारी चीजों को फटाएंगे तो एक सत दिसके साथ ही आपका इन समापत हो जाता है एक मदकाल निश्चित तौर पे जब की हमने 1000 को दरने आप लोग समझ सकते हं कि जब क्लास में शुरू की थी प्राचीन बारत की इतियास की, तब मैंने का था कि पूरा का पूरा इतियास हमें एक साथ लेकर कर चल सकते हैं। तो 10 गंटे हमें प्राचीन बारत में लगा था, यदि हम थोड़ा सा हिम्मत बानते तो 6-7 गंटे में आपकी मद्दिकाल समापत हो जाती है, लेकिन आधुनिक में बहुत टाइम लगता, आधुनिक कम सकम 12-13 गंटे की चीजे बहुत बड़ा है, इंडियन नेशनल फ्रीडम यदि तो पतог क्नुटे काक रिखा डिली सल्तनात को अलग ले रखा है इसको अलग ले रखा है, इसे आराओ सार्टकट में था, फिक है इसे चीज को आप आप लोग कम्लिकेटट तो इसको दो से तो तीन बार आपनों को देखना है और आराम से जो है इसे के साथ जो है आप लोक आप यहीं से जो है